मैं अगर टुकड़े टुकड़े गैंग हूँ तो चौराहा पे Modi जी तो आए नहीं नोटबंदी के बाद, मुझे ही चौराहे पे खड़ा करके फांसी दे दो अगर मैं हूं। अगर नहीं हूं ना तो इसको बंद करो और ये बताओ कि वोट तुमको इस देश के नौजवानों ने नौकरी के लिए दिया था। जो है एक सांसद ने कहा कि आप चाकू तेज कर लीजिए, बताइए हम चाकू तेज कर लेंगे तो जो है ये जो है Amit Shah जैसा का बाप, ये क्या चाकू, वो चाकू से सब्जी काटेगा बैठ करके?
प्रज्ञा सिंह ठाकुर।
गृह मंत्री क्या करेगा मुझे बताइए। भाजपा वाले कि 1980 में ये धर्म पैदा हुआ है, ये Modi के पैदा होने से पहले था ना हिंदू धर्म। मेरी दादी जो है वो राम की पूजा करती थी ना, जिसको हिंदुत्व लोग कहते हैं, उसमें कोई सॉफ्ट और हार्ड नहीं है सर। सांप का बच्चा सांप होता है। हॉर्स ट्रेडिंग को जो आप चाणक्य नीति बोल रहे हैं, क्या चल रहा है? आप चाणक्य को क्यों बदनाम कर रहे हैं? चाणक्य ने कब कहा था पैसा दे करके एमएलए खरीद लो?
Bharat Jodo Yatra में 108 दिन में आप हजारों लोगों के, हाँ, तो वोट जोड़ पा रहे हैं कि नहीं, लोग ये देखना चाहेंगे।
मैं चुनाव पे ही आ रहा हूं सर, मैं चुनाव पे आ रहा हूं।
2023 के चुनाव में।
नौ राज्यों में चुनाव है, जिसमें से आप कर्नाटक होते हुए आए, एमपी होते हुए आए, राजस्थान होते आए, ये सब जगह चुनाव है। दस बीस साल रहना है या सत्ता में भी आना है, या खाली Bharat Jodo Yatra से जगाना है, नफरत खत्म करना है?
अब ये सर देखिए, ये तो इंटरव्यू में नहीं डिसाइड होगा, ये तो इस देश में डिसाइड होगा कि अगर हम जो है ना 10-20 साल ऐसे चुनावी हारने वाले होते तो जो है कोरोना का बहाना लगा करके हमारी यात्रा नहीं रोकी जाती सर।
मैं तो इलेक्टोरल चेंज करना चाह रहा था, लेकिन आपने स्मार्टली उसके अर्थ दूसरे निकाले।
नहीं, मैं कह रहा हूं कि सरकार तो हम तो जीत लेते हैं ना चुनाव
उस्ताद तो हो कन्हैया आप। डर और नफरत का जिक्र आप भी बार बार करते हो, Rahul Gandhi भी करते हैं, लेकिन 300 से ज्यादा सीटें Modi को खाली डर से डर के थोड़े दिया। कहीं कांग्रेस में भी तो हो रहा कि, कि नया कन्हैया कुमार आया है, पंद्रह महीने हुआ, जैसे कहते हैं जुम्मा जुम्मा आठ दिन, तो जुम्मा जुम्मा अभी आए हुए हुआ है और सबसे अधिक भाषण दे रहा है, सब जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, Rahul Gandhi के साथ दिख रहा है, कंटेनर में भी आसपास वहां बात करते हुए दिखता है, और उसके बाद लगातार कांग्रेस की पॉलिसी पर कन्हैया कुमार बोल रहा है, कोई सत्तर साल, कोई पैंसठ साल, कोई पचपन साल, कोई पचासी साल के वहां बैठे हुए हैं। तो ये कहीं कांग्रेस में भी तो कुछ खलबली हो रही है।
ज्यादा ये
भाषण देने का प्रैक्टिस कन्हैया आपका स्कूल के दिनों से ही हुआ, बीहट बेगूसराय से ही।
नहीं नहीं नहीं, प्रैक्टिस क्या करना है सर इसमें।
लेकिन जैसे एक तस्वीर मैंने आपका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा, तो उसमें एक स्क्रीनशॉट मैंने यूट्यूब से निकाल के रखा, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि आप कितने इंपॉर्टेंट अचानक इस Bharat Jodo Yatra में 108 दिनों में हुए। एक तरफ आपके बैठे भूपेंद्र हुड्डा, जो 10 साल हरियाणा के लगातार चीफ मिनिस्टर रहे और वैसे जी ट्वेंटी थ्री में भी थे। दूसरी तरफ जयराम रमेश, केंद्रीय मंत्री, Rahul Gandhi के बहुत खास, Bharat Jodo Yatra का पूरा मीडिया कोऑर्डिनेशन प्रबंधन। अब बीच में कन्हैया कुमार, और ये मैंने भाषण सुना प्रेस कॉन्फ्रेंस 45 मिनट का, 25 मिनट तो आप लगातार बोले, 25 मिनट आप जवाब दिए, दर्शक दीर्घा में दोनों दो तरफ स्टालवार्ड कांग्रेस के बैठे, तो ये जगह तो कन्हैया कुमार बड़ी जल्दी कांग्रेस में मिल गई आपको। सबका निशाना आपकी वजह से है कि ये जो है टुकड़े टुकड़े वाला जो है Rahul Gandhi के साथ चल रहा है। Rahul Gandhi टी शर्ट में घूम रहे हैं, आप शर्ट में, दिल्ली में ठंड है, देखिए मैं तो मफलर स्वेटर सब है, गर्मी आ गई क्या आप लोगों में Bharat Jodo Yatra में?
सर ठंड लगेगी तो स्वेटर पहन लेंगे ना, ऐसा तो है नहीं कि स्वेटर पहनने के लिए अलग से जो है अठारह परसेंट जीएसटी देना पड़ेगा और अपना ही पहनेंगे। ऐसा तो नहीं होगा Modi जी का दस लाख वाला सूट जो है छीन करके ले आएंगे वो पहन लेंगे, अपना ही स्वेटर पहनना है तो जब ठंड लगेगी तो पहन लेंगे ना सर।
IT cell वाले बोलते हैं पता नहीं Rahul Gandhi कौन सी दवाई ले लेते हैं।
तो इस दवाई के बारे में bjp वालों को कैसे पता है? इनका दवाई का दुकान है क्या? ये क्या करते हैं ऐसा कि ये जो सारे सवाल ये पूछते हैं इनसे ही पलट करके पूछना चाहिए ना, how do you know. ऐसा तो है नहीं कि Rahul Gandhi जो फोन करके बताते होंगे Amit Shah को आज सुबह मैं ये दवाई ले रहा हूँ।
bjp ने कहा कि उनको साल के अंत में 8 दिन छुट्टी चाहिए, क्योंकि हर बार छुट्टी लेते हैं Rahul Gandhi, इसलिए बहाना कंटेनर का बना दिया गया, दिल्ली में कंटेनर पार्क हो गया, अब Rahul Gandhi छुट्टी लेंगे।
नहीं तो दो जवाब हमने दिया, एक छुट्टी लेना गुनाह है क्या?
हालांकि बाद में 2 दिन दिख गए। हाँ हाँ नहीं, छुट्टी लेके बाहर जाना, ऐसा उनका bjp वालों का।
नहीं तो बाहर जाना गुनाह है क्या?
अब कहीं जाना जैसा bjp कहते हैं, वाले कहते हैं।
नहीं तो बाहर जाना अगर गुनाह है तो सरकार पासपोर्ट देना बंद करे।
ये 8 साल में कन्हैया जी आप बड़े मतलब कुछ तो अच्छा काम किया ना, मतलब जिसको आप एक्नॉलेज ही नहीं कर रहे हो।
तो अच्छा, अच्छा काम तो सर हम गिना, इंडिया मेड इन इंडिया, बेटी बचाओ बेटी, Make in India और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जिसका सारा पैसा जो है ना अपना फोटो पे खर्च कर दिए, सारा पैसा।
विपक्ष का ये थोड़ी मतलब होता है make in India, make in India. हाँ हाँ,
एक स्कूल नहीं खुला है किसी बेटी के लिए, एक जो है वर्किंग हॉस्टल नहीं बना है पूरे देश में कहीं उस पैसे से।
अरे इतनी एम्स बन रहे हैं, इतनी, इतना डेवलपमेंट हो रहा है, आपको
रक्षा मंत्री का काम जो है वित्त मंत्री करते हुए दिखाएंगे, वित्त मंत्री का काम गृह मंत्री, गृह मंत्री का काम जो है कपड़ा मंत्री, कपड़ा मंत्री का काम रेल मंत्री, रेल मंत्री का काम स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री का काम जो है कृषि मंत्री। यही तो हो रहा है।
तो अच्छी बात है।
हाँ, बहुत अच्छा बात है।
डाइवर्सिफाई, डाइवर्सिफिकेशन, मल्टीटास्किंग है, दरअसल मल्टीटास्किंग है।
मल्टी, मल्टीटास्किंग, मल्टीटास्किंग है सर, अपना काम छोड़ करके बाकी सब कर रहे हैं।
कन्हैया कुमार वहां रहते थे सीपीआई ऑफिस में, और जब पार्टी छोड़े तो एसी भी खोल के ले गया।
हाँ, तो जिसका एसी था वो खोल करके ले गया।
आइए कन्हैया, स्वागत है आपका,
बहुत सुंदर ड्रेस है आपका,
बहुत शुक्रिया। आज हमारे साथ हैं हमारे ख़ास मेहमान कन्हैया कुमार। कन्हैया और मुझ में एक समानता है कि हम दोनों बिहार के बेगूसराय ज़िले से हैं।
बेगूसराय से।
हालांकि कन्हैया का नाम पहली बार मैंने तब सुना था जब आज से 6 साल पहले जेएनयू में देशद्रोही नारे लगे थे और टुकड़े टुकड़े गैंग का सरगना आपको घोषित किया गया और उसके बाद इनके खिलाफ सेडिशन का मुकदमा दर्ज हुआ, गिरफ्तारी हुई, कन्हैया तिहाड़ जेल गए। जेल से जब छूट कर आए तो सीधे जेएनयू गए। 50-55 मिनट का इनका बहुत ही गर्म भाषण, आक्रोश वाला भाषण हुआ। निशाने पर Modi और शाह की सत्ता थी और वहां से कन्हैया का एक सफ़र शुरू हुआ। अगर मैं कहूं तो उसी समय मैंने कन्हैया को जाना, नाम भी सुना। ये मेरी अज्ञानता हो सकती है कि ये, अ, जेएनयू स्टूडेंट यूनियन के प्रेसिडेंट उससे कुछ महीने पहले बन गए थे, लेकिन नाम मैंने उसी रात सुना कि कोई कन्हैया कुमार है जो देशद्रोही है, जिस पर तमाम तरह के आरोप हैं और वो भाषण वहाँ जो लगे नारे, जिसको लेकर बहुत सारी कहानियाँ थ्योरी आई। लेकिन बहरहाल तो वहाँ से कन्हैया का सफ़र शुरू हुआ। उसके बाद कन्हैया कुमार राजनीति में सक्रिय हुए, सीपीआई के ही स्टूडेंट विंग में थे और उसके बाद बिहार से बेगूसराय ज़िले से, जहां से मैं हूं, बेगूसराय की लोकसभा सीट से चुनाव लड़े, हारे, कुछ दिन तक सीपीआई की राजनीति करते रहे और उसके बाद पिछले साल, अभी से देखें तो 15 महीने पहले आपने कांग्रेस ज्वाइन किया और अब Bharat Jodo Yatra में 108 दिन के यात्री होकर आप दिल्ली पहुंचे Rahul Gandhi के साथ 24 तारीख को। मोटे तौर पर यही है। तो अब हमारे साथ यहाँ हैं, टेरेस पर हम कुछ बात करेंगे। तो ये मान लें कि भूमिका मैंने संक्षिप्त में ही बताई, बहुत बताया जा सकता है, लेकिन अब खांटी नेता मतलब हो गए आप।
न, नेता तो सर नहीं हुए हैं, लेकिन जो जिम्मेवारी मिली है परिस्थितियों के चलते उसको ईमानदारी से निभाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि किसी भी इंसान के लिए इस तरह का राजनीतिक आरोप लगना, किसी व्यक्ति को बार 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 टीवी में देशद्रोही कहा जाना, जबकि हकीकत यह है कि मेरे ननिहाल के परिवार से लोग स्वतंत्रता सेनानी हैं, मेरे ददिहाल के परिवार से जो है लोग स्वतंत्रता सेनानी हुए, हमारे यहाँ जो है रामचरित्र सिंह पैदा हुए, वो जो है कॉमरेड चंद्रशेखर सिंह पैदा हुए, जिन लोगों ने समाज के निर्माण में बड़ी भूमिका निभाई।
हम्म। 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 हम्म।
और हमारे परिवार में अगर हम पूरे अपने एक्सटेंडेड फैमिली को काउंट करें, सोलह लोग आर्मी की नौकरी करते हैं सर।
हम्म। हम्म।
और मेरी माँ आंगनबाड़ी में काम करती है, एक साधारण किसान परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम ही लोग जो है सीमा पे देश की सुरक्षा भी कर रहे हैं, हम ही लोग जो है देश के लिए अनाज भी पैदा कर रहे हैं और देश को आज़ादी दिलाने में भी हमारे, आप जानते हैं आप उस इलाके से हैं, हमारे इलाके का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म। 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 हम्म।
तो कहते हैं ना कि उल्टे चोर कोतवाल को डांटे, जो देश के लिए आ, सब कुछ करते हैं, देश को आज़ादी दिलाने में जिन्होंने योगदान किया, जिन जो लोग जो है देश के लिए अनाज पैदा करते हैं, जो बंदूक लेकर के सीमा पे देश की सुरक्षा करते हैं, उनके ही परिवार का कोई बच्चा फर्स्ट जनरेशन, मैं अपने परिवार में अपने इलाके में कह लीजिए, तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए कि देश की सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने का अवसर मिला।
हम्म। हम्म।
मेरा रैंक वन था सर, जो ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ उसमें रैंक वन था मेरा। तो क्वालिफाई करके, मेरिट से मेहनत करके अपने दम पे किसी विश्वविद्यालय में पीएचडी करने आए हैं और अपने लोगों के सवाल उठा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हमारी पूरी लड़ाई सरकार से सिर्फ इस बात की थी कि आप भाई साहब फेलोशिप बंद मत कीजिए।
हम्म। हम्म।
अगर आप फेलोशिप बंद करेंगे तो इस देश में जो है आम लोग पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। और मैं आपको याद दिला दूं कि स्मृति ईरानी उस वक्त जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर थी, रोड पे आकर के हमसे समझौता की, मंत्रालय के बाहर आकर के सड़क पे।
हम्म।
तो उन लोगों ने उस समय ही जेएनयू को टारगेट कर लिया कि देश में कहीं भी कुछ होता है, चाहे एचसीयू में रोहित वेमुला का मामला हो, चाहे एफटीआईआई का मामला हो, चाहे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का हो, बीएचयू का हो, चाहे जादवपुर यूनिवर्सिटी का हो, चाहे नॉन नेट फेलोशिप का सवाल हो, कुछ भी होता है तो जेएनयू के स्टूडेंट सबसे पहले तख्तियां लेकर सड़कों पे निकलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इनको जो है बदनाम किया जाए, अगर इनको इनके समाज से काट देंगे, आम लोगों से इनको काट देंगे, जिन आम लोगों के ये सवाल उठाते हैं इनसे इनको अलग कर देंगे, उनके दिमाग में अगर इनको हम एक दुश्मन की तरह प्रस्तुत कर देंगे तो फिर हमको दिल्ली में कोई चैलेंज करने वाला नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक बहुत बड़ी साजिश थी, हालांकि उस साजिश में ये नाकामयाब हुए।
हम्म। हम्म।
मैंने इनको चैलेंज किया कि देश का गृह मंत्री जय शाह का पिताजी है, सरकार आप चला रहे हैं आठ साल से, अगर हमने गलती किया है तो हमको सजा दीजिए।
हाँ। हम्म। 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 तो क्या वो सेडिशन वाले में मुक्त हो गए या चल रहा है ट्रायल अभी?
नहीं, कुछ नहीं हुआ, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने ही कह दिया कि जो है जेल करीब सर बाईस तेईस दिन रहे थे।
जेल कितने दिन रहे थे आप? बाईस तेईस दिन। तो मुझे वो रात याद है जब जेल से आप छूटे बहुत सारे लोग और उसके बाद सारे चैनलों पर live दिखाया गया।
नहीं, अभी भी ये कुछ लोगों को सर मतलब झूठे मुकदमों में जेल में बंद करके रखे हैं।
हम्म।
ये चाहते हैं कि सरकार के खिलाफ जो आवाज़ है उनको ये दो तरीके से ट्रीट करते हैं, या तो लोभ और डर से जो है उसको दबाने का प्रयास करते हैं, नहीं तो जो है उनको जेलों में ठूसते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं आज के डेट में सब लोगों से यही अपील करता हूँ कि डर की भी एक इंतहा होती है।
हम्म।
अगर बिकना है, लोभी हैं, भाजपा के वॉशिंग मशीन में जाकर के क्लीन होना है तो एक बात है, नहीं अगर आपका कोई सिद्धांत है, कोई विचार है, इस देश के संविधान में आपको भरोसा है, लोकतंत्र में भरोसा है, इस देश के इतिहास को अगर आपने पढ़ा है और समझा है, तो आपको इस सरकार से डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। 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 लेकिन एक बात तो है ना कन्हैया, हम जेएनयू वाले प्रसंग पर बहुत संक्षिप्त में इतना काफी है, क्योंकि कन्हैया कुमार उस पर कई सालों से पचासों बार इंटरव्यू दे चुके हैं, सैकड़ों घंटे के वीडियो इनके यूट्यूब पर है। जब मैं इंटरव्यू करने का तय किया कि आज इंटरव्यू करेंगे तो दो तीन दिन से मैं इनके वीडियो देख रहा था। मुझे लगता है यूट्यूब पर सबसे अधिक पॉपुलर हो, पता नहीं क्या है आपके भाषण में कि भाषण देते देते इतने लोकप्रिय हो गए कि लाखों करोड़ों लोग आपको देखते हैं। तो उस गिरफ्तारी से और उस तमगे से जो आप पर लगा टुकड़े टुकड़े गैंग और देशद्रोही, उससे कन्हैया कुमार बन भी तो गए।
देखिए, टुकड़े टुकड़े गैंग या देशद्रोही का जो आरोप है, उस आरोप को मेरे ऊपर लगाया गया, ये मेरे लिए ज़्यादा चिंता का सवाल नहीं था।
हम्म। हम्म।
मुझे ये लगा कि ये स्टिकर तो फिर किसी के ऊपर चिपकाया जा सकता है, ये इन्होंने जो है कि स्टिकर बना लिया है, और वो होता है ना सस्ता चाइनीज स्टिकर कि किसी भी चीज़ के ऊपर लगा दो, तो फिर कोई भी कुछ बोलेगा तो उसको ये जो है अर्बन नक्सल, टुकड़े टुकड़े गैंग, देश विरोधी, हिंदू विरोधी, सेना विरोधी, इस तरह के स्टिकर ये लोगों पे लगाते रहेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर इस देश में जो बोलने का अधिकार है लोगों का, और विपक्ष किस लिए होता है? सरकार से सवाल पूछने के लिए। प्रेशर ग्रुप क्यों होते हैं? पत्रकार, वकील, सब तरह के जो लोग होते हैं जिसको हम सिविल सोसाइटी कहते हैं, वो प्रेशर ग्रुप तो इसीलिए होता है कि डेमोक्रेसी ठीक से फंक्शन करे। लेकिन इन्होंने एक ऐसा माहौल बनाया कि आप कुछ भी bjp के खिलाफ बोलिए तो पाँच छः स्टिकर हैं, anti Hindu, anti army, anti development, anti national, urban Naxal, टुकड़े टुकड़े गैंग। तो जब ये कहना शुरू किया ना, तो हम सबसे पहले इसको ले लिए कि हम बोले हम हैं, हम हैं, लेकिन टुकड़े टुकड़े गैंग जो है ना, इसका अगर आप मुझे सरगना कह रहे हैं तो हमारा उद्देश्य जो है वो देश के लिए कुछ जो है ना गलत करने का नहीं है।
और ये सब आप पर चिपकाया गया। हम्म। हम्म।
हमारा उद्देश्य bjp का टुकड़ा टुकड़ा करने का जरूर है।
हम्म।
इनको जो ये भ्रम हो गया है, इसको कहते हैं सत्ता का अहंकार, कि देश की जनता ने इनको एक्चुअली सकारात्मक चीज़ों पे वोट दिया।
हम्म।
जनता इस उम्मीद पे वोट दी कि ये हर साल दो करोड़ नौकरी पैदा करेंगे, पंद्रह लाख रुपए हर किसी के खाते में आएगा, भ्रष्टाचारियों को जेल डाला जाएगा, किसानों की आमदनी दोगुनी की जाएगी, महिला सुरक्षा होगा, बेटी को बचाया जाएगा, बेटी को पढ़ाया जाएगा, मेक इन इंडिया होगा। ये सब सकारात्मक चीज़ों पे लोगों ने वोट किया।
स्मार्ट सिटी बनेगी, गोद लिए गांव की तस्वीर बदलेगी,
हाँ, ठीक है, ये सब सकारात्मक चीज़ों पे लोगों ने Modi जी को वोट दिया। और Modi जी ने कहा कि हमने देखो गुजरात में डेवलपमेंट है, हम बतौर जो है सीएम गुजरात का डेवलपमेंट किए हैं। वो ये कहीं नहीं बोले कि हम दो हज़ार दो में दंगा कराए हैं, इस बात को उन्होंने नहीं बेचा।
तो उससे तो सुप्रीम कोर्ट में उनको एक तरह से क्लीन चिट भी मिल गई।
हाँ, उसको उन्होंने बेचा भी नहीं, वो उस एजेंडे पे गए नहीं, वो विकास के एजेंडे पे आए, वो सांप्रदायिकता के एजेंडे से जो है चुनाव नहीं जीते, विकास के एजेंडे पे आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप जानते हैं कि अन्ना आंदोलन ने जो है देश में एक एंटी कांग्रेस माहौल बनाया था, जिसका राजनीतिक लाभ जो है वो bjp को मिला।
हम्म, हम्म।
तो वो सारी चीज़ों को छोड़ करके, वो सकारात्मक बातों को छोड़ करके आप इस देश में जो है लोकतंत्र का गला घोटना शुरू कर दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे लोकतंत्र है, इस देश में वेलफेयरिज्म है, तभी तो सर हमारे जैसा इंसान भी आकर के पीएचडी कर पाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम देश का नमक खाए हैं, देश के लोग टैक्स देते हैं, उस टैक्स के पैसे से हम पढ़ पाए। लोकतंत्र था तभी तो Modi जी देश के प्रधानमंत्री बन पाए।
Modi जी आपके बहुत प्रिय विषय हैं बोलने के लिए। लोग कहते हैं बात किसी चीज पर करो, कन्हैया कुमार आप Modi जी पर जरूर जाते हैं। जैसे आप आ गए, पहले सवाल के जवाब में ही सवाल तो मैंने पूछा, आप खांटी नेता बन गए, आप आ गए Modi जी पे।
देखिए, एक एक बात मैं आपको बता दूं, अगर मैं नहीं, मैं एक मिनट के लिए अगर छोड़ भी दूं कि मेरा क्या राजनीतिक पहचान है, यात्रा है, लेकिन मैं आपको बताता हूं, जिस समय 2014 में चुनाव हो रहा था ना, हमारे जैसे हर साधारण नौजवान को Modi जी से उम्मीद थी।
नहीं छोड़िए नहीं आप, हाँ
इस बात को ईमानदारी से मैं स्वीकार करता हूँ।
आपको भी उम्मीद थी, आप तो वामपंथी ही थे और हैं अब नहीं है।
नहीं, उम्मीद उम्मीद जो वो प्रोसेस है ना सर, कि एक साधारण परिवार का इंसान जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है, वो देश का प्रधानमंत्री बनेगा।
हम्म। हम्म थोड़ा इधर आइए धूप में। हाँ। हम्म।
इससे पहले तो ये लाल बहादुर शास्त्री के केस में ही हुआ था ना।
हम्म हम्म।
तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, एक अच्छा उदाहरण है।
हम्म।
लेकिन हम लोगों को थोड़े ही दिन में यह समझ में आ रहा था कि ये व्यक्ति जो हैं ये बहुत बड़े एक्टर हैं, ये बहुत बड़े परफॉर्मर हैं, ये लीडर नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर ये लीडर होते ना तो जिस क्लास से ये आते हैं उस क्लास के लिए ये नीतियाँ बना रहे होते। उल्टा जो है ये उस क्लास के लिए, उस वर्ग के लिए, उस समूह के लिए कोई नीति नहीं बनाए। ये सारी नीतियाँ अपने दोस्तों के लिए बनाए जिनके चंदे पे ये चुनाव जीते हैं।
अरे आप कह रहे हो लीडर नहीं है भाई। 303 सीट Modi को दिया जनता ने, देश के जनता की जनता ने, 50% लगभग वोट कुछ राज्यों में मिले, 37% लोकसभा में। तो आप लीडर कैसे, और लीडर क्या होता है?
मैं मैं भी तो यही कह रहा हूँ सर, मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि देश के आम लोगों को इनसे बड़ी उम्मीद थी कि ऐसा व्यक्ति जो गुजरात प्रदेश चलाया हो, जहाँ डेवलपमेंट बिहार यूपी से ज़्यादा है, बिहार यूपी के लोगों ने भर भर करके वोट दिया है ना सर, हम ही लोग वोट दिए हैं ना, तो ये उस उम्मीद में वोट दिए कि उत्तर प्रदेश और बिहार भी जो है ना गुजरात की तरह डेवलप हो जाएगा, पूरा देश जो है गुजरात की तरह डेवलप हो जाएगा, और उन्होंने लोगों ने भर भर करके वोट दिया।
हम्म।
लेकिन आ करके ये हम लोगों को क्या वापस किए हैं, क्या डिलीवर किए हैं? रिटर्न गिफ्ट में सर हम लोगों को महंगाई मिला है, बेकारी मिली है, सौ में से पैंतालीस लोग बेरोजगार होकर घूम रहे हैं। महंगाई का आलम आलम ये है सर कि जो लोग हवाई जहाज़ चढ़ रहे थे ना, एक बात Modi जी बोले तो मुझे आज भी याद है कि हवाई चप्पल वाला हवाई जहाज़ चढ़ेगा।
2017 में शिमला में बोला था, क्यों?
स्थिति ये है, स्थिति ये है सर कि हवाई जहाज़ वाला भी हवाई चप्पल पे आ गया है।
मेरा सपना है। हाँ, वैसे कन्हैया जी ने हवाई चप्पल पहन रखा है।
<laughs> नहीं नहीं <laughs> ये तो ये तो मैं पहले से ही पहनता हूँ, ये मेरी ये
हाँ। हाँ, तो आप हवाई जहाज पर भी तो चल ही रहे हो ना हवाई चप्पल पहनकर, तो आप जैसे लोग तो हवाई चप्पल वाले हवाई जहाज में चल रहे हैं।
नहीं नहीं, तो हम तो लड़ रहे हैं सर, हम तो लड़ रहे हैं Modi जी से। मुझे तो उनकी चिंता हो रही है जो Modi जी को वोट दे रहे हैं, उनके समर्थन में खड़े हैं।
हम्म।
हम तो लड़ रहे हैं इसलिए हम हवाई जहाज पे चढ़ गए, तो हमारे खाते में भी पंद्रह लाख आ गया सर। हमने जब जेल से आकर के हमने किताब लिखी तो हमारे खाते में भी पंद्रह लाख आ गया, बिहार बिहार से तिहाड़ तक।
तिहाड़ से बिहार से तिहाड़, हाँ, किताब भी लिख दी कन्हैया जी ने, तिहाड़ से बिहार।
तो तो मैं यही कह रहा हूँ सर कि जो लोग समर्थन में हैं मुझे उनकी चिंता हो रही है। मैं लड़ रहा हूँ, मुझे तो सब कुछ मिल गया, पंद्रह लाख रुपया भी मिल गया, हवाई जहाज पे भी चढ़ लिया।
अरे लेकिन आप कह रहे हो Modi जी ने कुछ नहीं किया आपके हिसाब से मान ले तो, लेकिन उनके समर्थक कहते हैं कि भाई 370 हटाया, वहां मंदिर बन, बन रहा है अयोध्या में, अगले साल बन जाएगा आखिर तक, वहां महाकाल मंदिर हुआ है, वहां भी कायाकल्प हो रहा है, काशी में विश्वनाथ कॉरिडोर बन गया, तो उनके लोग तो कहते हैं कि ये सब हो गया, ट्रिपल तलाक वाला कानून हो गया, तो और क्या चाहिए। उनके लोग तो यही कहते हैं जो उनके समर्थक है, जो उनको वोट देते हैं, जिन्होंने bjp को अभी भी यूपी में दिया 250 से ज्यादा सीटें।
देखिए उनके दो तरह के समर्थक हैं।
हाँ।
एक समर्थक वो हैं कि Modi जी अगर उनको जूता लेकर के भी पीटेंगे ना तो कहेंगे आ हा हा कितना आनंद आ रहा है। Modi जी जो है उनको कचरा खिला देंगे ना तो कहेंगे आ हा हा, उसको जो है माथे पे चंदन की तरह लपेट लेंगे। वो समर्थक को छोड़ दीजिए।
हम्म।
वैसे समर्थक हर समय हर किसी के होते हैं, हर पार्टी का होता है।
हम्म।
मैं कह रहा हूँ कि साधारण नौजवान जो हैं, जो मिडिल क्लास एस्पिरेशन है, जो हमारे आपके जैसे लोग हैं, वो क्या देखते थे?
हम्म। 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 हम्म।
वो देख रहे थे कि भाई एक परफॉर्मिंग आदमी है, आएगा, देश में कोई बदलाव होगा, नौकरियाँ मिलेगी, इंडस्ट्रीज़ का जो है इंडस्ट्रीज़ फ्लोरिश करेगा, इस देश में जो है सारा सिस्टम बेटर होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि बार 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 ये बोला जा रहा था ना कि परिवारवाद के चलते इस देश को बहुत नुकसान हुआ है।
हम्म।
लोगों को क्या पता था कि ये आदमी तो मुखौटा है, पीछे Amit Shah खड़ा है, वो आते ही परिवारवाद करेगा, और किया, आते ही जो है अपने बेटे को बीसीसीआई का सेक्रेटरी बनाया है। और तमाम जो नेताओं के बच्चे हैं, अनुराग ठाकुर कौन है, कर्नाटका का सीएम कौन है, राजनाथ सिंह का बेटा क्या कर रहे हैं, ठीक है ना, सब लोग, पीयूष गोयल कौन है, तो इस सारे नाम जब आप देखेंगे तो पता चला कि इस आदमी को एक जो है ना मॉडल बना करके बेचा गया है। हकीकत यह है कि राजनीति की सारी गंदगी जो है उसी तरह से वैसे ही पड़ी हुई है। उल्टा नुकसान ये हुआ है कि कम से कम पिछले राज में जो वेलफेयरिज्म होता था, लोगों को बोलने की आज़ादी थी, और कांग्रेस पार्टी एक तो दावा कर सकती है कि यूपीए टू में भी उसने कुछ ऐसे कार्यक्रम लिए हैं जिसकी प्रशंसा सिर्फ देश में ही नहीं विदेशों में भी होने लगी, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन को इम्प्लीमेंट करना, राइट टू फूड को इम्प्लीमेंट करना, मनरेगा को लागू करना।
हम्म।
और इस देश के भीतर कम से कम सबको ये अधिकार था। सर आप तो इतने दिन से खुद पत्रकारिता में रहे, मैं पूछता हूँ लोगों को कि तब में और अब में क्या फ़र्क है, वो लोगों ने कहा कि तब और अब में ये फ़र्क है कि पहले हम लोग बोलते थे, सरकार की अगर नाराज़गी भी हो, डिस्कम्फर्ट भी हो, तो ऐसा नहीं था कि डर लगता था कि पकड़।
हम्म। तो आप बोल तो रहे हैं, हम भी बोल रहे हैं, आप भी बोल रहे हैं।
हम तो सर पॉलिटिक्स में हैं, हमारा तो स्थिति ये है कि जब सर जो है ओखल में रख लिए हैं तो समाज से क्या डरेंगे,
हाँ समाट, ये बेगूसराय में समाट बोलते हैं, जो दरअसल मूसल है।
ठीक हाँ, तो उससे क्या डरना है सर, हम लोगों, हम तो तब भी नहीं डरे, ये तो सारा कुछ टेस्ट करके देख लिए ना, सारा कुछ ट्राई करके देख लिए, नकली मुकदमा किया, जेल में डाला, पत्थर फिंकवाया, जूते चलवाए, बम चलवाया, गोली चलवाया, हम तो डरे ही नहीं।
हाँ हाँ। तो उससे तो फायदा हो गया, कन्हैया कुमार आज बन गए, सारे लोग, इतने लोग इंटरव्यू कर रहे हैं Rahul Gandhi के Bharat Jodo Yatra में।
वो तो सर वो तो देखिए
Rahul Gandhi के बाद अगर सबसे अधिक कोई लोकप्रिय हो रहा है तो कन्हैया कुमार है।
सर, बॉलर बाउंसर जब फेंकता है ना तो बैट्समैन के फायदे के लिए नहीं फेंकता है, बैट्समैन कपाट फोड़ने के लिए फेंकता है कि जो रिटायर्ड हर्ट कर दें, इंजर्ड कर दें।
कपार फोड़ने के लिए भी फेंकता है।
वो बैट्समैन की काबिलियत है कि उसको जो है उसके हाथ में बल्ला है, सही तरीके से उसको प्लेस कर दिया, वो सिक्सर हो गया।
तो आपने सही तरीके से प्लेस किया, चौका छक्का मार रहे हैं आप।
लेकिन मेरा देख, मैं देखिए, मुझे दो तीन सवाल जब लोग पूछते हैं ना तो मैं बड़ी ईमानदारी से जवाब देता हूँ।
हम्म। हम्म।
एक, मेरा राजनीति में आने का कोई प्लान नहीं था और मैं आज भी ये बात बोल रहा हूँ।
हम्म।
दूसरा, पॉपुलैरिटी का जहाँ तक सवाल है, इसमें इंसान का कुछ नहीं होता है।
हम्म।
आप अगर ईमानदारी से सच्चाई आम लोगों की भाषा में आम लोगों के लिए बोलेंगे ना तो लोग उसको पसंद करेंगे। और तीसरी बात, क्यों डरना है सर, हम तो बेगूसराय से आते हैं, आप भी वहाँ से आते हैं, तो आपको लगता है कि बेगूसराय का लोग डरेगा? और उसमें भी इस आरोप से
अब बेगूसराय से गिरिराज सिंह भी आते हैं, मतलब रहने वाले दूसरी तरफ है, सांसद वहां के हैं।
नहीं, बेगूसराय से गिरिराज सिंह नहीं आते हैं। हाँ, वो अलग, वो अलग बात है।
हाँ, सांसद वहां से।
वो, वो गिरिराज सिंह को भी पता है कि वो अपने नाम से चुनाव नहीं जीते हैं, ये वो भी जानते हैं, ये सच्चाई उनको मालूम है।
हाँ,
वो गंगा पार से आते हैं, वो बेगूसराय के नहीं हैं, बेगूसराय के हम लोग हैं।
और फिर बेगूसराय का इंसान जो है देशद्रोह के आरोप से क्यों डरेगा, जहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर पैदा हुए हैं, जहाँ राष्ट्रकवि पैदा हुए हैं। और एक हिस्ट्री हम लोगों को बोलना चाहिए सर कि सेडिशन के खिलाफ सबसे पहले कोई इंसान जा कर के सुप्रीम कोर्ट तक लड़ा है ना, वो बेगूसराय का आदमी है। और उस समय जो है इंदिरा जी की सरकार थी, उन्होंने जो है जब बोला, अपना भाषण दे रहे थे वो, उन्होंने पुलिस को लेकर के रिमार्क दिया, पुलिस उनके ऊपर सेडिशन लगा दी।
अच्छा, ये मुझे नहीं पता। हम्म हम्म हम्म।
केदारनाथ,
अच्छा, केदारनाथ जो उसी में तो सेडिशन में फैसला, अच्छा उनका ये नहीं पता कि बेगू, अच्छा केदारनाथ वर्सेस स्टेट पे ही तो फैसला है सेडिशन का।
हाँ वो बरौनी फ्लैग के हैं सर, और बरौनी फ्लैग में जो है हाँ, और दुनिया के सबसे मशहूर इतिहासकार जो है उसी गांव में पैदा हुए, रामशरण शर्मा।
हाँ हाँ हम्म।
तो हम लोगों का इतिहास रहा है सर, 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन का इतिहास रहा हो,
वो तो रामधारी सिंह दिनकर की वो लाइन, सिंहासन खाली करो जनता आती है, आज तक भी जब भी।
नहीं उससे उससे पहले के भी इतिहास में जाइए, बेगूसराय एक ऐसा इलाका है सर जो दिल्ली के सामने कभी नहीं झुका है, ये हिस्ट्री है।
हम्म।
आप जो है मुगलिया सल्तनत के दौर में भी जाकर के बेगूसराय के इतिहास को पढ़ें तो हम लोग जो है सत्ता के सामने नतमस्तक होने वाले लोग नहीं हैं।
अच्छा, अब जरा हम कांग्रेस की बात भी करेंगे, चूंकि Bharat Jodo Yatra पर निकले हैं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि कन्हैया जी से बात कहीं भी करेंगे, वो आएंगे Modi पर, तो Modi शाह इनका प्रिय विषय है। अब ये बताओ कि लोग कहते हैं, जैसे रिपोर्टर जब होता है अखबार में, टीवी में, तो उसकी कोई बीट होती है, कोई यूपीए कवर करता है, कोई एनडीए कवर करता है, कोई डिफेंस करता है, कोई रेलवे करता है। आपकी बीट लगता है कांग्रेस ने दे दी है Modi और शाह, कि Modi और शाह पर रोज कुछ न कुछ बोलते रहो, चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलो, चाहे स्टेज से बोलो, चाहे भाषण में बोलो, चाहे ऐसे इंटरव्यू में बोलो, ये बीट आपको दे दी गई है और आपका प्रिय विषय भी है।
नहीं। <laughs> नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सर। आ, मैं कांग्रेस में जो हमारा जो संबंध बना है लोगों से और कांग्रेस अब जा कर के हम ज्वाइन किए हैं, उसके बारे में थोड़ा हम ब्रीफली बता देते हैं। एक तो सर मैंने आपको पहले ही बताया कि हमारा जो ननिहाल का परिवार है वो कांग्रेसी रहा है, ट्रेडिशनली वो लोग जो है स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं। ददियाल का परिवार जो था वो मिक्स था, जब तक रामचरित्र सिंह जिंदा रहे वो कांग्रेस के मिनिस्टर थे, और आज़ादी के पहले भी जो सरकार बनी थी बिहार में सर, उस समय श्री कृष्ण सिंह जो है प्रधानमंत्री बने थे, तो उनके कैबिनेट में वो मंत्री थे।
हम्म। हम्म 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 हम्म
रामचरित्र सिंह एमएससी हुए, उस समय कहा जाता है कि बिहार के पहले एमएससी हैं वो।
हम्म हम्म
तो कई तरह की बातें उनके बारे में हैं, किंवदंतियाँ हैं।
हम्म
सच्चाई ये है कि जब तक वो रहे तब तक पूरा इलाका जो है वो कांग्रेसी रहा।
हम्म
बाद में उनके ही, उनका ही बेटा जो कि बीएचयू पढ़ने के लिए आए थे और बीएचयू में उस समय क्रांतिकारियों का गढ़ था आज़ादी के आंदोलन के दौरान, फिर वो पटना यूनिवर्सिटी चले गए और वहाँ से उन्होंने ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन करना शुरू किया, जिसका मैं सदस्य था, जिसका जिक्र आपने किया।
हम्म हम्म। हम्म।
एआईएसएफ एक ऐसा संगठन है सर, 1936 में ये एस्टेब्लिश हुआ, देश के आज़ादी के लिए लड़ा। इसके पहले प्रेसिडेंट टेक्निकली जो है नेहरू जी थे।
हम्म।
तो हमारा जो राजनीतिक सफ़र है वो राजनीतिक सफ़र कभी भी ना एंटी कांग्रेसिज्म के शिकार हम नहीं रहे।
हम्म।
हमने शब्द इस्तेमाल किया सत्ता, एस्टेब्लिशमेंट के विरोधी रहे हैं सर।
हम्म। हम्म।
पर्टिकुलरली जो है कांग्रेस के विरोधी नहीं रहे। और आज एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कांग्रेस नहीं है, आज एस्टेब्लिशमेंट bjp है।
हम्म।
तो जो एस्टेब्लिशमेंट नहीं है उसके साथ एस्टेब्लिशमेंट जैसा कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
और हम लोग जो है बहुत ग्रेटफुल हैं कांग्रेस पार्टी को लेकर के, खास करके जो एक्टिविस्ट लोग हैं। आप देखिए you, UAPA की बात हो, लोगों को जेलों में बंद करने की बात है, जेएनयू के ऊपर अटैक हो, इंस्टीट्यूशंस के ऊपर अटैक हो, सबसे ज़्यादा जो है कांग्रेस पार्टी मुखरता से बोली। हमको बाद में अपने राजनीतिक अनुभव से यह बात समझ में आई कि एक ही जगह पे ना अपना अलग-अलग दुकान सजाने का क्या मतलब है। जब देश में इतना इमरजेंसी सिचुएशन है तो एनर्जी डाइवर्ट नहीं करना चाहिए।
तो मतलब कि जो सीपीआई है, सीपीएम है या अखिलेश यादव हैं या ममता बनर्जी, सब अलग अलग दुकान सजा रखे
मिल करके जो है नहीं नहीं, वो भी तो विपक्षी एकता की बात कर ही रहे हैं ना। अब आप यही कह लीजिए, मैं यही यही उदाहरण देता हूँ। दो अभी लेटेस्ट चुनाव हुआ बिहार का 2020 में, मैं कैंपेन कर रहा था, मैं सीपीआई का कैंपेन किया, सीपीएम का कैंपेन किया, आरजेडी का कैंपेन किया, कांग्रेस का कैंपेन किया।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक पार्टी जाकर के अलायंस कर रही है तो एक इंडिविजुअल भी तो कर ही सकता है ना, उसमें अनैतिक क्या है।
हम्म। हम्म।
और जब विपक्षी एकता की आप सब बात कर रहे हैं तो जो देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, सीधे जाकर के उसमें भूमिका क्यों ना निभाई जाए।
हम्म।
मेरे ही एक दोस्त ने जो मेरे साथ जो है वामपंथी हुआ करती थी जेएनयू में, एक बड़ा स्पेसिफिक सवाल पूछा, क्यों कांग्रेस चले गए?
हम्म। हम्म।
हम बोले देखो, बहुत सिद्धांत और बड़ी बड़ी बातें करने की जरूरत नहीं है, एक सिंपल बात तुमको बता देते हैं कि टेबल टेनिस का जो बैट होता है ना, उसे क्रिकेट नहीं खेला जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
टेबल टेनिस के अपने मजे हैं, उसका अपना आनंद है, वो भी एक खेल है, लेकिन खेल अगर क्रिकेट का हो ना तो टेबल टेनिस के बैट से बैटिंग नहीं हो सकता है। फिर क्रिकेट के टूर्नामेंट में क्रिकेट का टूर्नामेंट होगा।
हम्म। हम्म।
अब आप देख लीजिए क्रिकेट की तरह बैटिंग होगी। Bharat Jodo Yatra हो रही है ना, सबको करना चाहिए ना, लेकिन कर तो कांग्रेस ही पाई ना, क्योंकि पॉलिटिक्स में जब आप मुख्य धारा की राजनीति में आते हैं तो वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स से डिफरेंट होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्टूडेंट पॉलिटिक्स में ना सर सौ रुपया दे दीजिए, दो सौ रुपया दे दीजिए और पोस्टर लगा दिए। कितना बड़ा लॉजिस्टिकल सपोर्ट का ज़रूरत चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन चाहिए, फिर जो है ना चाहते हुए भी मीडिया इस देश में लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, चाहे वो कितना भी डिग्रेड हो गया हो, चाहे उस पर आप कितना भी सवाल उठा दें, लेकिन मीडिया के बिना समाज, मॉडर्न सोसाइटी कैसे चलेगी सर?
हम्म।
मीडिया तो होना पड़ेगा।
हम्म।
तो गाली देने के लिए ही सही पाँच मिनट का कवरेज जो है वो कांग्रेस पार्टी को ही मिलता है।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिक्स के लिए ज़रूरी होता है। लॉजिस्टिक्स की ज़रूरत होती है, ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत होती है, रिसोर्स का ज़रूरत होता है, फेस का ज़रूरत होता है, नैरेटिव का ज़रूरत होता है। अब सामने अगर आप गोडसे से लड़ रहे हैं तो गांधी से बड़ा नैरेटिव कुछ हो सकता है? तो बिल्कुल ये ईमानदार और सीधी बात है। और जहाँ तक रही Modi और शाह के अटैक करने के बाद, मैं एक बात बता देता हूँ, कांग्रेस पार्टी ऐसा कोई डेजिग्नेटेड जॉब हमको नहीं दी है।
हम्म। हम्म।
हमको सब लोग पूछते हैं, <laughs> हाँ, संगठन में
मैं उस पर सवाल अभी करने ही वाला था, लेकिन आपने खुद ही बता कि आपके साथ सबके साथ होता है, महासचिव, संयुक्त सचिव, फला राज्य प्रभारी, ये वो, आपके साथ कन्हैया कांग्रेस नेता।
मेरे बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि कांग्रेस में क्या क्या पद है, हम बोले प्रोबेशन पीरियड पे, और ये प्रोबेशन पीरियड जो है ना लंबा चलेगा, लंबा तब तक चलेगा।
हाँ। हाँ। पंद्रह महीने तो हो गए।
नहीं, पंद्रह महीने नहीं, ये पंद्रह साल हो जाएं, टाइमलाइन हमको नहीं पता है।
हम्म।
हमारा काम है इस देश के अंदर जो आम लोगों के सवाल हैं उसको बतौर विपक्षी पार्टी, बतौर विपक्षी पार्टी का नेता होने के नाते ईमानदारी से उठाना, देश में जाकर के बात करना, लोगों को ऑर्गेनाइज करना, उसके लिए जो है ना किसी डेजिग्नेशन का ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
और जब आपके पास कोई स्पेसिफिक डेजिग्नेशन नहीं है तो ये और अच्छा है सर।
हम्म।
ऑलराउंडर की तरह जो है कभी बैटिंग भी कर लीजिए, कभी बॉलिंग भी कर लीजिए, कभी कीपिंग भी कर लीजिए।
लेकिन आप, आपने कहा कि आपका कांग्रेस में प्रोबेशन चल रहा है, नौकरी में एक साल का होता है प्रोबेशन, कई बार छह महीने होता है, एक्सटेंशन छह महीने एक साल, तो आपका पंद्रह महीने हो गया। लेकिन प्रोबेशन में आदमी थोड़ा बैक बेंचर होता है, लेकिन प्रोबेशन में ही आप जिस ढंग से चौका छक्का मार रहे हो रोज भाषण में, तो वो बड़ा लगता है कि कांग्रेस में आपको Rahul Gandhi के बाद सबसे अधिक प्रमोट किया जा रहा है। तो ये भाषण का जादू है।
देखिए, नहीं
कन्हैया कुमार बहुत अच्छा भाषण देते हैं, जुमलेबाजी भी करते हैं, Modi का काउंटर उसी तरह की भाषा से करते हैं, तो कांग्रेस को भी एक मिल गया है।
नहीं, भाषण से कुछ नहीं होता है सर। मैं एक बात बताता हूँ, भाषण की अगर आप बात कर रहे हैं तो भाषण की सबसे जो बुनियादी चीज़ है ना, वो है जिसके लिए आप बात कर रहे हैं उसकी भाषा में बात करें। सबसे पहला चीज़ है लैंग्वेज।
हम्म।
दूसरा चीज़ है जो आप बात कर रहे हैं ना उसको आप खुद सपोर्ट कर रहे हो।
हम्म।
जैसे ये संभव नहीं है कि मैं सिगरेट हाथ में जला करके लोगों को कहूँ कि सिगरेट मत पीजिए, तो उसके लिए ऑथेंटिसिटी की ज़रूरत होती है।
हम्म। हम्म।
मेरे पास सर वो ऑथेंटिसिटी है, मैंने गरीबी किताब में नहीं पढ़ी है, मैं उसको झेल के आया हूँ।
हम्म। नहीं तो गरीबी Modi जी ने भी नहीं पढ़ी, उन्होंने बडनगर में चाय बेची है, मगरमच्छ पकड़ा है, तालाब में गए हैं, बहुत उनकी कहानियां हैं।
हाँ, तो फिर मैं वो सवाल वो तो वो तो वो सारे सवाल जो है ना मैं ऑथेंटिसिटी से उसका जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि वो जीवन जो है ना उसका रिहर्सल करके हम नहीं आए हैं। जब आप हमसे बात कीजिएगा तो उसके लिए मुझे जो है ना किसी रिहर्सल की, किसी सवाल की और किसी जो है पहले से तैयारी की ज़रूरत नहीं, जिसको कहते हैं सेट इंटरव्यू।
तो हमारी तरफ सवाल क्यों दिखा रहे हो आप?
वही हम कह रहे हैं, हम किसी किसी के भी बोल रहे हैं।
हाँ।
तो आप जो है उसको जब जी करके आए हैं तो आप किसी व्यवस्था में उसके बारे में बात कीजिएगा तो वही बोलिएगा ना।
हम्म।
हमेशा यह बात कही जाती है कि सच और सच और झूठ का एक बुनियादी फ़र्क है। झूठ को याद रखना पड़ता है, सच को याद ही नहीं रखना पड़ता है। आप मुझे पूछेंगे मैं कैसे आया हूँ, मैं गाड़ी से आया हूँ, किसके साथ आया हूँ, दोस्त के साथ आया हूँ।
हम्म। हम्म।
आप चाहे मेरा लाई डिटेक्टर करवा लें तब भी हम यही जवाब देंगे। तो सच्चाई के साथ उसको बोलते हैं, वो लोगों को अच्छा लगता होगा मे बी, लेकिन Modi और शाह को लेकर के सवाल पूछना, भाषण देना, ये राजनीति का आधार नहीं हो सकता है सर। राजनीति का आधार ये हो सकता है कि हमारे मुद्दे क्या हैं, और हमारा मुद्दा जो है Modi और शाह नहीं है। Modi और शाह चूंकि देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री हैं, इसीलिए मैं उनका नाम लेता हूँ। मुद्दा हमारा सर यही है कि गरीबी कैसे कम होगी, बेकारी कैसे कम होगी, किसानों की आमदनी कैसे बढ़ेगी। जो सवाल Modi जी उठाए थे ना, जो एजेंडा उन्होंने बनाया था, जो उनका मैनिफेस्टो है ना, हम चाहते हैं कि मैनिफेस्टो लागू हो जाए और उसी पे सवाल पूछते हैं।
आप कुछ बैठ के बात करेंगे, लेकिन चूंकि आपने कहा आपका मुद्दा अहम है आपके लिए, Modi शाह नहीं, लेकिन जैसे तीन चार दिन में मैंने एक कोई कन्हैया फैन क्लब किसी ने बना रखा है यूट्यूब पर, तीन मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है, सैकड़ों वीडियो है। कन्हैया कुमार देश के किसी भी हिस्से में भाषण देते हैं, चौबीस घंटे के अंदर वहां भाषण का टुकड़ा आता है, कई मिलियन में व्यूज है, और हर भाषण में Modi और शाह है हर थंबनेल में। तो लगता है कि है तो आना वही है, तीस चालीस सेकेंड, दो मिनट, तीन मिनट, महंगाई, बेरोजगारी, किसानों की आमदनी, ये सब करते हुए Modi और शाह।
2014 का आप मेरा कोई भी भाषण उठा करके देख लीजिए, जिस जगह पे अभी Modi हैं ना, उस जगह पे मनमोहन सिंह हुआ करते थे।
हाँ। हाँ।
मैं ईमानदारी से ऑन कैमरा ये बोल रहा हूँ।
हाँ।
2015 का मेरा प्रेसिडेंशियल स्पीच उठा करके देख लीजिए, उस पर मैंने bjp को भी अटैक किया है, अपने लेफ्ट के दूसरे संगठनों को भी अटैक किया है, अपनी पार्टी के नेता को, को जो है पब्लिकली क्रिटिसाइज किया है, क्योंकि वो एक बहुत ही लूज कमेंट किए थे सनी लियोनी को लेकर के, और कांग्रेस पार्टी के ऊपर भी अटैक किया है।
हम्म। हम्म।
देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ, लोग कहते हैं कि भाषण भाषण वो भाषण हो ही नहीं सकता है जिसमें ईमानदारी नहीं हो, भाषण वो भाषण हो ही नहीं सकता जिसमें सच्चाई नहीं हो, भाषण वो भाषण हो ही नहीं सकता है उसको लोग पसंद ही नहीं कर सकते हैं अगर वो दिल से ना बोली गई हो।
हम्म।
अगर हम खुद वो चीज़ जिए नहीं है ना, तो उसके बारे में हम बात करेंगे कोई भरोसा नहीं करेगा सर। हम हाथ में जो है हीरे का घड़ी पहन करके और गरीबी पे भाषण देंगे, कौन सुनेगा सर?
इसीलिए तो चप्पल नहीं पहनते कन्हैया आप।
यही मेरी सच्चाई है सर, मैं किसी को दिखाने के लिए थोड़ी पहनता हूँ, यही मेरी सच्चाई है। अचानक से मेरे पास पैसा कहाँ से आ जाएगा, और अचानक से मेरे पास पैसा आ जाएगा तो हम भी जो है भाजपा के वॉशिंग मशीन में धुलने के लिए चले जाएंगे। आज अगर मैं बोल रहा हूँ तो उसकी एक कीमत है सर, उसकी कीमत जो है मैं पैसे में नहीं, अपने जीवन के जो हमारे सपने थे, जो हमारी जो है उम्मीदें थी, जो हमारा शौक था, सबको मार करके उसको जी रहे हैं सर।
चलिए अब जरा बैठ के बात करेंगे कन्हैया जी से, और सवाल अब Bharat Jodo Yatra पर है, क्योंकि Bharat Jodo Yatra 108 दिन के बाद दिल्ली पहुंची, बीच में विराम है, तीन तारीख से फिर यूपी होते हुए हरियाणा, पंजाब होते हुए जम्मू कश्मीर की तरफ जाना है। कहां तक जाएगी, कहां अड़चन होगी, और साथ में Bharat Jodo Yatra के साथ एक यात्री के तौर पर कन्हैया कुमार चले हैं 108 दिन, वो भी कांग्रेस के बारे में भी, कांग्रेस कैसे विपक्षी एकता की धुरी बन सकती है, नहीं बन सकती है। Rahul Gandhi यात्रा तो कर रहे हैं, लेकिन क्या वोट भी जोड़ रहे हैं या सिर्फ भारत जोड़ने की बात हो रही है? बहुत सारे सवाल कांग्रेस को लेकर है, विपक्षी एकता को लेकर है, कन्हैया कुमार क्या सोचते हैं बिहार को लेकर है, अगले साल 2023 में नौ राज्य में चुनाव है उसको लेकर भी है। तो बैठते हैं, अब कुछ बैठ के बात करते हैं। आइए आप इधर बैठिए, मैं यहां बैठूंगा। जितनी बात हमने कन्हैया की अभी Modi और Amit Shah के लिए, और जो आपने मुद्दे बताए जो आपके लिए मुद्दे हैं चुनाव में, उस पर फिर हम आगे थोड़ी बात करेंगे। लेकिन अब भारत जोड़ो, चूंकि Bharat Jodo Yatra 108 दिन पूरी हो गई, फिर से तीन तारीख को यात्रा शुरू हो रही है, और वो यात्रा तीन दिन यूपी में जा रही है, जो देश का सबसे बड़ा सूबा है, जहां सबसे अधिक लोकसभा सीटें हैं। उस पर बात करने से पहले और उसके क्या इंपैक्ट हुए और क्या नहीं हुआ, Bharat Jodo Yatra में कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi के बाद सबसे लोकप्रिय चेहरा कन्हैया कुमार हो गए, तो एक उस, उस यात्रा में शामिल होने से आपकी ब्रांडिंग काफी हो गई।
सर, ब्रांडिंग से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि इस तरह की यात्रा की ज़रूरत थी, चाहे वो राहुल जी करें, हम करें, आप करें, कोई भी करे। हम लोग ये महसूस कर रहे थे कि ऐसी एक यात्रा इस देश में करनी पड़ेगी। क्यों करनी पड़ेगी, इस पे जो है लंबा मंथन हुआ, आपको शायद याद हो, उदयपुर में एक चिंतन शिविर हुआ था। तो जो है उस समय भी व्हाट्सएप पे जोक्स घूमे कि जो है कांग्रेस जो है क्या चिंतन कर रही है, ठीक है, कांग्रेस क्या चिंतन करके निकालेगी, ऐसा लोगों ने बोला। लेकिन उस चिंतन शिविर में ही ये एक सामूहिक निर्णय हुआ, नए पुराने अनुभवी कम अनुभव वाले सब तरह के जो है डेलीगेट थे उसमें, कि एक यात्रा होनी चाहिए। और जब उसका डिक्लेरेशन हुआ, जिसको हम लोग उदयपुर डिक्लेरेशन बोलते हैं, उसमें अनाउंसमेंट हुआ कि एक Bharat Jodo Yatra होगी। पहले जो है उसको 2 अक्टूबर से करने का एक मोटा मोटी समझ थी, लेकिन स्पेशली राहुल जी ने कहा कि कल करे सो आज करे, आज करे सो अब, पल में परिलय होगी, बहुरी करेगा कब। उन्होंने कहा कि 2 अक्टूबर क्या, इसको जब कर सकते हैं, जब लॉजिस्टिक्स वगैरह हो जाएं तो इसको शुरू करना चाहिए। और नाम भी जो है इसका भारत जोड़ो दिया गया। और हम लोगों को पता था कि जब हम भारत जोड़ो नाम दे रहे हैं तो bjp का जो डर्टी ट्रिक डिपार्टमेंट है वो कई तरह का सवाल उठाएगा। लेकिन यह थीम पूरी तरीके से यात्रा शुरू करने से पहले ही सब लोगों के दिमाग में क्लियर था कि जब तक देश में सद्भावना नहीं होगी, जब तक देश में मोहब्बत नहीं होगा, जब तक हम नफरत को हेड ऑन नहीं लेंगे, उसका मुकाबला नहीं करेंगे, तब तक सकारात्मक चीज़ों पे आप कितनी भी बात कर लीजिए, आप महंगाई की बात कर लीजिए, बेरोजगारी की बात कर लीजिए, आप जो है देश के विकास की बात कर लीजिए, अर्थव्यवस्था की बात कर लीजिए, पॉलिटिकल सिस्टम की बात कर लीजिए, small scale medium scale industries की बात कर लीजिए, जीएसटी, नोटबंदी, कोई भी पॉलिसी की अगर आप बात करेंगे तो लोग तब तक जो है किसी चीज़ को नहीं सुनते और समझते हैं, चाहे आपकी नीयत कितनी भी अच्छी हो, लोग नीति पे बात नहीं करते हैं जब तक आप लोगों के अंदर जो एक डर है उस डर को का एक मुकम्मल जवाब नहीं देना शुरू करते हैं। जो एक निराशा है उस निराशा को आप एड्रेस करना नहीं शुरू करते हैं। जब तक लोगों को ये भरोसा नहीं होगा कि नहीं हमारे लिए कोई लड़ रहा है। जबकि हकीकत क्या थी कि अपोजिशन के पास जितनी क्षमता है अपोजिशन लड़ रही थी, लेकिन सिस्टम काम करे तब ना। मीडिया में अगर दिन रात हिंदू मुसलमान होगा तो कैसे पता चलेगा कि महंगाई के खिलाफ जो है विपक्ष ने भी प्रोटेस्ट किया है, बेकारी के खिलाफ प्रोटेस्ट किया है। पार्लियामेंट जो है अगर वो बंद कर दिया जाएगा, उसका लाइट बंद कर दिया जाएगा, तो कैसे पता चलेगा कि विपक्षी सांसद जो है हमारे सवाल उठा रहे हैं, किसान के खिलाफ के लिए बोल रहे हैं, नौजवानों के लिए बोल रहे हैं। तो ये हुआ कि जब देश बहुत संकट में हो तो बहुत पुरानी कहावत है हमारे देश में सर, ये देश यात्रियों का देश है। हमारे जो है पड़ोसी राहुल सांकृत्यायन हुए, उन्होंने जो है दुनिया घूमा। जब भी आपको जब कहते हैं ना कि जो अभी का सिस्टम है वो ठीक से अगर काम ना करे तो बैक टू बेसिक्स होता है। और बैक टू बेसिक्स क्या है, उसको महात्मा गांधी ने भी जो है स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान आजमाया और वो दांडी यात्रा किए, सविनय अवज्ञा किया, नमक बनाया। तो ये हमेशा से लोगों के भीतर एक उत्साह पैदा करता है, उम्मीद पैदा करता है। उनको लगता है कि उनके सपनों को लेकर के कोई लड़ रहा है तो सपने जो है वो जुड़ पाते हैं। इस तरह से जो है इस यात्रा की शुरुआत हुई। सात सितंबर को जब हम लोग कन्याकुमारी से चलना शुरू किए थे तो ऐसा लग रहा था कि मोर और लेस जो है कांग्रेस पार्टी के नेता, कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता और जो कांग्रेसी माइंड सेट के लोग हैं वही इससे जुड़ेंगे। लेकिन जिस तरह से वहाँ पे स्टालिन आए और उन्होंने जो है झंडा हैंडओवर किया, कांग्रेस के भी चीफ मिनिस्टर थे, उसके बाद लगातार जो सिलसिला शुरू हुआ ना सर, केरल में भी मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे ऐसे लोग जो कांग्रेस पार्टी के सपोर्टर नहीं रहे हैं लेकिन इस मुद्दे के साथ थे, बहुत सारे लोग इसमें जुड़े, सिविल सोसाइटी के लोग जुड़े और स्वाभाविक रूप से चूंकि कांग्रेस इसको कर रही है तो कांग्रेस के कार्यकर्ता सबसे ज़्यादा उत्साह में हैं, उनके अंदर जो है सबसे ज़्यादा उम्मीद जगी है और वो बढ़ चढ़ करके इसमें हिस्सा ले रहे हैं। तो Bharat Jodo Yatra दरअसल इस देश में नफ़रत की जो भाषा बोली जा रही है, जो डर पैदा किया जा रहा है, उसको ख़त्म करते हुए देश के जो सकारात्मक सवाल हैं, रोजी रोटी का सवाल, रोजगार का सवाल, महंगाई का सवाल, महिला सुरक्षा का सवाल, किसानों की आत्महत्या। अभी देखिए सर कितने डेंजरस रिपोर्ट्स आने शुरू हुए हैं कि पहले किसान जो है ऋण के चलते जो है कर्ज के चलते आत्महत्या कर रहे थे, दिहाड़ी मजदूर आत्महत्या करना शुरू किए हैं। और अभी कोटा का न्यूज़ आप लोगों ने देखा होगा कि कैसे विद्यार्थियों ने आत्महत्या करना शुरू कर दिया है। तो जवान आत्महत्या कर रहे हैं, किसान आत्महत्या कर रहे हैं, मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं। तो ये सब हमारे देश के लिए, देश क्या होता है सर? देश तो देश के लोगों से ही बनता है ना। लोगों के सवाल को अगर हम उठा ही नहीं पा रहे हैं, उसके लिए ईमानदारी से सड़क पे खड़ा होकर के लड़ ही नहीं पा रहे हैं, फिर विपक्ष होने का क्या फ़ायदा है?
अच्छा ये बताओ, ठीक है आपने बताया कि मुद्दे और लोगों के सवाल उठाने के लिए भारत जोड़ो शुरू हुई यात्रा और 108 दिन आप कर चुके हो, लेकिन फिर बात आती है, चूंकि आपने स्टालिन का जिक्र किया, विपक्षी भागीदारी का जिक्र किया, लेकिन जब दिल्ली यात्रा पहुंच रही थी 24 तारीख को, उससे दो दिन पहले Rahul Gandhi ने विपक्ष के नेताओं को भी चिट्ठी लिखी और कहा शामिल हुई। लेकिन विपक्ष की तरफ से Bharat Jodo Yatra को लेकर, विपक्ष का मतलब सिर्फ स्टालिन नहीं होता, बाकी सारे दल हैं, चाहे अखिलेश यादव हो, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे केजरीवाल हो, चाहे और भी दल हो, तो कोई ऐसा Bharat Jodo Yatra को लेकर रेस्पॉन्स नहीं आया जिससे लगे कि कोई विपक्षी एकता जैसी स्थितियां भी भारत जोड़ो यात्रा के इर्द गिर्द हो रही।
देखिए, मैंने नाम स्टालिन जी का लिया लेकिन जब मैं विपक्ष बोल रहा था ना, तो सिर्फ मैं पार्टियों के मद्देनजर विपक्ष नहीं बोल रहा था। एक बात बताइए, आप जो है चैनल में नहीं है, किसी जगह जो है किसी फर्म में नौकरी नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो है आप जनता के सवाल को लगातार उठाते हैं, तो सरकार आपको विपक्ष के नज़र से देखती है कि नहीं देखती है? और ऐसे जो है लाखों करोड़ों लोग हैं। अगर हम हर राजनीतिक विमर्श को पार्टियों पे रिड्यूस करके छोड़ देंगे सर, दल पे अगर सब कुछ छोड़ देंगे, तो देश का क्या होगा? देश में विपक्ष जो है ना, वो सिर्फ पार्टी दफ्तरों में नहीं है सर। इस देश में विपक्ष जो है वो जो आम दफ्तर है ना, गैर राजनीतिक दफ्तर, वहाँ भी है, व्हाट्सएप ग्रुप पर भी है, खेतों में भी है, खलिहानों में भी है, सड़कों पे भी है, बसों में भी है, ट्रेनों में भी है। उसको बीच में आप जाकर के Bharat Jodo Yatra की बात कीजिए, ये स्थिति आपको नहीं मिलेगी। और यही जो परिस्थिति पैदा हुई है ना कि लड़ने वाला विपक्ष जो है वो कहीं ना कहीं आपस में अपने व्यूज को एक्सचेंज कर रहा है, तो जो लोग उनको लगता है कि ये हमारा वोट बैंक है, ये हमारे सपोर्टर हैं, वो इधर उधर हो जाएंगे, तो उनका पॉलिटिकल जो चिंता है, जो उनकी रिलक्टेंसी है, वो स्वाभाविक है। वो हमारे लिए चिंता की बात नहीं है। हमारे लिए चिंता की बात जो थी उसको जो है Bharat Jodo Yatra ने हेड ऑन लिया है। वो ये था कि एक ना डर सबके मन में घर कर रहा था, एक निराशा कि क्या होगा, उसको जो है एक सकारात्मक जवाब देना जरूरी था।
अच्छा, एक सवाल पूछता हूँ, Bharat Jodo Yatra का मकसद क्या है? हालांकि ये सवाल सौ बार पूछा गया होगा, लेकिन ये टेक ऑफ है मेरे कुछ आगे के फॉलोअप सवाल के।
देखिए भारत देखिए Bharat Jodo Yatra का एक कारण है, ठीक है, और एक इसका उद्देश्य है।
हम्म।
कारण ये है कि देश की ऐसी विपक्षी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो देश को आज़ादी दिलाई, आज अगर लोगों की ज़िंदगी जीने की आज़ादी पे कोई आंच आ रही है, उनको डराया जा रहा है, इंसान को आपस में लड़ाया जा रहा है, नफरत फैलाई जा रही है, तो बतौर मुख्य विपक्ष कांग्रेस पार्टी को ये जिम्मेवारी अपने कंधे पे लेनी पड़ेगी। कांग्रेस पार्टी वो जिम्मेवारी उठा रही थी, लेकिन जनता तक वो सवाल पहुंच नहीं रहे थे। तो ये कारण है कि Bharat Jodo Yatra शुरू किया जाए और सीधे जनता से, सीधे डायरेक्ट जनता से जो है जुड़ा जाए, ये कारण है। उद्देश्य उद्देश्य एकमात्र है कि हमारे देश में एक संविधान है सर, उसकी एक प्रस्तावना है, हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाना। लोकतांत्रिक का क्या मतलब होता है कि लोकतांत्रिक का मतलब होता है कि विपक्ष भी रहे। लोकतांत्रिक का मतलब ये नहीं होता है कि विपक्ष चला जाए। ऐसी परिपाटी हर क्षेत्र में, चाहे अगर आप इकोनॉमी की बात करेंगे वहाँ मोनोपोली बना रहे हैं, अगर आप समाज की बात करेंगे वहाँ मोनोपोली बना रहे हैं, अगर आप पॉलिटिक्स की बात करेंगे वहाँ मोनोपोली बना रहे हैं। एक एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो आप बताइए कि हर चीज़ जो है बेच करके एक दो लोगों के जो है तिजोरी में पहुंचाया जा रहा है। हर जगह आप मीडिया देखिए उन्होंने खरीद लिया, आप जो है इंडस्ट्री देखिए उन्होंने खरीद लिया, रेलवे उन्होंने खरीद लिया, किसान के फसल भी वही खरीदेंगे। तो मोनोपोली भारत जैसे देश के के लिए अच्छा नहीं है। भारत अगर सोशली डाइवर्स है, कल्चरली डाइवर्स है, तो इसको इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली भी डाइवर्स रहना पड़ेगा, तभी ये सर्वाइव कर सकता है, तभी ये फ्लोरिश कर सकता है। जब तक हमारा small scale medium scale industries flourish नहीं करेगा, ये हमारी इकोनॉमी का बैकबोन है। उससे जो प्रॉब्लम पैदा हुआ है कि ह्यूज जो है अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट हुआ है because of the wrong economic policy, because of the creation of monopoly.
समझ गया। ये आप पॉलिसी पैरालिसिस कहें या पॉलिसी की खामियां कहें सरकार?
बेईमानी है सर, सीधे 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 बेईमानी है।
हाँ, लेकिन मैं मैं
चंदा लेते हैं, चंदा से जो है टीवी चैनल खरीदते हैं, वोट खरीदते हैं, एमएलए खरीदते हैं। अब आप बताइए ना सर, जो कहीं अगर चुनाव हो गया, आपको बहुमत नहीं आया, तो नॉर्मली जो है अगर इस तरह की पॉलिटिकल मोनोपोली नहीं होती तो जो चुनाव जीता है वो सरकार बनाएगा। ये चुनी हुई सरकार को खरीद करके अपनी सरकार बना लेते हैं। तो ये बेईमानी है कि पैसा लेना है चंदा के रूप में, उनका हेलीकॉप्टर लेना है, उनका टीवी चैनल लेना है, दिन भर हिंदू मुसलमान करना है, और जो ही चुनाव जीत जाएंगे तो पॉलिसी का फेवर नहीं, अपने मन का पॉलिसी बनवाना है, ताकि जो है, पता ये जबरदस्ती जो है मुंबई एयरपोर्ट का टेक ओवर नहीं कर लिया गया। और आप बताइए कि इस देश की जो पैरामिलिट्री है वहाँ वो हमारे एयरपोर्ट की सुरक्षा करती थी। मेरा भाई सीआईएसएफ में नौकरी करता है सर, मैं जानता हूँ। तो आज जो है धीरे धीरे करके जो है उसको हटा रहे हैं और वहाँ पे जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड लेकर के आ रहे हैं। तो रोजगार कहाँ पैदा होगा? हम जो लोग पढ़ लिख रहे हैं, साधारण परिवार के हैं, उनकी उम्मीदों को कौन पूरा करेगा सर? कैसे रोजगार पैदा होगा?
अच्छा, ये सब जितने सवाल आपने बताए, इन सवालों का हल Bharat Jodo Yatra निकलने से होगा? जो मैंने हाँ, वही वही पहला सवाल, मकसद क्या है?
नहीं, आपने कहा कि भारत जोड़ो क्यों कर रहे हैं, हाँ।
तो आपने मुद्दे बता दिए, जो मुद्दे आपने पहले भी बताए, लेकिन इस मुद्दा और Bharat Jodo Yatra के मकसद को कैसे कनेक्ट करते हैं?
देखिए, हम क्या कह रहे हैं कि एक तो हम क्या बोल रहे हैं वो जनता तक कितना पहुंच रहा है, इसको देखना जरूरी है। फिर हम जो बोल रहे हैं उसको जनता किस तरीके से बोलती है उसको समझना जरूरी है। जैसे आज जब मैं कन्याकुमारी से चल करके दिल्ली पहुंच गया हूं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं सर कि देश की सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेकारी है, क्योंकि अक्रॉस the state जो है लोगों ने इसके बारे में बात की। जो भी डेलीगेशन आकर के मिल रहा है, चाहे किसान मिल रहा हो, चाहे नौजवान मिल रहा हो, सिविल सोसाइटी के लोग मिल रहे हों, आपको जो है कॉरपोरेट में नौकरी करने वाले लोग मिल रहे हों, मीडिया के लोग आ रहे हों, सिने कलाकार आ रहे हों, सब लोगों ने कहा कि ये सबसे बड़ा मुद्दा है। लेकिन लेकिन क्या है कि इन इस पे बात नहीं होती है, इस पे जो है कोई सकारात्मक कैंपेन नहीं होता है, क्योंकि इस सब के ऊपर रोजी रोटी कपड़ा मकान के ऊपर हिंदू और मुसलमान आकर के बैठा हुआ है।
हाँ, वही लेकिन
तो उस हिंदू और मुसलमान की असली परिस्थिति क्या है? तो जब हम चल करके आए हैं तो अब दूसरे दावे के साथ मैं ये कह रहा हूँ कि देश में कोई नफरत की लहर नहीं है सर।
लोगों के मन में डर पैदा किया गया है और डर क्या है कि बहुसंख्यकों को डराओ, इस देश के बहुसंख्यकों को यह समझाओ कि अगर तुम आज नहीं संभले तो तुम अल्पसंख्यक हो जाओगे। एकमात्र चीज है सर कि अगर आज हम bjp के साथ नहीं खड़े हुए, ठीक है, तो बहुसंख्यकों के लिए संकट पैदा हो जाएगा। ये डर उनके मन में डाला गया है कि सारे रोजी रोटी कपड़ा मकान देख लेंगे, महंगाई देख लेंगे, लेकिन ये देख रहे हो गला काट रहा है। अब बताओ कि भारत में भी जो है हम सुरक्षित नहीं है तो दुनिया में कहाँ सुरक्षित रहेंगे। अरे देखो चौदह चौदह बच्चा पैदा करता है, ठीक है, धीरे धीरे जो है वो एकमात्र चीज है सर और कुछ नहीं है। इसके चलते क्या होता है कि जो लोग, लोग जो है 370 से उनको क्या लाभ हो रहे हैं ये उनको नहीं पता है, लेकिन रोज जाकर के पेट्रोल पंप पे जब वो सौ रुपये पेट्रोल खरीद रहे हैं तो उनको रोज नुकसान हो रहा है। इस बात को डाइवर्ट करने की कोशिश की जाती है। और इसको अगर हिस्ट-, हिस्ट-, हिस्टोरिकली हम समझने का प्रयास करें इस देश में, तो ये बहुत पुराना ब्रिटिशर्स का ट्रिक है, जिसको कहते हैं अंग्रेजी तरीका, अंग्रेजों का तरीका, कि लोग आपस में इकट्ठा ना हो जाएं अपने सवाल को लेकर के, तो उनको किसी तरीके से लड़ा दिया जाए, जिसको हम लोगों को पढ़ाया जाता था स्कूल में, फूट डालो राज करो। तो वो करते थे आ, मतलब, आ, लोगों को डिवाइड करो और रूल करो। इन्होंने जो है उसमें थोड़ा सा फॉर्मेशन कर दिया है, जैसे होता है ना कि ये डाइवर्ट एंड रूल इसको कर दिया है कि हिंदू मुसलमान में हम उलझे रहेंगे, ठीक है।
डाइवर्ट एंड रूल जो आप बोलते हो अक्सर। हाँ,
जैसे अभी जो है एक सांसद ने कहा कि आप चाकू तेज कर लीजिए, बताइए हम चाकू तेज कर लेंगे तो जो है ये जो है Amit Shah जैसा का बाप, ये क्या चाकू, वो चाकू से सब्जी काटेगा बैठ करके?
प्रज्ञा सिंह ठाकुर।
गृह मंत्री क्या करेगा मुझे बताइए? गृह मंत्री क्यों होता है सर? आप टैक्स देते हैं, इसीलिए टैक्स देते हैं ना कि आपके टैक्स के पैसे से सिक्योरिटी फोर्सेज को पेमेंट होगा, आपके टैक्स के पैसे से पुलिस को पेमेंट होगा, और जब आपके घर में कुछ होगा तो पुलिस आएगी, पुलिस केस करेगी, केस जो है वो न्यायालय में जाएगा, जज साहब को सैलरी मिलती है, जज साहब उसे फैसला, सब कोई चाकू ही तेज कर लेंगे तो फिर बंद करो, पूरा सिस्टम खत्म करो, अपना अपना देखेंगे, फिर चाकू ही क्यों? फिर सारा पैसा खर्च करके हम लोग रॉकेट लॉन्चर खरीदेंगे सर, चाकू से क्या होगा बताइए? यहाँ जो है आतंकवादी देह में बम बांध करके आया है और हम अगर आरएसएस की बात माने तो डंडा से उसका मुकाबला करेंगे, वो उधर से ए के फोर्टी सेवन लेकर के आएगा। फिर तो हम लोग जो है पढ़ाई लिखाई जो किए हैं, जो हमारी आमदनी है, उस पर हम ये विचार ना करें कि हमको घर खरीदना है, कार खरीदना है, बच्चा को पढ़ाना है, हम सबको हथियार खरीदना है। ये क्या मूर्खता है, प्रचंड मूर्खता है सर ये। और इस पे बात ना हो, इसके लिए उन्होंने बहुत तरीके से क्या किया है, धीरे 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 इस देश के बहुसंख्यक समाज में जो है एक डर घोल दिया है। हम तो सर बेगूसराय से आते हैं, आपको लगता है कि हम लोगों को वहाँ पे कोई हरा पाएगा? है किसी में हिम्मत? गंगा किनारे रहने वाले लोग हैं, क्यों डरा रहा है हमारे जो है खानदान के लोगों को, हमारे परिवार के लोगों को, और वो खुद अपना इतिहास भूल गए हैं।
जब मुगलिया सल्तनत के सामने जो है हमारे इलाके के लोग नहीं झुके, अंग्रेज के सामने नहीं झुके, ठीक है, तो किसी के सामने क्यों झुक जाएंगे?
नहीं, वो आपकी इंडिविजुअल बात नहीं हो रही है ना, आप तो बेगूसराय और कन्हैया कुमार पे आ गए, यहाँ तो बात देश की हो रही है।
मैं पूरे देश की बात कर रहा हूं, मैं पूरे देश की बात कर रहा हूं सर।
हाँ
वैज्ञानिक तरीके से सोचिए, अस्सी लोग जो है उनको बीस लोगों से क्यों डरने की जरूरत है?
हाँ
मैं उनकी भाषा में बात करता हूं। अरे आप ही डायलॉग मारते थे ना कि अरे सरकार ये कितना क्यों सोच रही है, हमारे यहाँ ये डायलॉग मारा जाता था सर, एक बार सरकार बॉर्डर खोल दे, भारत के लोग पैदल चलेंगे तो पाकिस्तान समाप्त हो जाएगा। और भी कुछ कुछ बोलते थे सर, मैं वो सब बात नहीं बोलना चाहता हूँ ऑन कैमरा।
हम्म, नहीं तो अभी तुरंत आप पाकिस्तान परस्त हो जाओ।
अच्छा, अचानक अचानक से जो है ये डर कैसे पैदा हो गया? और इतिहास क्या है? इतिहास क्या है कि जब भी हमारे ऊपर किसी ने आंख दिखाया है, हमारे लोगों ने जब मुंहतोड़ मुकाबला किया है, भले उनके पास जूता नहीं हो, हौसलों से वो लड़े हैं ना भाई, सारा युद्ध हम जीते हैं। तो ये डर क्यों पैदा किया जा रहा है? ये डर पैदा किया जा रहा है ताकि नफरत की खेती की जा सके। नफरत का फसल जब लहलहाएगा ना तो वोट में कन्वर्ट हो जाता है, और वोट जो है फिर लोग इस सवाल पे नहीं दे रहे हैं या ये सवाल पे जो है विचार वो ना कर पाए कि भाई देश में सबसे ज्यादा, देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है, महंगाई सबसे ज्यादा है, डॉलर के मुकाबले रुपया सबसे नीचे चला गया है, लगातार जो है इंडस्ट्रीज बंद हो रहे हैं, दिहाड़ी मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं, किसान अगर कर्ज नहीं दे सकता है, आपने वो वीडियो देखा होगा, तो जो है कर्ज वसूली करने वाला जो गैंग है उसके ऊपर ट्रैक्टर चढ़ा दिया, ललित Modi भाग जाता है हजारों करोड़ रुपया लेकर के, जो है पुलिस को नहीं मिल रही है, इंटरपोल को नहीं मिल रहा, सरकार को नहीं मिल रहे ये सारे भगोड़े, सुष्मिता सेन को मिल जा रहा है। ये तो सवाल है ना सर, इस पे प्रश्न पूछा जाना चाहिए ना।
नीरव Modi और मेहुल चौकसी भी है।
और और उन्होंने बड़ी चालाकी से, अरे ये तो, अरे मैं अगर टुकड़े टुकड़े गैंग हूं तो चौराहा पे Modi जी तो आए नहीं नोटबंदी के बाद, मुझे ही चौराहे पे खड़ा करके फांसी दे दो अगर मैं हूं, अगर नहीं हूं ना तो इसको बंद करो और ये बताओ कि वोट तुमको इस देश के नौजवानों ने नौकरी के लिए दिया था कि दो करोड़ नौकरी पैदा करेंगे, लाखों पोस्ट खाली हैं सर, ढाई लाख पोस्ट तो रेलवे में खाली है, हर डिपार्टमेंट में पोस्ट खाली है, उसको नहीं भर रहे हैं। बीसीसीआई सेक्रेटरी का पोस्ट टाइमली भरना चाहिए, नियम भी बदल करके भर देंगे, क्या कि अपने बेटा का सवाल है तो आपका बेटा बीसीसीआई का सेक्रेटरी बन जाए, बाकी लोगों को नौकरी ना मिले। ये जो स्थिति है देश में, इस पे तो मुखरता से बात करना पड़ेगा ना, और उस संवाद को करने के लिए, विवाद को करने के लिए नहीं सर, संवाद को करने के लिए Bharat Jodo Yatra है।
हम्म, तो चूंकि आपने सवाल का लंबा जवाब दिया और उसमें नफरत हिंदू मुसलमान bjp के एजेंडे पर आ गए, तो बहुत सारे जवाब एक साथ आ गए। लेकिन चूंकि एक बहुसंख्यक की बात की, हालांकि Bharat Jodo Yatra पे कई सवाल आगे पूछूंगा, बहुसंख्यक को डराने का आपने जिक्र किया। अभी अभी ए के एंटनी ने, जो पूर्व रक्षा मंत्री रहे हैं, कांग्रेस के वरिष्ठतम नेताओं में से एक हैं, केरला में अभी केरला कांग्रेस के ऑफिस में उन्होंने कहा है कि अल्पसंख्यकों के साथ बहुसंख्यक हिंदुओं को भी Modi के खिलाफ लड़ाई में शामिल होना चाहिए। और एक तरह से ए के एंटनी इस तरह की बात उन्होंने, एंटनी कमेटी की एक रिपोर्ट है चौदह के की हार के बाद, उस समय भी उन्होंने कहा कि कांग्रेस को ऐसा लगता है, ऐसा परसेप्शन बन गया कि मुसलमानों की अल्पसंख्यकों की पार्टी है, बहुसंख्यकों को भी साथ लेना चाहिए। तो बहुसंख्यक की थ्योरी भी कांग्रेस भी द्वंद्व में है, इसका मतलब इस, इस हिंदू मुसलमान के नैरेटिव में कांग्रेस में भी नेता बेचैन है।
देखिए, कांग्रेस को अगर हम एक पार्टी सिर्फ समझेंगे तो उसको समझने में हमेशा, चाहे हम कितना कितनी भी सतर्कता बरतें, थोड़ी सी गलती हो जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
कांग्रेस को अगर हम एक विचारधारा का पुंज, समुच्च, एक जो है प्लेटफॉर्म या एक छतरी जिसके अंदर हर कोई आ सकता है, ऐसे समझेंगे तो ज़्यादा ठीक से समझ पाएंगे।
हम्म,
अब कांग्रेस की स्थापना दिवस थी 28 तारीख को, मैं भाषण दे रहा था तो मुझे कुछ लोगों ने कहा कि इसको तो एओ ह्यूम बनाया है।
हम्म,
हमने कहा सुनो, तुम्हारे घर में जो बल्ब है ना, उसको भी किसी जो है विदेशी ने बनाया, तो उसको फोड़ दोगे क्या? ये वो बल्ब नहीं है जिसको किसी विदेशी ने बनाया है, ये तुम्हारे पड़ोस में बन रहा है, वो गाजियाबाद में बन रहा है, वो, वो फर्रुखाबाद में बन रहा है, वो पटना सिटी में बन रहा है। तो नॉलेज और विज्ञान जो है वो सार्वभौमिक होता है। कांग्रेस पार्टी एक्चुअली इस देश में एक एंटी कॉलोनियल मूवमेंट से पैदा हुई और गांधी जी के नेतृत्व में ये सबकी पार्टी बन गई, क्योंकि गांधी कहते थे रघुपति राघव राजाराम, पतित पावन सीताराम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। तो कांग्रेस पार्टी के अंदर आपको दो धूर विरोधी वैचारिक तौर पे अगर हों तभी वो साथ जो है रहते हैं। और आज़ादी के आंदोलन में ऐसा हुआ। हिस्ट्री क्या है, हेडगेवार भी मेंबर थे और नंबूदरीपाद भी मेंबर थे, बताइए, एक लेफ्ट के और दूसरे राइट के, दोनों जो है कांग्रेस के मेंबर रहे। तो कांग्रेस की एक बड़ी लंबी यात्रा रही है और उस यात्रा में मज़ेदार चीज़ ये हुआ कि ये की सबके लिए स्वीकार किसी ने नहीं किया। जैसे जब आप कोट एंड कोट गैर उच्च जातियों के लोगों से बात करेंगे कोट एंड कोट, तो वो कहेंगे कि जो है ये जो है उच्च जातियों की पार्टी है। कोट एंड कोट उच्च जाति के लोगों से बात करेंगे तो ये सब कुछ हमसे छीन लिया, रिजर्वेशन दे दिया, ज़मीन का अधिकार हमसे वापस ले लिया और जो है ये आरक्षण दे दिया, मंडल कमीशन लागू कर दिया, ओबीसी रिजर्वेशन ले आया, अर्जुन सिंह जो है कोटा लेकर के आ गए, तो वो कहेगा कि ये जो है अपर कास्ट की पार्टी, अपर कास्ट कहेगा कि लोअर कास्ट की पार्टी है। हिंदू से बात कीजिएगा तो उसके अंदर नैरेटिव फिट किया गया एक मुसलमान की पार्टी है, मुसलमान से बात कीजिएगा तो उसके अंदर नैरेटिव फिट किया गया तो आरएसएस की माँ है। तो कांग्रेस के साथ ऐसा होता है कि अक्सर जो है ऐसा देख करके आपको लगेगा कि ये किसी का नहीं है, ऐसा नैरेटिव बनाया गया है। सच ये है ना सर, मेरा अपना व्यक्तिगत अनुभव है, प्रैक्टिकल, जिसके बारे में कहा जाता है ना कि किसी का नहीं है, हकीकत में सबका है।
हर कोई उसके साथ जुड़ सकता है। तो ये जो स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट का मैं जो अर्थ निकालता हूँ वो ये निकालता हूँ कि इस देश में जो लोग भी देश से प्यार करते हैं, जिनको लगता है कि इस देश में चाहे हमारी पहचान कुछ भी हो, हमारे हाथ में तो नहीं है ना सर। देखिए, हम भले अभी क्लेम कर रहे हैं कि हम बेगूसराय के हैं, बेगूसराय के हैं, भगवान के घर में अर्जी तो नहीं लगाए थे, ऐसा नहीं तो हमने एप्लीकेशन लिखा था ब्रह्मा जी को कि हमको जो है बेगूसराय में पैदा कर दीजिए, अमुक जाति में पैदा कर दीजिए। ये तो कोई इंसिडेंट है ना सर, कोई कहीं पैदा हो सकता है, कोई किसी की जाति हो सकती है, कोई किसी का धर्म हो सकता है, ये कोई इंटाइटलमेंट तो नहीं है, ये एक संयोग है, ये कोई इंसिडेंट है। इस कोई इंसिडेंट में जो है हमारा बर्थ हो गया है। हम पैदा कैसे हुए ये हमारे हाथ में नहीं है, हम मरेंगे कैसे उसकी यात्रा तो हम तय कर सकते हैं। और हमको लगता है कि कोई भी इंसान जो संवेदनशील होगा, धार्मिक होगा, जिसके अंदर सच में भक्ति भाव होगा, वो इंसान को उसके जन्म के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, वो इंसान को इंसान के तौर पर लेगा।
मेरा सवाल दूसरा था कि क्या कांग्रेस में द्वंद है हिंदुत्व को लेकर, सॉफ्ट हिंदुत्व को लेकर?
मेरा सवाल नहीं, कोई द्वंद्व नहीं है सर,
ए के एंटनी के बयान का मतलब वो भी है कि हाँ हाँ,
कोई द्वंद्व नहीं है सर, मैं बिल्कुल आपको बता दूं कोई द्वंद्व नहीं है। यात्रा में मेरा जो व्यक्तिगत अनुभव है, हम मंदिर गए, हम मठ गए, हम चर्च गए, हम मस्जिद गए, हम खेत गए, हम फैक्ट्री गए, हम सड़कों पे चले, हम गांव में गए, सब, कोई द्वंद्व नहीं है।
महाकाल में लेटे भी Rahul Gandhi.
कांग्रेस अपने ट्रू आइडियोलॉजिकल सेंस में जब होती है ना, तो ये वही है जो हमारे संविधान की प्रस्तावना में लिखा हुआ है, ये वही है जो एक आम इंसान अपनी ज़िंदगी में जीता है। अब आप किसी भी इलाके में चले जाइए, मतलब आप यहीं वेस्टर्न यूपी चले जाइए, गन्ना अगर जाट उगा रहा है तो मुसलमान उसको काट रहा है। ये जो हमारा समाज है ये सह अस्तित्व से चलता है सर, और इस सह अस्तित्व में कोई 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 कंफ्यूजन नहीं है सर।
हाँ, तो हमारी टीम में एडिटिंग में सब में है। खैर
और ये जो कहना ना कि हिंदुत्व, उस पर मैं एक हमेशा जवाब देता हूँ, हिंदू धर्म को हिंदुत्व के साथ मत मिलाइए, ये ट्रांसलेशन का प्रॉब्लम है सर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
कभी भी जो है ना ये वर्ड इस्तेमाल नहीं करना चाहिए हिंदुत्व, सीधे सीधे इनको गोडसेवादी कहना चाहिए, गांधी के हत्यारे हैं ये। एक लाइन, हिंदू शब्द को बदनाम नहीं किया जाना चाहिए, मेरा इस पर फर्म ओपिनियन है। और सांप्रदायिकता और धर्म के फर्क को भी समझना है सर। दूध से ये चाय भी बनी है, दूध से जो है दही भी बनता है, लेकिन चाय और दही दोनों दूध नहीं है।
हम्म।
धर्म के प्रतीकों का इस्तेमाल करके सांप्रदायिकता आगे बढ़ती है, लेकिन सांप्रदायिकता धर्म नहीं है। जिस धर्म में शांति की बात नहीं हो, जिस धर्म में जो है सद्भावना नहीं हो, जिस धर्म में मोहब्बत नहीं हो, वो धर्म नहीं है, वो राजनीति है। राजनीति और धर्म को मिलाना हमेशा खतरनाक होता है। मैकियावेली बहुत पहले लिख करके चला गया है।
हम्म।
तो सांप्रदायिकता और धर्म के फर्क को हमको समझना पड़ेगा। जिसको हिंदुत्व लोग कहते हैं उसमें कोई सॉफ्ट और हार्ड नहीं है सर। सांप का बच्चा सांप होता है, उसमें उतना ही जहर होता है। ये कोई ये थोड़ी है कि ठंडा के मुंह में जो है अलग क्रीम लगा लेंगे, गर्मी में अलग क्रीम लगाएंगे। ये एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, वो अलग है, उसके साथ हिंदू शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। हिंदू एक धर्म है, एक जीने का तरीका है, एक संस्कृति है, वो अलग है। और इसमें बहुत डाइवर्सिटी है सर। अभी जब मैं आया हूँ तो मैंने साउथ में बड़ी गजब की चीज़ें देखी। हिंदू मंदिरों में भी जो है गैर हिंदू लोग घूम रहे हैं, गुरुद्वारे में जो है सभी धर्म के लोग घूम रहे हैं। हमने जो है कब्रिस्तान देखे, जिसपे जो है लोगों की कब्र थी और उसके ऊपर जो है लिंग जो है इस महादेव का जो है लिंग रखा हुआ था, शिवलिंग रखा हुआ था। ये देश बहुत डाइवर्स है सर। अब आप मुझे बताइए, केरल का हिंदू और बिहार का हिंदू दोनों का खान पान अलग होता है कि नहीं होता है? तो एक डाइवर्स जो है इसकी, ये जो है कोई एब्राहमिक रिलीजन की तरह तो है नहीं कि एक किताब है, एक देवता है, तैंतीस करोड़ देवी देवता है, जो दावा करता है उसको बिठा करके पूछ दीजिए जरा तुम जो है तैंतीस सौ का नाम बता दो। तो इसको हिंदू धर्म को हिंदुत्व के साथ रिड्यूस नहीं किया जाना चाहिए। और ये गलती बार बार जो है, माफ़ कीजिएगा, कई पत्रकारों ने और कई एकेडमिशियंस ने किया। नतीजा क्या हुआ ना कि आरएसएस को बना बनाया खेत मिल गया, कुछ करना नहीं है, बस जो है गधे की तरह चरना है। क्योंकि लोगों को ये लगने लगा ना कि जो लोग आरएसएस का विरोध कर रहे हैं तो आम लोगों को ये लगने लगा कि हमारे धर्म का विरोध कर रहे हैं। भैया हम गोडसे का विरोध कर रहे हैं गांधी के साथ खड़े होकर के। तुम बताओ गांधी जो है ज्यादा ज्यादा अच्छे व्यक्ति हैं कि गोडसे है, ये तुम तय कर लो।
नहीं, वो सही कर रहे हो, लेकिन ये बेचैनी कांग्रेस में समय समय पर हुई है। अभी ठीक है, Bharat Jodo Yatra में वो नहीं दिख रही होगी, लेकिन एक समय था ना कि गुजरात चुनाव जब पिछली बार हो रहे थे तो Rahul Gandhi मंदिर मंदिर गुजरात जा रहे थे और और नहीं नहीं, और सुरजेवाला का एक बयान आ गया कि Rahul Gandhi जनोधारी ब्राह्मण है, तो जनोधारी बोलना पड़ गया,
तो मंदिर में जाना सर नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि आप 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 ब्राह्मण हैं, आप जनेऊधारी हों कि तिलक तिलकधारी हों, कुछ भी हों, इसमें ये कहाँ हो गया कि आप संघी हैं?
ब्राह्मण या हिंदू, ऐसे ही कुछ स्टेटमेंट था। हम्म
मंदिर जाना जो है इसका कहाँ ये मतलब हो गया कि आप संघी हैं, क्या भाजपाई हो गए? ये तो मतलब नहीं है। ये तो जानबूझ करके जो है, जो नहीं है उसको स्वीकार करना हुआ।
नहीं करे लोग ज्यादा जाने लगे इस दौर में। ये bjp कहती है कि हमें देखकर, Modi जी को देखकर अब कांग्रेस के नेता भी मंदिर जाने लगे, महाकाल के सामने वैसे लेटने लगे, चूंकि Modi जी वैसे जाते रहते हैं केदारनाथ से लेकर और काशी तक।
नहीं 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 नहीं। तो ये ये लोग ये कह रहे हैं, तो ये लोग ये कहना चाह रहे हैं भाजपा वाले कि 1980 में ये धर्म पैदा हुआ है। ये Modi के पैदा होने से पहले था ना हिंदू धर्म। मेरी दादी जो है वो राम की पूजा करती थी ना, मंदिर नहीं था तब भी करती थी। मंदिर बन जाएगा नहीं बनेगा इससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो तो ये मानती है कि कणकण में राम है। इस देश में एक बहुत बड़ी हिंदू आबादी ऐसी है ना जो मानती है कि कणकण में राम है। तो कणकण में राम है तो जो है किसी का घर तोड़ करके, किसी का जो है पूजा स्थल तोड़ करके हमको राम क्यों ढूंढना है? ऐसे लोग हैं कि नहीं है? इसीलिए मैं कहता हूँ कि आरएसएस के जय श्री राम में और पूरे मिथिला प्रदेश में श्री सीताराम बोलने में फर्क है। वो जब बोलते हैं और एक राजनीतिक नारे की तरह बोलते हैं। हमारे घर परिवार के लोग जब बोलते हैं तो वो आध्यात्म के लिए बोलते हैं, शांति के लिए बोलते हैं, धर्म के लिए बोलते हैं। तो मंदिर जाना जो है उस पर उनका पेटेंट कौन करा दिया है? और इस बात को जो है ऐसे लोग क्यों देख रहे हैं, क्यों उनको उनको जो है इसको ऐसा लग रहा है कि लोग टेम्पल रन कर रहे हैं Modi के डर से? Modi के डर से कोई टेम्पल रन नहीं कर रहा है सर।
हम्म।
अगर लोग मंदिर जाते हैं ना तो उनके अपने अपने कारण होते हैं। निसंतान संतान मांगने जाता है, नौकरी जो ने नौकरी मांगने जाता है, जिसका ब्याह नहीं हो रहा है उस
अरे तो Rahul Gandhi क्यों गए थे महाकाल में जमीन पर लेटे हुए थे?
Rahul Gandhi इसलिए गए कि लोग जा रहे हैं।
कोई भी राजनीति जो है वो लोगों को कटा काट करके होगा क्या? लोगों को जो है दरकिनार करके होगा क्या? कोई भी लोकतांत्रिक राजनीति,
जैसे आपने कहा कोई संतान के लिए जा रहा है, कोई शादी ब्याह के लिए जा रहा है, Rahul Gandhi पच्चीसों मंदिर गए गुजरात में पहले और अभी भी जा रहे हैं।
वो देश के लोगों के लिए जा रहे हैं, देश के लोगों के लिए जा रहे हैं, देश के लोग जा रहे हैं, क्यों नहीं जाएंगे?
अच्छा,
देखिए मैं बार बार कहता हूं कि
हो सकता है शादी के लिए भी जा रहे हो।
नहीं, शादी के लिए मंदिर नहीं जाना है सर, शादी के लिए तो शादी के लिए कुछ और प्रयास करना होता है।
चलिए चलिए अब वापस लौटते हैं जरा हम Bharat Jodo Yatra पर, चूंकि शुरू हमने Bharat Jodo Yatra के मकसद से किया, लेकिन आपने पूरी नफरत की राजनीति और बाकी चीज उसमें बता दिया। अब फिर करते हैं कि मकसद एक तो जो आपने कहा मुद्दा उठाना, नफरत के खिलाफ, डर के खिलाफ, जो भी है, लेकिन सिर्फ इतनी है या चुनाव भी है? क्योंकि हर समय राजनीति का कल्मिनेशन अल्टीमेटली इलेक्टोरल रिजल्ट में ही होता है, विक्ट्री में, नतीजे में जो भी होता है कि नहीं, पहले आप बताओ।
ऐसा होता रहा है, ऐसा होता रहा है और हम चाहते हैं ऐसा ही होता रहे।
हम्म
कोई भी मॉडर्न पॉलिटिक्स करने वाला जो इंसान है, जो डेमोक्रेटिक पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स करता है, तो वो तो यही चाहेगा ना कि हर पाँच साल में चुनाव हो, सरकारें बदलें, जो सरकार परफॉर्मिंग है वो कंटिन्यू करे, जो नहीं परफॉर्मिंग है उसको बदला जाए, जो normal democratic course of action है।
हम्म hmm हम्म
हम लोगों को ये लग रहा है सर, ये बहुत सारे लोगों को लग रहा है, लेकिन शायद वो ना बोल पा रहे हों, लेकिन उस भावना को हम लोग समझ सकते हैं कि जिस तरह से चीज़ें जा रही हैं ना, जिस तरह से डेमोक्रेसी को हैक किया जा रहा है, इसको समझना बहुत। सर आप देखें, चुनाव का जब परिणाम होता है उस वक्त आप एंकरों को सुनिए, अब जो है Amit Shah का जादू, अरे क्या जादू चलेगा भाई, खुल्लम खुल्ला, ठीक है ना, गधों की कार्रवाई को हॉर्स ट्रेडिंग बोल रहे हो, ये पूरी तरह से गधागिरी है, उसको जो है आप हॉर्स ट्रेडिंग बोल रहे हैं और हॉर्स ट्रेडिंग को आप प्रमोट कर रहे हैं, हॉर्स ट्रेडिंग को जो आप चाणक्य नीति बोल रहे हैं, क्या चल रहा है? आप चाणक्य को क्यों बदनाम कर रहे हैं? चाणक्य ने कब कहा था पैसा दे करके एमएलए खरीद लो?
वैसे हॉर्स ट्रेडिंग कांग्रेस के राज में भी भजन लाल, आया राम गया राम, सब पहले बहुत हुआ।
से, सेलिब्रेटेड तो नहीं था ना सर, अनैतिक को अनैतिक तो कहते थे ना।
हाँ, झारखंड मुक्ति मोर्चा, नरसिंह राव, और बहुत कहानियां हैं कांग्रेस के समय क्या।
चला, मैं क्या कह रहा हूं, अपराध जो है वो आज नहीं शुरू हुआ है, अनैतिक तो नहीं था ना।
हम्म हम्म
आप पत्रकार हैं, आप पत्रकारिता करते हैं, ठीक है, तो ये आपका प्रोफेशन है और ये नो नहीं नहीं,
नहीं, खरीद फरोख्त पहले भी होता था, हॉर्स ट्रेडिंग शब्द 2014 के बाद से नहीं आया है।
मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि ये अनैतिक था ना, लोग अनैतिक को अनैतिक बोलते थे ना, अभी तो उसको चाणक्य नीति बोल रहे हैं सर।
हाँ, अनैतिक था, जब भी होता था, बिल्कुल, जब भी था अनैतिक, हाँ जब भी था अनैतिक था, ये सही है कि तब हम लोग सवाल उठाते थे कि खरीद फरोख्त हो रहा है, सरकारें गिराई जा रही है।
ये फर्क आया है ना, खरीद फरोख्त हो रहा है, अभी उस पर तालियां बज रही हैं सर, अभी उस पर तालियां बज रही, वाहवाहियां हो रही हैं, चाणक्य बताया जा रहा है।
हाँ, हम्म। हम्म।
तो ये तो बदलाव आया है ना सर, कि मान लीजिए कोई चोरी बेईमानी करके फॉर्च्यूनर खरीद लिया है तो समाज कहता था कि उसके पास मत जाना, चोर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जो है वही वही जो है समाज का जो है रोल मॉडल है, बाल बच्चा अगर उसके पास ना जाए तो लोग कहते हैं थोड़ा घुमा करो भैया के साथ, थोड़ा दो पैसा कमा लोगे।
हम्म। हम्म।
तो बेईमानी सेलिब्रेटेड हो, अनैतिकता सेलिब्रेटेड हो, गुंडागर्दी सेलिब्रेटेड हो, ये तो नई चीज़ है ना सर।
हम्म।
मैं वही कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारा प्रॉब्लम bjp के आने से शुरू हुआ है। थी पहले भी महंगाई, थी पहले भी बेकारी, ठीक है। ये परिस्थिति डिफरेंट कैसे है कि डेमोक्रेटिक तरीके से चुना हुआ व्यक्ति अनडेमोक्रेटिक चीज़ों को जो है सेलिब्रेट करवा रहा है, अनैतिक चीज़ों को सेलिब्रेट करवा रहा है, और हमारी जो चौथा स्तंभ जिसको हम कहते हैं उस पर जो है साफ साफ खुलेआम इस तरह की जो है भाषा बोली जा रही है।
वापस लौटते हैं उस पर जो मैंने कहा कि Bharat Jodo Yatra में 108 दिन में आप हजारों लोगों के, हाँ, तो वोट जोड़ पा रहे हैं कि नहीं, लोग ये देखना चाहेंगे।
मैं चुनाव पे ही आ रहा हूं सर, मैं चुनाव पे आ रहा हूं।
2023 में 9 राज्यों में चुनाव है, जिसमें से आप कर्नाटक होते हुए आए, एमपी होते हुए आए, राजस्थान होते आए, ये सब जगह चुनाव है 2013 में।
देखिए ये चुनाव बहुत चिंता का विषय नहीं रहा है, एक्चुअली ना भूल जाते हैं सर। 2014 में Modi जी जीते थे, 15 में दिल्ली का चुनाव हारे, 15 में जो बिहार का चुनाव हारे, राजस्थान का चुनाव हारे, छत्तीसगढ़ का चुनाव हारे, मध्य प्रदेश का चुनाव हारे, कर्नाटक का चुनाव हारे, इतना तो चुनाव हारते हैं।
हम्म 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 हम्म। आप कांग्रेस उनचास में से उनचालीस चुनाव हार गई विधानसभा की।
मैं ये कह रहा हूं,
देश में सत्ता पे साठ साल राज करने वाली पार्टी चौवालीस सीट और बावन सीट पे आ गई।
कांग्रेस अगर सर, कांग्रेस अगर चुनाव नहीं हारती,
तो आप उनका हारने का बता रहे हो, अपना नहीं बता रहे हो कि कैसे हारे।
मैं तो बत, हम तो बता रहे हैं तभी तो हम विपक्ष में हैं सर।
गुजरात में सोलह सीट मिल गई।
देखिए हम हार रहे हैं तभी तो विपक्ष में हैं, अगर हम जीत रहे होते तो कांग्रेस पार्टी का प्रधानमंत्री होता ना।
हाँ। हम्म हम्म
इस फैक्ट को बार बार बोल करके कुछ नया तो परिस्थिति नहीं पैदा हो रहा है ना।
हम्म
हम हारे हैं तभी तो ये जीते हैं, ये तो स्वीकार कर रहे हैं।
हम्म हम्म
हमारी हार हुई, इनकी जीत हुई, ठीक है ना, ये सत्ता में आए, ये सत्ता में बैठे हुए हैं, ये तो ये ये तो सच्चाई है हमारे आंख के सामने।
हम्म हम्म। लेकिन कन्हैया कन्हैया मैं एक सवाल सिर्फ बीच में काउंटर करता हूं, आप जवाब दीजिएगा।
लेकिन ये कहना
अल्टीमेटली चुनाव में, लोकतंत्र में, लोकतंत्र में चुनाव, सरकार, चुनी हुई सरकार, नुमाइंदगी बहुत मायने रखती है। आप bjp की हार का डेटा जो भी बताओ, लेकिन बड़ा डेटा क्या है? एक दर्जन राज्य में bjp की सरकारें, 400 सांसद लोकसभा राज्यसभा मिला के, 1300 से ज्यादा विधायक, ये bjp का आंकड़ा है पूरे देश में। तो अगर देखेंगे उसके बरक्स कांग्रेस बावन सीटें, अभी हिमाचल में सरकार बन गई, गुजरात में बुरी तरह से आ, मतलब 20 का आंकड़ा भी नहीं छू पाए। तो एक तरफ वो है, एक तरफ कांग्रेस है, और इसके बीच Bharat Jodo Yatra है। तो आप कहिए या नहीं कि ये सैद्धांतिक सवाल है, हम मुद्दों के लिए जा रहे हैं, हम सिर्फ इसके लिए दो लोगों को जगाने के लिए जा रहे हैं। लोग 2023 के चुनाव में जो अप्रैल से शुरू हो जाएगा कर्नाटक से, लोग जज तो करेगा ना इसको।
लोग जज करेंगे, उसमें क्या दिक्कत है सर।
हम्म
हम उसको खुद ही स्वीकार कर रहे हैं कि चुनाव होगा, चुनाव होते रहे।
हम्म हम्म हम्म
दिक्कत यह है कि चुनाव ही नहीं होगा तब लोग क्या करेंगे।
हम्म हम्म।
बात तो वहां भी पहुंच गई है ना, उसके बारे में कौन बात करेगा कि चुनाव हो जा रहा है तब उसमें जो है रिजल्ट आ गए हैं, परिणाम bjp के पक्ष में नहीं है, वो खरीद फरोख्त करके सरकार बना ले रही है, जिसको वो कहती है कि भ्रष्टाचारी है, वही व्यक्ति जो है जब bjp का झंडा ओढ़ लेता है तो वो सदाचारी हो जाता है।
हम्म। हम्म।
ये सब भी तो हमारे आंख के सामने ही हो रहा है ना।
हम्म। हम्म।
तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि चुनाव जीतने से पहले लोगों की उम्मीदों को जीता जाए? क्या ये ज़रूरी नहीं है कि जो लोगों के सवाल को चुनाव के शोर में गायब कर दिया गया है उन सवालों को इस देश के राजनीतिक विमर्श के केंद्र में लाया जाए? और जहां तक चुनाव का सवाल है, मैं कह रहा हूं कि ये चुनाव हार रहे हैं, ये आगे भी चुनाव हारेंगे, अभी भी ये चुनाव हारे ना सर। एमसी नहीं, bjp की बात कर रहा हूं।
कांग्रेस की बात कर रहे हैं, हारे तो गुजरात में आप भी।
हाँ तो हम कह रहे हैं, हम तो हा, हम तो हार रहे हैं, हम कभी इस हार को स्वीकार नहीं किए हैं, हम विपक्ष में बैठे हुए हैं।
ओके, हाँ। हाँ।
अगर हम चुनाव जीते होते तो हम विपक्ष नहीं होते। हम तो स्वीकार कर रहे हैं कि देश के सबसे बड़े विपक्ष हैं और विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं, सरकार अपनी भूमिका निभाए।
हाँ। हम्म। हम्म।
यही पूरी लड़ाई तो यही है ना कि हम विपक्षी भूमिका निभा रहे हैं।
हम्म। तो विपक्ष में ही दस बीस साल रहना है या सत्ता में भी आना है, या खाली Bharat Jodo Yatra से जगाना है, नफरत खत्म करना है?
अब ये सर देखिए, ये तो इंटरव्यू में नहीं डिसाइड होगा, ये तो इस देश में डिसाइड होगा कि अगर हम जो है ना दस बीस साल ऐसे चुनावी हारने वाले होते तो जो है कोरोना का बहाना लगा करके हमारी यात्रा नहीं रोकी जाती सर। इस तरह से जो लोग आ रहे हैं उसको जो लोग देख रहे हैं वो ये समझ रहे हैं। तो हम कह रहे हैं कि हम जो काम आगे होगा उसकी चर्चा अभी क्यों करें? बच्चा हुआ नहीं है तो उसका नाम क्या रखेंगे, उसको लेकर के क्यों झगड़ा करना है सर? सीधी सी बात है कि अगर हम जनता के सवालों को कामयाबी से उठाने में कामयाब हुए, जनता हमको अगर स्वीकार कर दी, तो एलियन तो वोट नहीं करता है ना सर, यही लोग वोट करते हैं ना, जिनको आज नफरत और डर के चलते आपस में बांट दिया गया है, यही तो वोटर भी हैं ना सर। इन्हीं को समझना है, इन्हीं को ये समझना है कि हिंदू मुसलमान से नहीं, रोजी रोटी कपड़ा मकान से आपकी जिंदगी चलती है। ये किसको समझना है? तो ये कोई अलग-अलग विषय तो है नहीं, बार बार घुमा के फिरा करके राजनीतिक जो विमर्श है उसमें चुनाव को प्रमुखता दे करके ये कोशिश की जाती है कि अल्टीमेटली चुनाव नहीं जीतेगा तो ये सब फालतू है। ठीक है, ठीक है, हाँ,
और वही चीज आप भी करते हैं कि घुमा फिरा के Bharat Jodo Yatra के नतीजे से चुनाव को अलग कर देते हैं कि ताकि चुनाव में हारे भी तो लोग Bharat Jodo Yatra पर कोई सवाल न खड़े करें।
नहीं, हम Bharat Jodo Yatra को कर रहे हैं और चुनाव भी लड़ रहे हैं।
हाँ,
Bharat Jodo Yatra हो रहा है, लोगों के मुद्दे उठाए जा रहे हैं, ये एक पॉलिटिकल कैंपेन है, वो चल रहा है, ठीक है, वो एक कल्चरल कैंपेन है, वो एक सोशल कैंपेन है, वो एक इकोनॉमिक कैंपेन है, वो चल रहा है।
हाँ, हम्म, हम्म।
चुनाव पॉलिटिक्स के अंदर एक कंपोनेंट है, वो भी चल रहा है।
नहीं, एक, एक, एक मिनट, पॉलिटिकल चेंज का वो कैंपेन नहीं है। अगर आप सत्ताधारी दल की नीतियों पर लगातार बोल रहे हैं, मुद्दा बना रहे हैं, तो पॉलिटिकल चेंज की भी तो बात कर रहे हैं।
तो पॉलिटिकल चेंज जो है सर, जब हम पॉलिटिकल चेंज बोल रहे हैं तो तो फिर सरकार बदलना नहीं सिर्फ होता है ना सर।
उस पर इलेक्टोरल चेंज तो नहीं होता है। उस तरह से अगर आप देखेंगे तो आप सरकार तो आप बना ले रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं तो इलेक्टोरल चेंज करना चाह रहा था, लेकिन आपने स्मार्टली उसके अर्थ दूसरे निकाले।
नहीं, मैं कह रहा हूँ कि सरकार तो हम तो जीत लेते हैं ना चुनाव सर।
उस्ताद तो हो कन्हैया आप। हाँ हाँ।
मध्य प्रदेश का चुनाव जीत लिए, कर्नाटक का चुनाव जीत लिए, सरकार नहीं चली ना, सरकार खरीद लिए गए।
हम्म
और आप बताइए कि इसी चुनाव से पहले गुजरात चुनाव की अगर आपने बात की है तो गुजरात चुनाव से पहले जिन व्यक्तियों को कांग्रेस में होने के चलते सब कुछ कहा गया, देशद्रोही कहा गया, टुकड़े टुकड़े गैंग कहा गया, एंटी नेशनल जो आपको भी कहा जाता है, ठीक है, और भी कई सारे लोगों को, वो सारे लोग जब भाजपा में चले गए सब ठीक हो गए।
हम्म। हार्दिक पटेल की बात कर रहे हैं हम्म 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 हम्म
तो ये तो इसको भी तो लोगों के बीच में लेके जाने की जरूरत है। और चुनाव लड़ रहे हैं सर, अभी तो हिमाचल जीते हैं, ऐसा तो नहीं है कि जो है, हाँ तो हिमाचल जीते भी तो हैं।
हम्म। तो अभी तो गुजरात हारे हैं बुरी तरह से। चार पाँच सीट बहुमत से मान लीजिए ज़्यादा आया, हालाँकि bjp से पंद्रह ज़्यादा आया, लेकिन वोट शेयर का फ़र्क पॉइंट नाइन परसेंट।
और आप और और सब देखिए, अगर हम उस डेटा पे जाएंगे तो वो एक अलग बात है, लेकिन हम डेटा पे भी अगर चीज़ों को प्रूव करना चाहेंगे तो फिर मैं ये डेटा बोलना चाहूँगा ना, तो 97% हिंदू है।
हम्म
जो पूरी राजनीति है आरएसएस bjp की, तो तो हिंदू स्टेट है, वहाँ ये हार गए हैं, मतलब हिंदुओं ने इनको अस्वीकार कर दिया है और महंगाई के सवाल पे हारे हैं।
हम्म। और गुजरात हिंदू स्टेट वहाँ भी है, दस फ़ीसदी मुस्लिम है वहाँ, bjp को देखिए रिकॉर्ड तोड़ दिए सारे।
हाँ हाँ, वो रिकॉर्ड तोड़ दिए, उसका कारण आप जानते हैं।
नहीं, हम नहीं जानते, हम तो जनता ने जीता है।
नहीं, उसका उसका first past the post system में क्या होता है, bjp अगर अपना वोट सिक्योर करेगी और एंटी bjp वोट में डिवीजन होगा तो सीट का फर्क हो जाएगा सर, परसेंटेज के हिसाब से जो है सीट नहीं होता है।
अब मैं उसमें थोड़ा सा, चूंकि बात निकल गई है, तो जो वोट शेयर bjp का है पिछले चुनाव में गुजरात में, उससे bjp का तीन फ़ीसदी बढ़ गया, 49 से 52 हो गया।
सी ये आप यही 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 एनालिसिस अगर आप बंगाल चुनाव को कर लीजिए, बंगाल चुनाव में क्या हुआ, बंगाल चुनाव में जो है जितना वोट परसेंट बढ़ा है उसके मुकाबले में कई गुना सीट बढ़ गया।
कांग्रेस का जितना कमा वो बारह फ़ीसदी आप में चला गया। हाँ।
ये तो हमारे इलेक्टोरल सिस्टम में भी एक, एक, एक ये सिस्टम जो हमारा है first past the post system, उसमें ये ऐसे परिणाम तो आते हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है ना सर कि अगर हम बाप के ही वोट परसेंट को मान लें कि 35% लोग 40% लोग bjp को वोट दे रहे हैं, आपकी ही बात को मान लिया, 60% लोग तो नहीं दे रहे हैं ना bjp को वोट, तो हम ये क्यों मान लें कि देश में जो है bjp के खिलाफ जो है और प्रेम के लिए जो है, नफरत के खिलाफ मोहब्बत के लिए, और इस देश में जो सांप्रदायिकता की राजनीति है उसके बरक्स रोजी रोटी कपड़ा मकान की राजनीति का स्पेस नहीं है।
नहीं, सही आपने कहा वोट परसेंट परसेंटेज की बात, पैंतीस सैंतीस सैंतीस परसेंट मिला लोकसभा में, लेकिन एक तरफ़ सैंतीस परसेंट इंटैक्ट एकजुट, दूसरी तरफ़ बटा हुआ जो तिरसठ परसेंट जिसमें कई हिस्सेदार और भागीदार हैं, तो वो फैक्टर है।
हाँ
लेकिन हम विपक्ष पे आगे आएँगे। एक दो सवाल काउंटर और है, मुझे पता है कि आप डक करके उसके बाद Bharat Jodo Yatra को किसी चुनावी नतीजे और हार जीत से दूर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जिन तीन राज्यों का जिक्र किया जिधर से होकर आप आए, कर्नाटक जहां चुनाव है अगले साल, पहला चुनाव अप्रैल में, मई में, मई में बल्कि, उसके बाद आखिर में साल के अंत में राजस्थान और एमपी, इन तीन राज्य में जो चुनाव होने हैं तो वोट को जोड़ते आए हैं या सड़क पर लोगों को ही खाली जोड़ते आए हैं?
देखिए सर, एक बात बताते हैं, हम अगर क्रेडिट नहीं ले रहे हैं ना हार का, तो जीत का भी नहीं ले रहे हैं।
हम्म हम्म।
बिल्कुल सीधी ईमानदारी है। अगर हम ऐसा कर रहे होते ना कि जीत का क्रेडिट ले लेते और हार का नहीं लेते, तब आप कह सकते थे कि हम सवाल को डक कर रहे हैं। मैं बस आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, हमारी
नहीं, जीत का तो हिमाचल का इसलिए नहीं ले सकते कि वहां गए नहीं।
नहीं जहाँ यात्रा गई मैं वहाँ हम थोड़ा थोड़ा अगर डिटेल में जाएंगे ना, यात्रा जहाँ से गुजरी है ना, ऐसा नहीं है कि वहाँ चुनाव जीते नहीं है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
अभी आप नागपुर रीजन का जो है लोकल इलेक्शन देख लीजिए, बुल्ढाना का चुनाव देख लीजिए, बुल्ढाना के चुनाव में क्लीन स्वीप किया है। हम ये बात बोलते क्यों नहीं आपको बता रहे हैं, जब हम हार को नहीं जोड़ रहे हैं ना यात्रा से, तो जीत को भी नहीं जोड़ रहे हैं सर।
हम्म।
इस बात को हमको समझना चाहिए, क्योंकि हमारे दिमाग में यह बात बिल्कुल स्पष्ट है कि हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, चुनाव लड़ते हैं, चुनाव लड़ेंगे, ये एक हमारा मुख्य काम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बतौर पॉलिटिकल पार्टी इस देश का सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, संवैधानिक सवालों को उठाना भी हमारा काम है और उस काम को हम Bharat Jodo Yatra में जो है कर रहे हैं, उसमें उठा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वोट जोड़ने का जहां तक सवाल है, मैं उस पर कई बार इसका जवाब दे चुका हूं कि लोग ही वोटर हैं, उनका अगर आप जो है ना उम्मीद जोड़ पाएंगे ना तो वोट भी जोड़ेंगे, ये अलग-अलग चीज नहीं है।
हम्म। हाँ ठीक है, अब आप ही से काउंटर निकलता है। आपने कहा उम्मीद जोड़ेंगे तो वोट भी जोड़ेंगे, हाँ। उम्मीद आप जोड़ पा रहे हैं?
बिल्कुल नहीं। अगर हम जोड़ पा रहे हैं सर, तो आप मुझे बताइए, दिल्ली में तो हमको बहुत राजनीतिक इलेक्टोरल सफलता नहीं मिली।
हम्म। हम्म।
आपने देखा एमसीडी का चुनाव हुआ तो हम बहुत सीट तो नहीं जीते।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं मुख्य रूप से जो है आम आदमी पार्टी और bjp जो है वो उनको वोट्स मिले हैं, हमको कम वोट मिले हैं, फिर भी लोग सड़कों पे उतरे ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो सड़कों पे जब उतरे हैं तो, और ऐसा होता है कि आप देखिए विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी जो है फर्स्ट की, सेकंड bjp की, लोकसभा चुनाव में bjp फर्स्ट की और सेकंड कांग्रेस की।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा होता है, इलेक्टोरल परिणाम और उसके आंकड़े और डेटा के आधार पे अपनी सारी राजनीतिक लड़ाइयों को जो है ना बंद नहीं कर देना चाहिए।
नहीं, सहमत हैं आपसे।
और राजनीतिक अगर आप कहते हैं कि चुनाव ही सब कुछ है, तो मैं तो चुनाव हार गया था सर, तो मैं क्यों लड़ रहा हूँ?
नहीं, मैं नहीं कहता हूं चुनाव ही सब कुछ है।
हाँ,
चुनाव बहुत सारे लोग दिग्गज भी चुनाव हारे इस देश में, फिर लोहिया हार गए नेहरू के सामने। चुनाव हारना नहीं है, जिस भाई वाजपेयी का जिक्र बार बार होता है, चुनाव हारे, कौन नहीं हारा भाई? यही bjp दो सीट वाली पार्टी थी चौरासी में। मैं सिर्फ ये कन्हैया कह रहा था, फिर आप ही के जवाब से मैं लेता हूं। आपने कहा उम्मीद जोड़ेंगे तो वोट भी जुड़ेगा, उम्मीद जोड़ेंगे, जोड़ रहे हैं आप कह रहे हैं, तो फिर वोट फिर फिर कहना चाहिए कि हाँ हम निकले, वोट भी हमारे Bharat Jodo Yatra का असर होगा। और कैसे करें?
नहीं नहीं, जो अभी हुआ नहीं है उसको कैसे बोलें? तो यात्रा खत्म भी नहीं हुई है सर, यात्रा अभी दिल्ली पहुंची है, यात्रा को कश्मीर पहुंचना है, उसके बाद और यात्राएं होनी है।
चलिए चलिए, हम्म, होनी है तो
जैसे नेक्स्ट यात्रा जो है ऑलरेडी शुरू हो गया है, हाथ जोड़ो यात्रा जो है। तो जो चीज़ हम मतलब हम खेल रहे हैं, हम रन बना रहे हैं, हमारी उम्मीद है कि जो हम मैच जीतेंगे, लेकिन मैच जब जीत जाएंगे तभी ट्रॉफी मिलेगा कि पहले ट्रॉफी लेके भाग जाए।
सही बात है। तो नहीं नहीं, सही बात। अब आपने अब आपने कहा कि दिल्ली पहुंचे, आगे जाना है। अब जहां हम हैं ये दिल्ली यूपी का बॉर्डर है, जहां हम बात कर रहे हैं ये दिल्ली यूपी का बॉर्डर है, यहीं से यूपी शुरू होता है। अब तीन तारीख की जो शुरुआत है Bharat Jodo Yatra की, वो यूपी में शुरुआत है। तीन चार पांच बागपत, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो एक तो इतना बड़ा सूबा यूपी जहां अस्सी सीटें आती है, लोग पुराना जुमला है कि यूपी से होकर दिल्ली की सत्ता का रास्ता जाता है, वहां सिर्फ तीन दिन कोई वजह
नहीं, इस पे तो मैंने कई बार जवाब दिया है कि ये हमारे देश की खूबसूरती है कि एक देश में कई देश हैं।
हम्म। हम्म।
कहने का मतलब आप इस देश में बीच का भी आनंद उठा सकते हैं, पहाड़ पे भी जा सकते हैं, विस्तृत मैदान भी है, पठार है, जंगल है, बहुत डाइवर्सिटी है इसकी।
हम्म।
तो इस देश में आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट आप कहीं से भी चलना शुरू करें, एक बड़ा इलाका आपसे छूट जाएगा। तो हम दक्षिण से उत्तर जा रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से उत्तर प्रदेश का बड़ा इलाका हमसे छूटेगा। जब हम पश्चिम से पूरब या पूरब से पश्चिम जाएंगे तब एक बड़ा इलाका हम उत्तर प्रदेश का कवर कर पाएंगे।
हम्म।
इसका कारण ज्योग्राफिकल है, इसका कोई पॉलिटिकल रीजन नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब वो यात्रा कब करेंगे, वो यात्रा होगी कि नहीं होगी, ये बाद की बात है, ठीक है।
हम्म।
लेकिन इसका भौगोलिक कारण है, इसका कोई राजनीतिक कारण नहीं है। क्यों? क्योंकि हम कई गैर bjp जो है गैर कांग्रेस राज्य में गए हैं। जब आप ही ने कहा ना कि तो bjp इतने राज्यों में सरकार बनाई हुई है तो कहीं भी जाएंगे तो bjp का ही राज्य होगा।
हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में गए, कर्नाटक में गए, ठीक है।
हम्म।
तो इसका कोई राजनीतिक कारण नहीं है सर।
हम्म। तो राजनीतिक कारण नहीं है। यूपी सबसे अहम है 2024 के चुनाव की बात करें तो भी, और यूपी में सबसे अधिक सीटें हैं, लोकसभा भी विधानसभा भी 403 सीटें। और यूपी वो राज्य है जहां कांग्रेस सबसे बुरे हाल में है। बुरे हाल इसलिए बोल रहा हूं कि बुरे हाल मतलब 2.3 परसेंट वोट कांग्रेस को विधानसभा चुनाव में अभी मिला और शायद दो सीट। इतना बुरा 403 सीटों वाले स्टेट में होना, एक सीट सिर्फ सोनिया गांधी जीत पाई लोकसभा में, अमेठी से Rahul Gandhi हार गए और केरल से जीत कर आए। तो उस यूपी में कांग्रेस अगर तीन दिन जाकर निकल गई तो इसका मतलब यूपी को लेकर कांग्रेस क्या गंभीर नहीं है, या मान रही है कि यूपी हमारे प्लेट से बाहर की चीज है, बाकी जगह देखो?
कोई गंभीरता का चूर्ण हो तो सर बताइएगा हमको भी, कैसे माना जाता है कि गंभीर हैं ये, क्या इसका तरीका, पैमाना क्या है?
माना जाता है कि आप 25 दिन यूपी में घूमते, पचहत्तर जिले हैं, 25-30 दिन यूपी में घूमते,
अच्छा, हाँ, तो आप ये कैसे मान रहे हैं कि नहीं घूमेंगे?
अलग से घूमेंगे,
वही हम कह रहे हैं कि कैसे इस निष्कर्ष को निकाला जा रहा है कि नहीं घूमेंगे। उत्तर प्रदेश में कोई भी घटना घटती हो, आप देखिए बड़ी मुखरता से कांग्रेस पार्टी सड़क पे जाके उतरती है।
हाँ।
भले आपने कहा कि वहाँ हालत खराब है, अच्छा हालत आज तो नहीं खराब हो गई है, हालत हालत जो है वो तो राजीव जी के समय में सही खराब होना शुरू हो गया था कि जहाँ कहीं भी रीजनल रीजनल पार्टी आई और आप उस रीजनल पार्टी के पहले रीजनल पार्टी आपके खिलाफ आई, फिर बाद में जो है देश की राजनीतिक परिस्थितियों के चलते आप उस रीजनल पार्टी के साथ गए।
हम्म। हम्म। हाँ, 89 के बाद से तो बाहर ही है। हम्म। हम्म।
तो ये तो कमोबेश सब जगह हुआ, ये कोई स्पेसिफिक उत्तर प्रदेश का सवाल नहीं है।
हम्म।
और लार्जर देन लाइफ कुछ भी नहीं है सर, सब इम्पोर्टेंट, उत्तर प्रदेश इंपॉर्टेंट है, सब इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि कोई लेस इंपॉर्टेंट है और कोई जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
और उत्तर प्रदेश इतना इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझ में आ रहा है, हमको समझ में आ रहा है, तो हमको क्यों लगता है कि जो है कांग्रेस को नहीं समझ में आ रहा होगा?
सही बात, सही बात है।
ये क्यों लगता है?
लेकिन
और गंभीर नहीं होती सर।
हाँ।
अभी विधानसभा चुनाव चुनाव में जो है सारे सीटों पे जो है चुनाव नहीं लड़ी कांग्रेस पार्टी।
हाँ।
कांग्रेस ने जो है अपने रिसोर्स नहीं लगाए, कांग्रेस ने जो है अपने नेताओं को वहाँ ड्यूटी पे नहीं लगाई, प्रियंका गांधी जो है खुद वहाँ पे जाए।
हाँ। लगाई, लेकिन कई बार क्या होता है कि बार बार शिकस्त का ग्राफ नीचे की तरफ जाता है तो हताश भी होती होगी पार्टी।
तो ध्रुवीकरण
पिछली बार अखिलेश के साथ लड़े, सात सीट पर सिमट गए।
तो ध्रुवीकरण की राजनीति है ना सर, ये हमको समझना पड़ेगा ना। आज देश में शुरू से जो हम लोग बातचीत कर रहे हैं तो हर सवाल में बात तो वही निकल के आती है कि देश में ध्रुवीकरण की राजनीति है, दो तरह के वोट बन गए हैं, एक सरकार को रखने वाला वोट है, एक सरकार को बदलने वाला वोट है।
ध्रुवीकरण की राजनीति है। हम्म। हम्म।
तो नैरेटिव जो बनता है, ठीक है ना, उस नैरेटिव में तो मुझे तो नहीं लग रहा है कि कोई ये नैरेटिव बनाता हुआ मुझे दिखे कि नहीं कांग्रेस लड़ेगी।
हम्म।
अभी कांग्रेस लड़ रही है तब भी ये मानने को तैयार नहीं है कि कांग्रेस लड़ेगी, जबकि आपके आंकड़े को ही मान लें, किसके पास पचास एमपी है कांग्रेस के अलावे, किसके पास साढ़े छह सौ एमएलए है कांग्रेस के अलावे, किसके पास जो एक राज्य से ज्यादा में सरकार है।
कौन पार्टी है 135 साल पुरानी? कौन पार्टी है जिसने 60 साल देश पर राज किए?
तो ये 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 अफसोस की बात है कि ये गर्व की बात है।
नहीं नहीं, अफसोस की बात नहीं है। तो वहां से आप देखते हो ना, जैसे आपने कहा ना आप टॉपर रहे हो, तो टॉप से देखते हो कि टॉप से बॉटम की तरफ आए।
हाँ, तो जब तो क्या उन्नीस सौ सैंतालीस और जो से पहले कांग्रेस पार्टी बनी हुई है, तो जब चुनाव नहीं था तभी कांग्रेस लड़ती थी ना। देश के लोगों के लिए लड़ना इंपॉर्टेंट है, और देश के लोगों के लिए जब लड़े, देश को आज़ादी मिली, तभी तो जो है ये ये जो है ग्राफ कांग्रेस पार्टी को मिला। तो आज जब हम वही कर रहे हैं कि जो आज़ादी कांग्रेस पार्टी दिलाई उसको बचाने के लिए रोड पे लड़ रहे हैं, तो इधर उधर का सवाल क्यों है सर?
नहीं, हम इधर उधर का सवाल नहीं कर रहे, हम तो सही बात समझ गए, बिल्कुल बिल्कुल, चूंकि चूंकि लोगों के मन में यही सवाल है ना।
नहीं, हम बता रहे हैं, हम इन जनरल जो चर्चा है, आप भी इन जनरल ही सवाल पूछ रहे हैं जो लोग पूछते हैं मन में है, तो हम कह रहे हैं कि जब इस हालत में भी सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस ही है, दुर्दशा आप कह रहे हैं स्वीकार लिया, लेकिन अभी भी यही एक विकल्प है, इसको मानने में क्या दिक्कत है सर?
नहीं, आप मानिए, जनता को मानना जरूरी है।
जनता जनता जो जनता मानने के लिए तैयार होती है, ये बात जान लीजिए। और ये बात अगर नहीं होता तो जो आपने सवाल पूछा ना एक बार कि डिस्कम्फर्ट, डिस्कम्फर्ट होगा कि कांग्रेस पार्टी अपने बेस के साथ साथ कई लगभग 300 सीट ऐसा है अभी भी जहां bjp के सामने कांग्रेस है, उसके बियॉन्ड अगर कांग्रेस पार्टी की कोई एक्टिविटी होती है तो चाहे वो कांग्रेस के एलआई जी क्यों ना हो, ये डिस्कम्फर्ट होना नेचुरल है, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म। आपने एक जवाब में कहा कन्हैया कि ध्रुवीकरण राजनीति को प्रभावित करता है, अभी पह, पहले जवाब में कहा। अब यूपी ध्रुवीकरण का एक सेंटर है, पिछली बार सारे भाषण देख लीजिए, गर्मी उतार देंगे से लेकर और उसके पहले शमशान कब्रिस्तान सब यूपी में हो चुका। लेकिन उस ध्रुवीकरण का नतीजा ये हुआ कि 2017 में भी और अभी भी 22 में भी bjp वहाँ जीती। लोकसभा चुनाव में तो जबरदस्त कामयाबी, पहले तिहत्तर, इस बार भी 60 से ऊपर है। अब सवाल उठता है उस स्टेट में, और ध्रुवीकरण की आप बात कर रहे हैं, और ऐसे भी देश में आप नफरत और डर की बात, उसका तोड़ क्या है? भारत जोड़ना एक बात है, लेकिन उस नफरत जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, जो खुद Rahul Gandhi कहते हैं कि मैं मोहब्बत की दुकान लगा रहा हूं, वो नफरत का बाजार है उनका, तो तोड़ क्या है?
देखिए, एक तो ये जब हम बोलते हैं ना पॉलिटिक्स ऑफ पोलराइजेशन, ईमानदारी से इसके कुछ पॉइंट जो है इस देश की के राजनीतिज्ञों को, पॉलिटिशियंस को, पत्रकार को और एकेडमिशियन को स्वीकार करना पड़ेगा।
हम्म।
bjp बाद में आकर के इस पोलराइजेशन का इस्तेमाल करने लगी है। ये पोलराइजेशन खास करके हिंदी पट्टी की जो आप बात कर रहे हैं, वो शुरू हुआ था जाति के नाम पे। ये स्वीकार करना बहुत ज़रूरी है कि जो पचासी पंद्रह की बात हुई, bjp बहुत चालाकी से उसको जो है अस्सी बीस कर गई, ये हमको समझना पड़ेगा। ये इस देश का ना ओरिजिनल कलर नहीं है। नफरत जो है इस देश का ओरिजिनल टेस्ट और कलर नहीं है। ये हमको हिस्टोरिकली समझना पड़ेगा कि अकबर भी जब यहाँ आया ना और शादी की और जो है झूला झुलाना शुरू किया कृष्ण जी को, तो उसको भी जो है शहंशाह की तरह जो है देश स्वीकार कर लिया। और जो लोग ऐसा नहीं किए, चाहे वो कितना भी तलवार का दम लगाए हों, लोग उसके सामने नतमस्तक नहीं हुए। ये हमारी हिस्ट्री रही है। तो प्यार और मोहब्बत ही जो है ना इस देश के लोगों का दिल जीतता है, ये हमारा इतिहास है। और ऐसा नहीं है कि जो है लोगों का जो है मुकाबला नहीं किया है हमने इतिहास में, पहले भी है बड़े-बड़े जो है ना जो ताकतवर होती थी, जिनकी सैन्य शक्ति थी, उसका मुकाबला किया है। और हमको कहीं जाकर के हमला करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमारे पास सब कुछ है, धन धान्य से परिपूर्ण है, इतना बड़ा मैदान है, समंदर है, पहाड़ है, सब कुछ, रेगिस्तान भी है, तो हम क्यों जाएंगे दूसरे देश पे हमला करने के लिए। इस देश के वातावरण और भाव को आप समझेंगे ना, तो जो डर है, उस डर को अगर हम ख़त्म करने में कामयाब हों, उसके लिए ज़रूरी है कि हम खुद को पहचानें, हम खुद को जानें, अपने इतिहास को समझें कि हम कहाँ से चल करके यहाँ तक आए हैं। मतलब चांद पे जा रहे हैं, आईआईएम बन रहा है, एम्स बन रहा है, बहुत मुश्किल परिस्थितियों से निकल करके देश आज यहाँ खड़ा हुआ है। यहाँ से हमको आगे जाना है। ये जो सकारात्मक सवाल है, इस पे हमको बार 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 लोगों के बीच में जा करके संवाद करना, उनको ऑर्गेनाइज करना, एक ऐसा संगठन जिसको सब लोग ये महसूस कर सकें कि ये हमारा है, इससे हमारा जुड़ाव है, और ये नफरत की राजनीति करने से अलग है, ये लोगों को जोड़ने वाली है। ये हमको करना पड़ेगा और इसमें वक्त लगेगा सर, मैं इससे इनकार नहीं कर रहा हूँ कि तुरंत हो जाएगा, इसमें वक्त लगेगा, लेकिन ये करना पड़ेगा कि इस देश को अगर हम गोडसेवादी नफरत से बचाना चाहते हैं तो गांधीवादी विचारों की आवश्यकता है और गांधीवादी तरीकों से हमको डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जो संविधान है, उसके जो लक्ष्य हैं, उसकी तरफ हमको धीरे धीरे बढ़ना पड़ेगा।
लेकिन जब आप डर और नफरत का जिक्र आप भी बार बार करते हो, Rahul Gandhi भी करते हैं, लेकिन 300 से ज्यादा सीटें Modi को खाली डर से डर के थोड़े दिया। वो Modi के प्रति, उनके विचार के प्रति, उनकी जो भी उनके वादे हैं या जो भी वो करते हैं।
इसका स्टेज है सर, ऐसा नहीं था।
हाँ।
2014 में ये सकारात्मक बात बोल करके आए थे, ये डरा नहीं रहे थे। 2019 में इन्होंने डराया है। उसके बाद जो है देश में जो एक पोलराइजेशन हुआ उसको सब लोगों ने होते हुए देखा है और उसके बाद देखिए कि कोई फॉलोअप नहीं है। अगर ईमानदारी से उस चीज़ को उठाया जाता पुलवामा की घटना का ही, तो आज इस देश को पता होना चाहिए ना कि भाई वो जो शहादत हुई आज उनके परिवारों के साथ क्या हो रहा है, वो जो शहादत हुई उसके, उसको, उसकी जो वजह है, उसकी असली वजह का क्या है। जो लोग पकड़े गए, एक वो डीएसपी पकड़ा गया था ना, वो कहाँ है, पकड़ा गया था।
हम्म, हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं आप इनकार नहीं कर सकते हैं कि देश को डराना, ठीक है, देश को डराना और फिर जो है लोगों को जो है पोलराइज करना, ध्रुवीकरण करना, उससे जो है फिर वोट लेना, और इस पूरे प्रक्रिया में जो भारी धन की ज़रूरत होती है, जो पैसे का, रिसोर्स का ज़रूरत होता है, उसको अपने दोस्त से इस हाथ लेते हैं, वोट ले करके जो है, और फिर जो है उस हाथ उनको जो है देश की संपत्ति हैंड ओवर कर देते हैं। यही साइकिल चल रहा है सर। अब आप ये देखिए कि एक
भाई इनके राज में अडानी बना, कांग्रेस के राज में अंबानी बने, वहां भी तो धीरू भाई अंबानी बने।
नहीं नहीं अड, अड, अडानी अंबानी बने, क्यों नहीं बने?
हाँ, हाँ, हाँ,
टाटा बने, बिरला बने, अंबानी बने, अडानी। देश को पूंजीपतियों की जरूरत है। हम पूंजीपतियों के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं सर, हम पॉलिसी की बात कर रहे हैं, हम प्रोसेस की बात कर रहे हैं कि वो, वो मार्केट में जाएं, अपना जो है धंधा करें, बिजनेस करें, पैसा कमाएं, वो एक बात है।
हाँ, हाँ,
आप जो है ये जो राजनीति को ही धंधा बना दिया है ना, एक जो मॉडल बनाया है कि उनसे चंदा लेना है, सारे जो है सिस्टम को जो है परचेज करना है, फिर जो है लोगों को डरा करके, नफरत में फंसा करके उनसे वोट लेना है और फिर जो है उनको देश की संपत्ति हैंडओवर कर देना है।
हम्म,
ये खतरनाक है सर, ये डेंजरस है।
हम्म,
और इसको हम कहते हैं प्राइवेटाइजेशन ऑफ प्रॉफिट और सोशलाइजेशन ऑफ लॉस, कि प्रॉफिट होगा कंपनी का और जो लॉस होगा वो समाज का, बेल आउट पैकेज कर देंगे।
हम्म,
अभी आपने देखा ना कि लाखों करोड़ रुपया जो है कर्जा माफ कर दिए हैं अपने दोस्तों का, और किसान के ऊपर ट्रैक्टर चढ़ा दे रहे हैं अगर वो दो लाख चार लाख रुपया वापस नहीं कर पा रहा है तो।
हम्म, हम्म, हम्म।
लाखों करोड़ों लोग लेकर करके जो है पैसा भाग जा रहे हैं देश का, और यहाँ जो है लोगों का घर कुर्क कर दे रहे हैं अगर ईएमआई नहीं दे पा रहा है तो। लॉकडाउन हो गया, नौकरी चली गई, ईएमआई नहीं भर रहा है तो उसका घर लॉक कर दे रहे हैं। तो ये जो कहना है ना कि अमीर को खूब अमीर बना रहे हैं और गरीब के एकदम गर्दन दबाए जा रहे हैं, ये गलत है।
आप अमीर जो है वो पैसा कमाए, अब वो जो है जनता सरकार को जो है टैक्स दे, जैसे आम लोग भी देते हैं, और उस टैक्स के पैसे को जो है वेलफेयर वेलफेयरिज्म पे खर्च किया जाए। ये उल्टा हो गया है कि आप जो है पहले अपने दोस्तों से चंदा ले लेते हैं, चंदा से हेलीकॉप्टर, मीडिया, टीवी चैनल और जो है एमपी एमएलए उसको परचेज कर लेते हैं, हिंदू मुसलमान करके वोट ले लेते हैं, वापस जो है रेलवे जो है अपने दोस्त को दे देते हैं। ये मॉडल है। मॉडल ये होना चाहिए।
अच्छा चलो, ये सारे मॉडल आपने, ये दो तीन बार अपने ढंग से आपने बताया, ये सारी बात आपकी जनता तक जा रही होगी, जो कि आप लगातार बात कर रहे हो, Rahul Gandhi भी बोल रहे हैं और आप सबसे पॉपुलर चेहरा हो Bharat Jodo Yatra, मुझे लगता है सबसे अधिक प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने किया हर राज्य में जब भी इंटर किया, तो ये आप कर रहे हैं?
नहीं, सब लोग सब लोग कर रहे हैं सर।
नहीं नहीं, सबसे ज्यादा आप कर रहे हैं।
हाँ।
बीच में Bharat Jodo Yatra पर आते हुए और बाकी सवाल विपक्ष के, क्योंकि सब कांग्रेस के नेताओं के बयान हैं, जैसे जयराम रमेश का एक बयान मैं देख रहा था, उन्होंने कहा कि कन्हैया कुमार Rahul Gandhi के बाद या कांग्रेस में दूसरे सबसे लोकप्रिय नेता है, उत्तर से दक्षिण तक उनकी डिमांड है, तो सबसे अधिक मुझे लग
नहीं, कांग्रेस पार्टी में उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा Bharat Jodo Yatra में।
Bharat Jodo Yatra एक ही बात है, मतलब
ये सर क्या है, माने ये कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज नहीं है।
ना, लेकिन लेकिन एक मिनट कन्हैया, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि मैं ये समझना चाह रहा हूं कहीं कांग्रेस में भी तो हो रहा कि, कि नया कन्हैया कुमार आया है, पंद्रह महीने हुआ, जैसे कहते हैं जुम्मा जुम्मा आठ दिन, तो जुम्मा जुम्मा अभी आए हुए हुआ है और सबसे अधिक भाषण दे रहा है, सब जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, Rahul Gandhi के साथ दिख रहा है, कंटेनर में भी आसपास वहां बात करते हुए दिखता है, और उसके बाद लगातार कांग्रेस की पॉलिसी पर कन्हैया कुमार बोल रहा है, कोई सत्तर साल, कोई पैंसठ साल, कोई पचपन साल, कोई पचासी साल के वहां बैठे हुए हैं। तो ये कहीं कांग्रेस में भी तो कुछ खलबली हो रही होगी कहीं?
नहीं नहीं नहीं, ये चूंकि लोकतांत्रिक तरीके से ही डिसाइड होता है, सबका अलग अलग अपना काम है।
हाँ।
हम बोलें कि चूंकि हम अभी ना ऑलराउंडर की भूमिका में हैं सर, तो कीपर अगर इंजर्ड है तो कीपिंग भी कर देते हैं, कवर पे खड़ा होकर फील्डिंग भी, बॉलिंग बैटिंग भी कर देते हैं, इसमें है।
और चूंकि बोलते अच्छा है तो किसी चीज पे बोलना है तो आगे सब कर देते हैं आपको।
अब अच्छा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आम लोगों की सच्ची बात उनकी भाषा में, मतलब नहीं, आम लोगों की भाषा में, Modi जी की भाषा तो <laughs> जवाबी क्या है सर, हम बस वही प्रश्न उनसे पूछते हैं जो वो कभी सरकार से पूछा करते थे।
Modi जी की भाषा में, जवाबी भाषा में।
जब वो बतौर मुख्यमंत्री मनमोहन सिंह बतौर प्रधानमंत्री से जो सवाल पूछा करते थे ना, वही हम इस देश का आम नागरिक होने के नाते आज के प्रधानमंत्री से पूछ लेते हैं कि भाई जब डॉलर गिरता था, मतलब रुपया गिरता था डॉलर के मुकाबले, तो आप कहते थे कि मर्यादा गिरती है, तो हम पूछ लेते हैं कि आजकल गिर रही है कि जो है फेविकॉल लगा के चिपका दिया है, फेवि फेविक्विक लगा करके फिक्स कर दिया है, अब मर्यादा नहीं गिरती है। वो तमाम सवाल, अगर वो मान लीजिए ये कहें कि विदेश चले गए तो पूछ लेते हैं कि आप भी तो गए थे बिरयानी खाने, कुछ बस प्रश्न पूछ लेते हैं जो आम लोगों के मन में आता है, जो आम लोगों की बात है वो आम भाषा में पूछ लेते हैं। और सवाल पूछने से डर नहीं लगता है सर, ज़्यादा से ज़्यादा ये
तो ये भाषण देने का प्रैक्टिस कन्हैया आपका स्कूल के दिनों से ही हुआ, बीहट बेगूसराय से ही?
नहीं नहीं नहीं, प्रैक्टिस क्या करना है सर इसमें, ये तो वो बात हो गई कि बिहार के लोगों को जो है राजनीतिक चर्चा और राजनीतिक बात के लिए जो है क्या प्रैक्टिस करना है, वो तो वहाँ पे हर चौक चौराहे पे, हर चाय की दुकान पे, हर रिक्शा पे जो है लोग राजनीतिक बात करते हैं, राजनीतिक विमर्श करते रहते हैं। ये बिहार की खासियत है।
कांग्रेस ने पहचान लिया कि भाषण में कन्हैया कुमार Amit Shah और Modi को एकदम तार्किक ढंग से जवाब दे सकते हैं, इसलिए इनको एकदम फ्रंट पे लिए रखो, रखे रहो Bharat Jodo Yatra में हर जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है सर, कोई फ्रंट पे नहीं होते हैं वहाँ पे, और भी भारत भारत यात्री हैं। ये आप हिंदी पट्टी में ऐसा लगता होगा, लेकिन हमारा देश बहुत डाइवर्स है सर। अलग-अलग इलाके के जो है अपने अपने लोगों के प्रभाव हैं, अलग-अलग जो है लीडर हैं। जैसे मैं हर स्टेट में आपको बताऊं कि लो, लोग हैं, उनको लोग जानते हैं, लोग उनसे मिलने के लिए आते हैं, वैसे लीडर हैं। अब जैसे ओमेन चांडी जी का लड़का चलता है हमारे साथ, कई जो है पुराने मिनिस्टर, करंट मिनिस्टर के जो है बच्चे भी चल रहे हैं, कई तरह के जो है सोशल एक्टिविस्ट चलते हैं, मीडिया के भी जो है कुछ पुराने लोग हैं वो साथ में चल रहे हैं, तो जैसे सिविल सोसाइटी के लोग चलते हैं। तो ऐसा कोई ख़ास बात नहीं है। अब ये आप कह सकते हैं कि चूँकि सरकार आपको कहीं ना कहीं टारगेट करती है, हाँ, जैसे हम खुद से जो है ना ऐसा नहीं कर सकते हैं, वो सामने से जो है जब वो चूंकि अब आप ये देखिए कि
आता है उसका जवाब देते हैं। अब उसी पर आते हैं, क्योंकि Bharat Jodo Yatra में दो ही लोगों पर bjp भी हमला करती है, Rahul Gandhi वो तो हमेशा ही करेगी चूंकि मुख्य विपक्षी नेता है, और दूसरे कन्हैया कुमार। वो हमला क्या आगे बताता हूं, लेकिन जैसे एक तस्वीर मैंने आपका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा तो उसमें एक स्क्रीनशॉट मैंने यूट्यूब से निकाल के रखा, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि आप कितने इंपॉर्टेंट अचानक इस Bharat Jodo Yatra में 108 दिनों में हुए। एक तरफ आपके बैठे भूपेंद्र हुड्डा, जो 10 साल हरियाणा के लगातार चीफ मिनिस्टर रहे और वैसे जी ट्वेंटी थ्री में भी थे। दूसरी तरफ जयराम रमेश, केंद्रीय मंत्री, Rahul Gandhi के बहुत खास, Bharat Jodo Yatra का पूरा मीडिया कोऑर्डिनेशन प्रबंधन। अब बीच में कन्हैया कुमार, और ये मैंने भाषण सुना प्रेस कॉन्फ्रेंस 45 मिनट का, 25 मिनट तो आप लगातार बोले, 25 मिनट आप जवाब दिए, दर्शक दीर्घा में दोनों दो तरफ स्टालवार्ड कांग्रेस के बैठे। तो ये जगह तो कन्हैया कुमार बड़ी जल्दी कांग्रेस में मिल गई आपको।
नहीं, कांग्रेस ये जगह देती है सर। अब आप ये देखिए कि हमारे साथ अलग-अलग आंदोलनों से और भी यूथ लीडर थे, कांग्रेस पार्टी ने सबको जगह दिया, बहुत इंपॉर्टेंट जगह दिया। आप बाहर से आते ही जो है उनको मेन पोस्ट दिया, वर्किंग प्रेसिडेंट बनाना, ठीक है, ये बड़ी चीज़ होती है।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी जगह देने में जो है ना कभी भी दरवाज़ा नहीं बंद की है। अगर ये कांग्रेस पार्टी का कल्चर होता ना तो बहुत सारे इस तरह के पॉलिटिकल लीडर इमर्ज नहीं करते।
हम्म।
जैसे आप अगर किसी व्यक्ति को आज गिना रहे हैं तो उनका भी कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है।
हम्म।
जैसे दो स्टालवर्ट का आप नाम ले रहे हैं तो जयराम जी के बारे में मुझे खुद ही नहीं पता था कि वो आईआईटी बॉम्बे के प्रोडक्ट हैं भाई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आईआईटीएन होना, आईआईटी में जाना, तो उस तरह के पॉलिटिकल बैकग्राउंड के होने के बाद कांग्रेस पार्टी ने उनको इंपॉर्टेंट स्पेस दिया। ये कांग्रेस का
दिग्विजय सिंह का भी कहते हैं आप पर खास, आपको, आपके प्रति खास लाड़ प्यार है और आपको काफी आगे बढ़ाने में दिग्विजय सिंह भी लगे रहते हैं। Bharat Jodo Yatra के चूंकि मुख्य प्रबंधकों में से वो भी एक है।
एक्चुअली क्या है ना सर, मेरा किसी के साथ कोई जो है पॉलिटिकल मतभेद नहीं है और कोई उस तरह का जो है पावर का बैटल भी नहीं है, ठीक है।
हाँ।
और
और आप जुबानी मिसाइल अच्छी चलाते हैं तो इनको आगे रख देते हैं रॉकेट लॉन्चर की तरह, बस लॉन्च करते रहो।
बुजुर्ग बुजुर्गों का स्नेह जो है मिलना, ये बड़ी सौभाग्य की बात, ये अच्छी बात है। लेकिन मैं एक बात यहाँ कहना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि हम ही सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। मैं चूँकि वो कवर नहीं हो रहा हो हिंदी पट्टी में, तो मैं आपको बताऊँ, हर राज्य में जो उस राज्य के भारत यात्री हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं।
हम्म।
चाहे बहुत जो है वो मशहूर नहीं हो मीडिया में, लेकिन अपने इलाके में वो काम करते हैं ज़मीन पे, तो उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस कराते हैं। फ्रंटल के जो है लीडर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, फिर उस स्टेट के जो मीडिया कोऑर्डिनेटर्स होते हैं वो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ही कर रहे हैं। अब ये है कि चूँकि पहले से लोग सुनते रहे हैं, देखते रहे हैं, और bjp जो है इतना ज़्यादा हमलावर रहती है, अगर वो टारगेट बनाएगी तो स्वाभाविक रूप से जो है लोगों के अंदर एक क्यूरियोसिटी पैदा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म, जैसे, जैसे चूंकि bjp सबसे अधिक आपके लिए बोलती है, तो जैसे पांच छह बयान है मेरे पास जो आपको लेकर, अ, बयान दिया गया है bjp नेताओं की तरफ से। जैसे नरोत्तम, अ, मिश्रा जो, अ, मध्य प्रदेश के गृह मंत्री हैं, उनका बयान है कि कन्हैया कुमार की ब्रांडिंग के लिए Bharat Jodo Yatra निकाली गई, कन्हैया कुमार तो टुकड़े टुकड़े गैंग के सरगना है। ऐसे सात आठ लोगों के bjp नेता, आपकी मोहब्बत खास है bjp नेताओं की आपसे।
देखिए, नरोत्तम मिश्रा का तो मैं, नरोत्तम मिश्रा को तो मैं सीरियसली भी नहीं लेता हूँ सर, उसको क्या सीरियसली लेना है।
हम्म, हम्म,
सबसे हैरत की बात यह है कि जो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं वो तो ऐसे ही है, नरोत्तम मिश्रा को जाने दीजिए, यस मैं भी उसी पे आना चाहूँगा मैं वो,
हम्म, हम्म। रविशंकर प्रसाद ने कहा, हम्म, उन्होंने कहा Bharat Jodo यात्रा के दौरान अलग-अलग जगहों पर टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग उनके साथ चल रहे हैं।
जबकि वो लॉयर हैं, वो देश के, के लॉयर हैं, देश का कानून पढ़े हैं, सरकार में जो है मंत्री रहे हैं, सरकार अपने आरटीआई में, यही Amit Shah का डिपार्टमेंट, ये जवाब दिया है कि ऐसा कोई गैंग एग्जिस्ट नहीं करता है, आरटीआई का जवाब दिया है, तब जो है ये गैर कानूनी भाषा बोल रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म,
तो उनको चूंकि मंत्री छीन लिया है ना, तो पैरवी लगा रहे थे।
हम्म, हम्म,
मैं, मैं समझता हूँ राजनीति में क्या होता है ना सर, इनसिक्योरिटी बहुत जल्दी घर कर जाती है, और मंत्री रहेंगे, बंगला रहेगा, गार्ड रहेगा, बुढ़ापा भी है, सर्दी भी है, समझ रहे हैं, तो वो एक्चुअली हमको नहीं कुछ कह रहे थे।
हम्म, हम्म।
अब मुझे कह करके अगर उनका भला हो जाए सर, वो भी बिहारी हैं, हम भी बिहारी हैं, Modi जी अगर खुश होकर के कुछ दे देंगे तो हम खुश ही हो जाएंगे।
जेपी, जेपी नड्डा ने भी कहा कांग्रेस से ज-, देश को तोड़ सकती है, जोड़ नहीं सकती। सबका निशाना आपकी वजह से है कि ये जो है टुकड़े टुकड़े वाला जो है Rahul Gandhi के साथ चल रहा है।
तो मतलब ये पूरी सरकार, आप पता नहीं क्या क्या गिना रहे थे आप, पचपन परसेंट वोट गुजरात में, इतनी ह्यूज विक्ट्री, इतने राज्यों में सरकार, सब कुछ होने के बाद भी कुछ नहीं।
बहुत लोगों के नाम है मेरे पास।
मैं क्या, मेरी माँ आंगनबाड़ी में काम करती है, मेरा भाई जो है वो गाय पालता है, मैं जो एक साधारण आदमी हूँ। इस सब पूरी द, पूरा दल बल तो मुझे वो गोरख पांडे का ना लाइन याद आ रहा है कि तमाम कुछ है इनके पास, धन बल गोला बारूद, फिर भी जो है ये डर रहे हैं कि एक दिन लोग निहत्थे लोग इनसे डरना बंद कर देंगे। ये वही डर है सर कि डराते डराते खुद ही डरना शुरू कर दिए।
अब भारत जोड़ Bharat Jodo Yatra पर दो तीन सवाल। जैसे कंटेनर को लेकर कन्हैया कुमार बहुत बातें शुरू में आई कि बड़ा ऐशोगाह वाला, आराम वाला कंटेनर है, बहुत वहां मौज मस्ती कर रहे हैं, कुछ लोग bjp वाले लिखने लगे अयाशी कर रहे हैं कंटेनर में, और उसके बाद हर तरह की सुविधा है और मौज मस्ती। कंटेनर बड़ा कुछ खास है, मैं देख नहीं पाया, वीडियो देखा मैंने।
दो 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 बात कहूंगा सर मैं इसमें।
हाँ।
एक तो रामायण की एक चौपाई है, जाको रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखें तिन तैसी।
हम्म। हम्म।
वो अपने पॉलिटिकल कार्यक्रम में इसका मतलब लगता है कि मौज मस्ती ही करते हैं।
हम्म।
सुबह सुबह जो डंडा लेके जाते हैं ना, तो वो मौज मस्ती है, वो कोई पॉलिटिकल काम नहीं है, तो उनको ऐसा दिखता होगा।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा जो है ये कि प्रत्यक्षम किम प्रमाणम सर, आप आ जाइए, मैं आपको आमंत्रित करता हूँ, हमारा कंटेनर आकर के देख लीजिए।
हम्म।
मैं सांच को क्या आँच है?
आपके नाम से भी कंटेनर एलोकेटेड है।
नहीं, एक बेड है, <laughs> पूरा कंटेनर नहीं, एक बेड है, उसमें और भी तीन लोग हैं, तो आप भी आ जाइए देख लीजिए।
हाँ। हम्म।
उसमें क्या सफाई देना है सर, झूठ के लिए क्या सफाई देना है? वो वो झूठ बोल रहे हैं, उस पर हमको क्या सफाई देना है? सच आकर के आप स्वयं देख लीजिए।
तो आप जो पैदल चलते हो, जो हवाई चप्पल अभी दिख रहा है, यही पहन के चल रहे हो या जूता पहनते हो आप?
नहीं नहीं नहीं, मैं जूता पहनता हूँ सर, ठीक है।
हाँ।
मैं एक जो है वैज्ञानिक टेम्परामेंट में बिलीव करने वाला आदमी हूँ। मैं जो है जो स्थिति परिस्थिति है उसके हिसाब से चीज़ों को करते हैं। चप्पल पहन करके जो है शुरू में चले, पैर में इतने ज़्यादा छाले हो गए कि चलना असंभव सा हो गया। तो जूता उससे कोई बैर तो है नहीं, ऐसा तो है नहीं कि जो जो लोग जूता पहनते हैं हम उनसे नफरत करते हैं, ऐसा तो है नहीं। तो जो है जूता की ज़रूरत है तो जूता पहने।
और ऐसे ही शर्ट में Rahul Gandhi टी शर्ट में घूम रहे हैं, आप शर्ट में, दिल्ली में ठंड है, देखिए मैं तो मफलर स्वेटर सब है, गर्मी आ गई क्या आप लोगों में Bharat Jodo Yatra में?
sir ठंड लगेगी तो स्वेटर पहन लेंगे ना, ऐसा तो है नहीं कि स्वेटर पहनने के लिए अलग से जो है अठारह परसेंट जी एस टी देना पड़ेगा और अपना ही पहनेंगे। ऐसा तो नहीं होगा Modi जी का दस लाख वाला सूट जो है छीन करके ले आएंगे वो पहन लेंगे, अपना ही स्वेटर पहनना है तो जब ठंड लगेगी तो पहन लेंगे। मुझे लगता है कि ये सवाल क्यों है, क्यों जो है इस पे इतने दिनों से बहस हो रहा है? अरे किसी को ठंड लग रही है तो पहन ले।
अरे लोग देख रहे हैं कि ऐसा क्या किया Rahul Gandhi ने कि दिल्ली में इतनी कपकपी पड़ रही है और Rahul Gandhi टी शर्ट में घूम रहे हैं।
अच्छा एक बात बताइए, नहीं नहीं, इससे जलन क्यों हो रही है? ये जो है Amit Shah गांती लगा करके बैठा हुआ था तो उसका कंबल तो हम लोग छीन करके नहीं भाग गए, तो तुम गांती लगा करके बैठो, तुम ओढ़ लो कंबल, ठीक है ना, अंगीठी जला लो अपने कंबल के नीचे भी, तो उसका अधिकार है। कोई टी शर्ट पहना तो पहना, इस पे इतना स...
वो bjp IT cell वाले बोलते हैं पता नहीं Rahul Gandhi कौन सी दवाई ले लेते हैं।
तो इस दवाई के बारे में bjp वालों को कैसे पता है? इनका दवाई का दुकान है क्या? ये क्या करते हैं ऐसा कि ये जो सारे सवाल ये पूछते हैं इनसे ही पलट करके पूछना चाहिए ना, how do you know, ऐसा तो है नहीं कि Rahul Gandhi जो फोन करके बताते होंगे Amit Shah को आज सुबह मैं ये दवाई ले रहा हूँ। तो इन, ये सवाल क्यों, ये प्रश्न क्यों है? ठंडा लगेगा तो पहन लेगा। एक बार आप स्वेटर खरीद लिए तो जितना जीएसटी देना था दे दिए, दोबारा तो जीएसटी नहीं देना पड़ेगा। हो सकता है कि इनके राज में हो अब कि दो बार टैक्स देना पड़े, जब कार खरीदिए तब भी जो है रोड टैक्स दीजिए और जब चलिए तब टोल टैक्स दीजिए।
तो पिछ
कहीं ऐसा अगर हो तो हो सकता है।
भाई पिछले जाड़े तक Rahul Gandhi को ठंड लग रही थी, हाफ जैकेट में दिखते थे, जैकेट में भी दिखते थे। इस जाड़ा में ऐसा क्या हो गया, कितनी गर्मी लग गई?
सर आप बेगूस
हालाँकि मैं सवाल पूछ रहा हूँ, लोग कहेंगे ये अक्षय कुमार टाइप का आम चूसने टाइप का सवाल पूछ रहे हो।
नहीं नहीं, एक बात बताइए, आप बेगूसराय से हैं सर, अभी जो है लोग खेत में पानी डालने के लिए जाते हैं सुबह चार बजे, तो क्या जैकेट पहन करके जाते हैं पानी डालने के लिए?
हाँ। या तो Rahul Gandhi खेत में पानी डाल रहे हैं क्या?
तो सुबह छः बजे उठ तो रहे हैं,
वो उठ इसी साल से उठ रहे हैं, पहले वो क्या दस बजे उठते थे, बारह बजे?
तो सुबह उठ करके जो है पच्चीस किलोमीटर थोड़ी चलते हैं रोज। और आप पच्चीस के
लेकिन अभी जिस दिन परसों आए स्थापना दिवस में, उस दिन तो 25 किलोमीटर नहीं चल रहे थे, घर से निकले कपकपी वाला वो राजघाट और वो सब जगह गए समाधि स्थल पे।
कौन देखने गया, कौन देखा है?
अच्छा तो आप करो घर से चले जैकेट से वहां आए जैकेट उतार, वो वीडियो दिखा हम लोग को।
नहीं नहीं, कौन देखने गया? हम कह रहे हैं कि जो लोग चल रहा है, ठीक है, तो स्वाभाविक रूप से जो है वो वो उसको उतने कपड़े की जरूरत नहीं होती है। चलते हुए जो है आपको गर्मी लगती है, जो सुबह वर्कआउट करता है उसको मालूम है। ये हम कह रहे हैं कि ये प्रश्न क्यों है सर, ये राष्ट्रीय मुद्दा क्यों है?
नहीं प्रश्न इसलिए नहीं नहीं वो तो मैं इसलिए जानना चाह रहा हूँ कि इसी साल वो जैकेट में रहेंगे, बिना जैकेट के टी शर्ट में रहेंगे, या अगले साल ठंड पड़ेगी? आप ये देखेंगे कि अभी से जब भी ठंड पड़ेगी दिसंबर जनवरी में, वो टी शर्ट में ही रहेंगे।
सर ये यूएन का रेजोल्यूशन नहीं है, ये यूएन का रेजोल्यूशन नहीं है।
नहीं लोग सोचेंगे कि भाई आगे भी वो कभी जैकेट पहनेंगे कि नहीं पहनेंगे,
क्यों नहीं पहनेंगे? जिस दिन ठंड लगी उस दिन पहन लेंगे। ये कोई प्रतिज्ञा तो, भीष्म की प्रतिज्ञा तो नहीं है ये।
उस दिन पहन लेंगे। हाँ
जो महाभारत में जैसे जो है भीष्म ने प्रतिज्ञा लिया था, ये उसकी प्रतिज्ञा नहीं है, एक साधारण कपड़ा है।
अब देख, अब दो तरह की बात हो रही है। जैसे हमारे भीतर एक स्वाभाविक जिज्ञासा हुई परसों तरसों जिस दिन वो समाधि स्थल और सब गए राजघाट, वाजपेयी जी के उस पे गए, तो मेरे भीतर सहज जिज्ञासा में मैंने कहा यार इस बंदे को ठंड नहीं लग रही है, बिल्कुल हाफ टी शर्ट में। और उस समय जिस समय मैं वीडियो देख रहा था मैं पूरा कंटोप लगा के घर में था, भयंकर ठंड परसों, तो लगा ठंड नहीं लग रही, तो मैंने उस पर लिख दिया। तो पता चला कि bjp IT cell मेरा भी रीट्वीट कर रही है कि देखो ये ठंड के बारे में टी शर्ट पे सवाल उठा रहे हैं। लेकिन दूसरा तबका था जो उसी दिन कह रहा था कि ये तपस्वी है इसलिए ठंड नहीं लग रहा है, तो भाई ये भी तो अति हो गया ना कुछ, तपस्वी के इसमें बात ही नहीं है।
नहीं, अति की बात नहीं है सर, अति अति की बात नहीं है, ये व्यवहारिक अनुभव की बात है। जब मैं सोचा कि मैं चलूंगा Bharat Jodo Yatra में, तो स्वयं ही असंभव सा लग रहा था। ईमानदारी की बात है, पाँच किलोमीटर भी चलने की आदत नहीं है, पच्चीस किलोमीटर चलेंगे। लेकिन जब आप चलने लगते हैं तो चलने लगते हैं।
हम्म।
रियलिटी ये है कि हम लोग कन्याकुमारी से चलते चलते दिल्ली आ गए हैं सर।
हाँ, ये यकीन नहीं होता कई बार।
ये अगर कोई चलेगा ना, जब तक नहीं चलेगा वो समझ नहीं सकता है इस बात को।
हम्म।
एक दिन भी हमारा कोई मित्र आकर के हमारे साथ चला है ना, तब रात को उसको समझ में आ रहा है और बोला है कि कैसे चल रहे हो भाई। तो अति लग सकता है जो उसको नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो करते हैं वो उनके जो है व्यवहार का हिस्सा हो जाता है।
दूसरी बात जो मैं इसमें कहना चाहता हूँ, देखिए सर, इस देश में कई ऐसी विद्या है, कई ऐसा योग है, ठीक है ना, जिसका एक रियल प्रैक्टिस होता है और एक कैमरे के सामने होता है, ठीक है। तो कैमरे के सामने आपने देखा ना, Modi जी उल्टा लटके हुए थे पत्थर पे, ऐसे करके पेट निकाल के, वो फोटो खिंचाने के लिए होता है। कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ साधना होता है जिसको बहुत सारे लोग करते हैं। जैसे जैसे आप आप जैसे हमारे यहाँ गंगा किनारे आपने एक चीज़ देखा है ना, कार्तिक से ठंड शुरू हो जाती है, सुबह तीन बजे लोग जो है कार्तिक स्नान करते हैं ना, कपकपाती ठंड में।
ये Modi जी ने भी साधना है, केदार केदारनाथ में गुफा में की थी। हम्म हम्म सिमरिया घाट पे करते हम्म हम्म
छठ जो करती है महिलाएं, ठीक है, वो कैसे जो है सहती है और सुबह उठ करके जो है पानी में खड़ा रहती है जब तक सूरज ना निकल आए।
हम्म।
तो साधना तो होती है ना सर, साधना का मजाक तो नहीं उड़ाना चाहिए।
तो राहुल जी साधना कर रहे हैं रोज?
नहीं नहीं, हम हम कह रहे हैं कि साधना का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए।
नहीं, साधना करके मतलब टी शर्ट पहन रहे हैं, मतलब ये कह रहे हैं आप।
दो ही बात हो सकती है ना सर, या तो जो है आप प्रैक्टिस करते करते जो है उससे इम्यून हो गए हैं, आप लगातार रोज 25 किलोमीटर चलते हैं तो आपका बॉडी इम्यून हो सकता है। दूसरा जो है आप जो है अपने मन में एक जो है भाव लेकर के चल रहे हैं और लगातार जो है हमने हम हम नहीं जानते हैं, bjp को पता होगा, हमको हम जो है वो स्पेस नहीं शेयर करते हैं, कांग्रेस में रहते हुए भी वो लोग हो सकता है वो स्पेस शेयर करते हो, हमको नहीं मालूम।
और यार Rahul Gandhi को भी मजा आने लगा कि लोग टी शर्ट पे बात कर रहे हैं, तो चाहे कब कपी लग रही हो लेकिन हम टी शर्ट में ही चलेंगे। जैसे परसों वो स्थापना दिवस में आए, जेब में हाथ डाले हुए आए मीडिया के सामने, तो हाथ तो जेब में था, मतलब हाथ में कुछ लग रहा होगा तो जेब में डाला। किसी ने पूछा कि ये टी शर्ट कब तक रहेगी, तो उन्होंने कहा जब तक चल रही है तब तक चलेगी। तो मुझे लगता है उनको भी मजा आने लगा, लोग चलो टी शर्ट पे भी बात कर रहे हैं तो चलो थोड़ा ठंड भी लगे झेल लो।
नहीं, वो कुछ भी करेंगे उस पर लोग बात करेंगे, ये इसमें उनके हाथ में कुछ नहीं है।
नहीं, हाथ जेब में था ना, इसलिए कह रहे
नहीं, मैं कह रहा हूँ उनके हाथ में कुछ नहीं है, वो कुछ भी करेंगे ना, क्योंकि हमको ना आदत लगा दी गई है।
हम्म।
Modi जी दाढ़ी क्यों बढ़ा लिए हैं, Modi जी जो है उसके उनके बाल कम हो रहे हैं, Modi जी दस लाख का दस लाख का सूट पहन लिए हैं, ये आदत हो गई है।
वो तो राहुल जी ने दाढ़ी बढ़ा ली है।
ये एक इंस्टीट्यूशनल क्वेश्चन है सर, और ये इसकी आदत जो है पॉलिटिक्स में बाद में हुआ है, सिनेमा से पहले शुरू हुआ था कि रेखा आज छींक दी, रेखा चलते चलते जो है ना उनका जो है घुटना मुड़ गया, ये पहले वहां से शुरू हुआ।
हम्म।
देखिए सर क्या हुआ है ना, आप तो मीडिया के लोग हैं, पहले जो आखिरी पन्ना हुआ करता था ना अखबार का, वो पहला पन्ना हो गया है, करेक्टर बदल गए हैं।
हम्म। हम्म।
अब सिनेमा के लोग नहीं होते हैं, राजनीति के लोग होते हैं। तो Modi जी को लेकर के ऐसी ही बातें होती रही हैं, तो अब उनको लगता है कि Rahul Gandhi को लेकर के भी ऐसी ही बातें करें। मैं कहता हूं ये गैर जरूरी प्रश्न है सर।
नहीं, यही bjp ने कहा कि उनको साल के अंत में आठ दिन छुट्टी चाहिए, क्योंकि हर बार छुट्टी लेते हैं Rahul Gandhi, इसलिए बहाना कंटेनर का बना दिया गया, दिल्ली में कंटेनर पार्क हो गया, अब Rahul Gandhi छुट्टी लेंगे।
नहीं तो दो जवाब हमने दिया, एक छुट्टी लेना गुनाह है क्या?
हालांकि बाद में दो दिन दिख गए। हाँ हाँ नहीं, छुट्टी लेके बाहर जाना, ऐसा उनका bjp वालों का।
नहीं तो बाहर जाना गुनाह है क्या?
अब कहीं जाना जैसा bjp कहते हैं, वाले कहते हैं।
नहीं तो बाहर जाना अगर गुनाह है तो सरकार पासपोर्ट देना बंद करे, अगर गुनाह नहीं है तो जाने दे, क्या दिक्कत है?
हम्म तो गए कि नहीं Rahul Gandhi, जा रहे हैं कि नहीं साल के अंत में?
नहीं नहीं, वो जाए ना जाए उनका व्यक्तिगत मसला है। ये मुझे कोई बताए जिसपे प्रश्न पूछ रहा है, इसमें गुनाह क्या है? छुट्टी लेना गुनाह है कि विदेश जाना गुनाह है? अगर छुट्टी लेना गुनाह है तो सरकार जो सैटरडे संडे जो छुट्टी देती है वो बंद करे। आठ घंटे का जो है काम का घंटा नहीं होगा, चौबीस घंटा काम का घंटा होगा। सरकार ये कानून लेकर के आए। और विदेश जाना अगर गुनाह है तो सबका पासपोर्ट, आपका भी पासपोर्ट वापस ले ले सरकार। एक बात यह है। दूसरा कि जो है छुट्टी वो लिए हैं कि नहीं लिए हैं, ठीक है ना, सरकार की ये चिंता नहीं होनी चाहिए। हमने कहा कि वो दाढ़ी बढ़ा लिए हैं, इसको छोड़ दीजिए। आप ये बताइए कि इस देश के लोग गाड़ी कैसे रखें। था वो बोले ना कि हम गाली खाते हैं, तो आप गाली खा लेंगे, आप बताइए हम थाली में क्या खाएँ। ये इंपॉर्टेंट सवाल है। इस पूरे प्रश्न में मैं एक चीज कहने की कोशिश कर रहा हूं कि वो टी शर्ट पहने कि ना पहने, वो जो है दाढ़ी बढ़ा लें कि ना दाढ़ी बढ़ाएं, वो छुट्टी पे जाएं कि ना जाएं, विदेश जाएं कि देश में रहें, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न नहीं है। bjp बार बार ये प्रश्न क्यों करती है? क्योंकि bjp को आदत हो गई है और मीडिया को भी ये आदत उसने लगा दिया है। जो बात पहले सिने स्टार को लेकर के की जाती थी कि उनका जो है पर्स वहां से आया है, ये जूता वो पहनते हैं, अब करेक्टर बदल गए हैं।
तो Rahul Gandhi का भी आया, बर्बरी की टी शर्ट पहने हुए थे चालीस पैंतालीस हजार का, शुरू में तो वहीं से बात आई।
हाँ, मतलब वही, इससे क्या मिलेगा? वो पैंतालीस हजार का टी शर्ट पहने कि जो है फ्री में उनको टी शर्ट जो है सरोजनी नगर से जो है खरीद के ला करके पहन रहे हो, is it important? Important ये है ना कि इस देश के लोगों को वस्त्र मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उसको भोजन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उसको शिक्षा मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये राजनीति के केंद्र में होना चाहिए ना। पूरे इंटरव्यू में मैं बार-बार जो कहने की कोशिश कर रहा हूं कि ये सब गैर जरूरी प्रश्न हैं।
अच्छा चलिए हम जरूरी सवाल पे आते हैं इसी से। चूंकि Rahul Gandhi के बारे में ये परसेप्शन बना या बनाया गया विपक्षी दलों की तरफ से, मीडिया के बड़े तबके की तरफ से भी, लेकिन नैरेटिव bjp ने बुना कि Rahul Gandhi part time politician है, ब्रेक लेकर चले जाते हैं, जब मर्जी होता है राजनीति में सक्रिय होते हैं, जब मर्जी होता है निष्क्रिय होते हैं। तो क्या Bharat Jodo Yatra में 108 दिन लगातार पैदल चलना क्या Rahul Gandhi के छवि निर्माण के लिए भी यह किया गया या उनकी छवि इससे बदली?
नहीं नहीं, उनकी छवि बिगाड़ने और बदलने वाले लोग ये विचार पे प्रश्न करें। हम तो ये जानते हैं कि उनकी छवि क्या है, ठीक है। जो लोग ये कह रहे थे, जो ये नैरेटिव बना रहे थे, वो इस पे हजारों करोड़ अपना खर्च किए। हर व्हाट्सएप में मैसेज पहुंचाना है और आपको पता है कि प्रमोशन में जो है पैसा खर्च होता है, ग्रुप्स बनाना है, मोबाइल खरीद के देना है, रिचार्ज करवाना है, पूरा एक सिस्टम बनाया गया पूरे देश में, तो उस पर हजारों करोड़ लगाए। वो इंसान जैसे थे, जब वो अपने घर से बाहर निकल करके सड़क पे चलने लगे, वो लोगों को दिखने लगे, इसमें कुछ है ही नहीं, कुछ भी नई बात नहीं है।
नहीं तो चेंज हुआ ना परसेप्शन। भाई पप्पू उन्हें कहा गया राजनीति में।
परसेप्शन चेंज करने के लिए यात्रा नहीं हुई है। आपने जो प्रश्न पूछा, यात्रा जिस वजह से हुई है, उद्देश्य और कारण मैंने आपको बताया। इस देश के लोगों को सवालों को उठाना, उनको सुनना, उनसे संवाद करना, उसके लिए यात्रा हुई है। तो जब सामने में लोगों ने देख लिया, लोगों का अरे गलत व्हाट्सएप मैसेज आता था, व्हाट्सएप मैसेज को गलत करने के लिए नहीं किया गया है। देश के अंदर जो समस्या है उसको सही करने के लिए यह यात्रा शुरू की गई है, किसी का इमेज मेकओवर करने के लिए नहीं। इमेज मेकओवर क्यों करना है? कोई अगर गलत,
किस इसलिए कि उनकी इमेज ऐसी बना दी गई विपक्ष की तरफ से, माफ करें bjp की तरफ से। कांग्रेस के नेता भी मानते हैं कि जो उनकी छवि, बल्कि Rahul Gandhi ने खुद अपने आ, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, हाँ।
तो यह हाँ कहा, वो उन्होंने कहा कि ऐसा वो करते हैं, ठीक है ना, लेकिन जो है सच्चाई लोगों के सामने आ जाएगी।
करते हैं,
जब लोगों के सामने हम होंगे, लोगों के साथ हमारा संवाद होगा, लोगों से मिलेंगे। और ये सबके लिए करते हैं सर, लोगों को बदनाम करना ये तो bjp का बहुत मतलब आजमाया हुआ तरीका है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मतलब जैसे नहीं, गांव में अगर किसी महिला का जमीन हड़पना हो किसी विधवा की, तो उसको डायन साबित कर दो, ये तो वो ट्रिक से चलने वाले लोग हैं, वो ट्रिक इन्होंने सीखा है, तो वो ट्रिक का इस्तेमाल कर रहे थे सालों से।
हम्म। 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 हम्म।
अच्छा, लोगों को एक्सेस है नहीं, आम लोगों को एक्सेस नहीं होगा ना, लेकिन जब आप यात्रा में चल रहे हैं तो आम लोगों को एक्सेस है, लोग देख रहा है, तो परसेप्शन टूट गया, लेकिन वो परसेप्शन तोड़ने के लिए यात्रा नहीं थी, मैं ये कह रहा हूँ।
चार पांच सवाल और, इंटरव्यू थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन चूंकि बहुत अच्छा बोलते हैं और Bharat Jodo Yatra के एक यात्री Rahul Gandhi के बाद कन्हैया कुमार हैं जो सबसे अधिक मीडिया में दिखे, और जैसा कि मैंने अभी दिखाया कि कांग्रेस नेता भी इनको सामने रखकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे या प्रेस के सवालों का जवाब देते रहे। लेकिन कुछ सवाल और, इंटरव्यू लंबा है, उसके बाद भी दर्शकों से भी कह रहा हूं, देखते रहिए। बहरहाल तो अब सवाल ये आता है, चूंकि यूपी में आप दाखिल हो रहे हैं और विपक्ष की भागीदारी पर एक सवाल आता है कि लार्जर पिक्चर जब देखेंगे तो इसका हासिल क्या है। जो मैंने पहले वोटिंग की बात और इलेक्टोरल विक्ट्री की बात की, अब उससे अलग। जैसे अखिलेश यादव का एक बयान मैं देख रहा हूं, कल ही अखिलेश यादव ने बयान दिया कि हम, हमारी भावना उनके साथ है, भारत जोड़ो के साथ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों एक है, पार्टी का सिद्धांत अलग है। तो इस तरह का बयान देना, इसका मतलब विपक्ष भी कहीं भारत जोड़ो से जुड़ नहीं रहा है।
स्वाभाविक है सर, ये मैंने आपको पहले भी कहा कि आ, किसी भी राज्य में अगर हम जा रहे हैं, उस राज्य में अगर उस पार्टी की राजनीतिक जमीन है तो वो उसके आधार पे कैलकुलेट करेगी और पॉलिटिकल डिसीजन लेगी।
हम्म।
लेकिन ये विपक्ष का एक हिस्सा है जिसको हम पॉलिटिकल पार्टी कहते हैं।
हम्म।
पार्टी के अलावे भी लोग होते हैं समाज में, और हमने कहा कि दो तरह का ध्रुवीकरण की राजनीति के चलते दो तरह के जो है वोट हैं, अब दो तरह के लोग भी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एक, सरकार चाहे कितना भी गलती करे वो सरकार के साथ है।
हम्म। हम्म।
एक वो सरकार चाहे कितना भी अच्छा कर दे, हम सरकार के खिलाफ, ठीक है।
हम्म। जैसे आप,
नहीं, ऐसा नहीं है, मेरा, मैं बिल्कुल उस कैटेगरी में नहीं हूँ। और मैंने आपको कहा पांच अच्छे काम तो इन्होंने किए ही नहीं है, तो हम कहाँ से बता दें?
अच्छा नहीं है तो Modi जी के पांच अच्छे काम बताइए। चलिए तीन बता दीजिए।
तीन नहीं, मैं कई बता सकता हूँ, ठीक है।
बताइए।
एक तो उन्होंने जो राशन बंटवाया देश में, जो पुरानी योजना थी उसको कंटिन्यू किया, आप इसको अच्छा काम मान सकते हैं। दूसरा, उन्होंने मनरेगा को बंद नहीं किया, जो आकर के बोले थे आप बंद कर देंगे, वो उन्होंने अच्छा काम किया। तीसरा, जो इंदिरा आवास योजना था जिसका नाम बदल करके इन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया, ये अच्छा काम किया। जो अटल टनल इन्होंने बनाया है, जिसका फाउंडेशन सोनिया गांधी ने किया था, उस अटल टनल का जा करके उद्घाटन किया। इसे कई काम गिनाए जा सकता है।
मतलब जो भी पिछला था उसको आगे आपने जोड़ के उसका श्रेय आपने कांग्रेस को दे दिया और कह अच्छा काम किया। मतलब Modi जी ने साढ़े आठ साल में,
अरे मैं, मैं तो Modi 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 जी के ही तो काम गिनाए सर।
अरे साढ़े आठ साल में Modi जी ने
अटल टनल का फीता किसने काटा? Modi जी ने। इंदिरा आवास योजना का नाम बदल करके प्रधानमंत्री आवास योजना किसने किया? Modi जी ने। जो हमारे यहाँ लाल कार्ड होता था ना पहले सर, लाल कार्ड, नीला कार्ड, हरा कार्ड, उस सब कार्ड को समाप्त करके जो है ये अब पाँच किलो का अनाज का पैकेट दे रहे हैं, Modi जी ने किया। मनरेगा का जो है काम इन्होंने, ये पहले आकर के बोले थे बंद कर देंगे, इन्होंने बंद नहीं किया तो Modi जी कर रहे हैं। और उस काम को कांग्रेस भी आगे बढ़ा रही है। कांग्रेस तो अब कह रही है कि मनरेगा जैसा कानून सिर्फ ग्रामीण इलाकों के लिए नहीं होगा, राजस्थान सरकार ने अनाउंस किया कि वो शहरी इलाकों के लिए भी होगा। दे रहे हैं क्रेडिट, ऐसा थोड़ी है।
मतलब साढ़े आठ साल में Modi जी ने अपना कोई काम नहीं किया, इतने निगेटिव क्यों हो आप?
अपना Modi ने काम किया, साढ़े आठ हजार करोड़ का प्लेन खरीद के मंगाए, अब पता नहीं कितना लाख का जो है चश्मा खरीद के मंगाए, कितना लाख का कलम, कितने लाख का करोड़ का, तेरह चौदह करोड़ का जो है मर्सिडीज खरीद के मंगाए, मर्सिडीज है शायद किया है सर। मैं व्यक्तिगत हमलों में जा ही नहीं रहा हूँ, मैं उसमें जाना ही नहीं चाहता हूँ। मैं बस ये कह रहा हूँ कि समाज के अंदर क्या परिस्थिति है, और मैं उसमें शामिल भी नहीं हूँ, मैं अपने आप को उससे अलग किया है कि सरकार चाहे कुछ भी अच्छा करेगी उसके विरोध में रहेंगे, और सरकार जो है नहीं, हम नहीं रहेंगे, हम तो अच्छा काम गिना गिना रहे हैं सरकार का।
आप कहाँ गिना रहे हो अच्छा काम? आप तो तंज में बता रहे हो आठ हज़ार करोड़ और ये सब।
हाँ, इतना नहीं, ये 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 वो कहते हैं, उनके हिसाब से अच्छा काम है, मेरे हिसाब से अच्छा काम नहीं है।
हम्म।
कि राजा जो है वो अमीर हो, ठीक है ना, तो प्रजा स्वाभाविक रूप से गरीब होगी। आप देखिए कि ये लगातार जो है, लगातार जो है अपना सैलरी बढ़ा रहे हैं, पेंशन बढ़ा रहे हैं, ठीक है, और आम जो एम्प्लॉय है उसका पेंशन खत्म कर रहे हैं।
अरे उन्होंने हाँ चलिए पहले आप
तो इनके लिए अभी देखें बीस हजार करोड़ का जो है नेताओं के लिए घर बन रहा है, सब नेता रहेगा, कांग्रेस के नेता भी रहेंगे, सब सब लोग रहेंगे, सब लोग रहेंगे।
अरे उसमें संसद भी है, उसमें सरकारी सारे मंत्रालय है, ज़रूरी है देश का उत्थान के लिए बहुत बड़ी बड़ी इमारतें, अट्टालिकाएँ ज़रूरी है।
हाँ हाँ, तो जब राजा अपने लिए महल बनवाता है ना, तो गरीबों की झोपड़ी में जो है ना खाना भी जो है ना वो नामुमकिन हो जाता है। स्थिति ये है कि इस देश के अन्नदाता आत्महत्या कर रहे हैं, ये सच है, ये ओन फेस है हमारे सर।
वो तो कांग्रेस की सरकार में भी करती थी, करते थे आत्महत्या। महाराष्ट्र में कांग्रेस की जब सरकार थी तब भी पृथ्वीराज चौहान, अशोक चौहान थे तब भी।
हाँ, तो कांग्रेस के सरकार में भी सूरज निकलता था, हम कहाँ कह रहे हैं कि कांग्रेस के राज में सूरज नहीं निकलता था।
बहुत सारी चीज़ें कांग्रेस के राज में भी होती है, उसको स्वीकार कर रहे हैं। और कांग्रेस के राज में जो अच्छी चीज़ें हुई थी उसको Modi जी ने आगे बढ़ाया, उसको भी स्वीकार कर रहे हैं। महंगाई पहले थी, स्वीकार कर रहे हैं, तो आप भी स्वीकार कीजिए कि सबसे ज़्यादा आज है। बेरोजगारी पहले थी, हम स्वीकार करते हैं, आप स्वीकार कीजिए कि सबसे ज़्यादा आज है। हो इस पे बात, बेरोजगारी को कैसे दूर किया जाता है इस पे बात हो। हमारे पास एक मॉडल है कि हम आपको कह सकते हैं कि हम मनरेगा लेकर के आए हैं, बताइए आप क्या कीजिएगा।
हम्म हम्म। अरे वो शौचालय लेकर आए, वो वो गैस का सिलेंडर घर में करोड़ों महिलाओं को दिया, उन्होंने आयुष्मान भारत कार्ड दिया
शौचालय से रोजगार कैसे खत्म होगा सर? और उसको 400 से जो है 1000 कर दिया, उसको 400 से बढ़ा करके 1000 कर दिया।
है?
अब उस सिलेंडर पे बोरा रहता है सर, महिलाएं उस सिलेंडर से खाना नहीं बनाती, उस पर बैठ करके चूल्हे पे खाना बनाती है। ऐसे विजुअल्स आपको दिख जाएंगे। 1000 रुपया जो है अगर सिलेंडर का दाम होगा, कितना लोग भरवा लेगा सर? एक जो बड़ी आबादी है 35% 40%, वो तो उसको दोबारा रिफिल ही नहीं करा पाएगी। अच्छा काम है, हमने तो कहा कि वो जो अनाज बांटे हैं वो अच्छा काम किए हैं। शौचालय आप जो है बनवा रहे हैं, ठीक है ना, बहुत बढ़िया बात है। खाएगा तब न जाएगा सर। यहाँ मैं डेटा बताता हूँ, per capita income grain consumption जो है ना भारत में घट गया। ये आंकड़ा है, सरकार का आंकड़ा है सर। आप हंगर इस इंडेक्स में जो है हमारा पोजीशन उठा करके देख लीजिए। आप जो है हर चीज में ट्रांसपेरेंसी को लेकर के मीडिया,
इसीलिए तो 80 करोड़ लोगों को पांच किलो अनाज प्रति व्यक्ति दे रहे हैं ताकि खाए ठीक से। ये तो बड़ा काम किया।
बढ़िया बढ़िया बात है।
हाँ।
मैं तो कह रहा हूँ कि पहले 25 किलो दिया जाता था, 30 किलो दिया जाता था, तो 5 किलो मत दीजिए, उसको 30 किलो कर दीजिए ताकि भर पेट खाए। कम से कम अगर टीवी ही बैठ करके देखना है, ठीक है, तो पेट तो भरा रहे सर, कम से कम एक चीज़ तो पूरा हो। भावनाएं तो भड़का ही रहे हैं, तो कम से कम भूख ही पूरा कर दीजिए, कुछ तो हो। मतलब हम भी इससे इनकार थोड़ी कर रहे हैं।
अरे साढ़े आठ साल में कन्हैया जी आप बड़े मतलब कुछ तो अच्छा काम किया ना, मतलब जिसको आप एक्नॉलेज ही नहीं कर रहे हो।
तो अच्छा अच्छा काम तो सर हम गिना, देखिए अच्छा अच्छा नारा, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं सर, अच्छा अच्छा नारा दिया है इन्होंने, स्किल इंडिया जिसमें एस साइलेंट है।
विपक्ष का ये थोड़ी मतलब होता है कि आंख पर विरोध का चश्मा है।
जब इस देश के नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं तो स्किल, अच्छा एक बात बताइए सर, इंजीनियर से भी ज़्यादा कुछ स्किल होता है क्या? 5 लाख इंजीनियर हर साल होते हैं, 1.5 लाख भी नौकरी नहीं मिलती है, तो क्या इस देश में स्किल नहीं है लोगों को? स्किल है, नौकरी नहीं मिल रही है। नारा दिया मेड इन इंडिया का, जहाज कहाँ से आया? जहाज जो साढ़े आठ हज़ार करोड़ का लाए हैं तो कहाँ से बन के आया है?
यार जहां से बोइंग बनेगा वहीं से आएगा।
इंडिया से ही बन के आया होगा, तो वहीं से बन, तो फिर मेड इन इंडिया क्या है? नारा बहुत अच्छा अच्छा दिए हैं sir, skill India, made in India, Beti Bachao Beti, make in India, और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जिसका सारा पैसा जो है ना अपना फोटो पे खर्च कर दिए।
Make in India, make in India. हाँ हाँ।
सारा पैसा, एक स्कूल नहीं खुला है किसी बेटी के लिए, एक जो है वर्किंग हॉस्टल नहीं बना है पूरे देश में कहीं उस पैसे से।
अरे इतनी एम्स बन रहे हैं, इतनी इतना डेवलपमेंट हो रहा है, आपको दिखता ही नहीं है।
तो ये अच्छा काम है, मैं तो कह रहा हूँ।
आप अखबार में विज्ञापन नहीं पढ़ते हैं?
पंद्रह एम्स बनाने का मनमोहन सिंह का प्रपोजल था, उसको Modi जी ने जो है आगे बढ़ाया है, उसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूँ।
अरे उससे ज़्यादा एम्स बन गया, आप पढ़ते ही नहीं हो। एयरपोर्ट बन रहा है सब जगह, पैंतीस तो कितना तो एयरपोर्ट बन गया, कितने एम्स बन गए, कितनी सड़कें बन रही है, एकदम देखिए एक्सप्रेसवे, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बन गया, विकास की रफ्तार आप देख ही नहीं पा रहे।
नहीं नहीं, सड़क बन रही है सर, सड़क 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 बन रहा है सर, और सड़क बना रहे हैं गडकरी साहब, और सड़क बनाने का जो उनका अच्छा काम है ना, उसका इनाम उनको ये दिया गया है कि पार्लियामेंट्री बोर्ड से जो है उनको निकाल दिया गया है।
आप एकदम वामपंथी नजरिए से देख रहे हैं आप।
बिल्कुल बन रहा है, कौन कह रहा है कि नहीं बन रहा है। और मैं तो ये बात बोला था कि अग्निवीर योजना जो लेकर के आए हैं ना Modi जी, ये सिर्फ जो है सेना तक सीमित नहीं रहेगा, ये राजनीति में भी आएगी।
हम्म। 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 हम्म।
और बहुत जल्द जो है ना बहुत सारे अग्निवीर भाजपा से जो है ना निकल करके घूमते हुए दिखाई देंगे आपको।
हम्म।
तो ये तो होता है, ये तो मैं स्वीकार ही कर रहा हूँ।
हम्म।
काम करने वाला एक लोग है, प्रचार करने वाला एक लोग है।
काम करने वाला कौन आदमी है? मतलब गडकरी जी को बोल रहे हैं आप।
काम बहुत सारे, पूरी सरकार जो है काम ही तो करती है सर।
हम्म।
रक्षा मंत्री का काम जो है वित्त मंत्री करते हुए दिखाएंगे, वित्त मंत्री का काम गृह मंत्री, गृह मंत्री का काम जो है कपड़ा मंत्री, कपड़ा मंत्री का काम रेल मंत्री, रेल मंत्री का काम स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री का काम जो है कृषि मंत्री, यही तो हो रहा है।
तो अच्छी बात है, डाइवर्सिफाई डाइवर्सिफिकेशन मल्टीटास्किंग है, दरअसल मल्टीटास्किंग है।
हाँ, बहुत अच्छा बात है। मल्टी मल्टीटास्किंग मल्टीटास्किंग है सर, अपना काम छोड़ करके बाकी सब कर रहे हैं। कभी नोटिस किए हैं कि कोई भी मंत्री जो है वो अपने मंत्रालय को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता है, Rahul Gandhi के स्टेटमेंट को लेकर के तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आ जाते हैं। काम तो हो ही रहा है सर।
हाँ, चलिए, बातचीत कन्हैया कुमार से बहुत अच्छी रही और काफ़ी लंबी भी बातचीत हुई। अब कन्हैया कुमार थोड़ी व्यक्तिगत दो तीन और सवाल। बिहार के आप रहने वाले हो और जब आप सीपीआई में थे तो आप पटना में सीपीआई में ऑफिस में भी रहते थे, तो अब बिहार में फिर कहा जा रहा है कि बिहार में ही कांग्रेस भेजना चाहती है बिहार की राजनीति में, उसके लिए आपको, आपने प्रोबेशन शब्द इस्तेमाल किया, मैं कहता हूँ ट्रेनिंग की जा रही है। तो बिहार में जो आने वाले समय में जो राजनीति की दिशा है उसमें आप देखते हैं कि आपकी एक्सेप्टेबिलिटी कहीं होगी अगर आपको बिहार की कोई जिम्मेदारी कांग्रेस देती है तो?
सर कौन सा हमारा ये पुश्तैनी धंधा है कि जो है दादाजी सिखा के गए पिताजी को, पिताजी सिखा दिए हमको। हमारा जब ये काम ही नहीं है, ठीक है ना, तो हमारे लिए जो मिला वही मुकद्दर वाली बात है सर। ऐसा कोई प्लानिंग करके नहीं चलते हैं। हम जब सीपीआई में थे, ठीक है ना, वो एक स्वाभाविक गति थी। मैंने कई बार लोगों को कहा कि पार्टी ज्वाइन नहीं किए, यूं महसूस होता है कि वहीं पैदा हुए, ठीक है, तो और कभी नहीं सोचे कि
ये तो बड़ा गड़बड़ बात है। अठारह साल रहे आप एएसएफ और सीपीआई में, और जिसमें पंद्रह महीने रहे करो इसी में पैदा हुए तो अच्छा उसकी बात करो हाँ।
वही नहीं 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 नहीं, मैं सीपीआई की बात कर रहा हूँ कि वहीं पैदा हुए, ठीक है। मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि कुछ बात, कुछ मतभेद, मुझे कुछ नहीं, जो बीत गई सो बात गई।
तो एसी लोग बोलते हैं खोल के लेके आ गए थे पटना।
और कुछ कुछ तो बोलेंगे ना सर, वो क्या। अच्छा एक बात बताइए, जो हमारे विपक्ष में है वो
अच्छा खोल के लाए थे क्या एसी वहां से पटना ऑफिस?
क्यों क्यों जो है खोल के लाएंगे सर?
कहते हैं कन्हैया कुमार वहां रहते थे सीपीआई ऑफिस में, और जब पार्टी छोड़े तो एसी भी खोल के ले गया।
हाँ, तो जिसका एसी था वो खोल करके ले गया। अब मुझे बताइए कि मेरे इस्तेमाल के लिए आपने जो है मुझे ये कप दिया, ठीक है, अब आपको पता चला कि मैं कप इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, आपने ले लिया, तो इसमें मैं क्या करूँ?
हाँ, कब तो अभी रख लेता हूँ मैं इधर।
<laughs> तो इसमें मैं क्या करूँ? ठीक है,
तो बिहार, हाँ, बिहार में ये कहते हैं कि तेजस्वी से आपकी फ्रीक्वेंसी उस तरह से नहीं है, और बेगूसराय में भी लोकसभा चुनाव में यही हुआ था कि आपको हराने के लिए या आप न जीते, आपने कोशिश की कोई गठबंधन, कोई रास्ता कि कोई कैंडिडेट ना हो, आप संयुक्त विपक्ष के उम्मीदवार हो, लेकिन आखिरकार तनवीर हसन आरजेडी के उम्मीदवार हुए और आप चुनाव हार गए। तो वहां भी अगर कोई ऐसा समीकरण बनता है तो वहां कंफर्टेबल आपको लगता है, रिश्ता है ऐसा?
क्या मैं सर उतना आगे नहीं सोचता हूँ। मैं यही कह रहा हूँ कि कोई पुश्तैनी धंधा तो यह है नहीं, हम लोग जीवन के संघर्ष में आगे बढ़ते हुए यहाँ पहुँच गए, ठीक है। कुछ भी जब हमारे प्लानिंग के हिसाब से नहीं होता है तो क्यों सोचना है, जो होगा वो देखा जाएगा, इसी एटीट्यूड में चलते हैं। वहाँ जो हुआ वो हो गया, अब हम उस पर जो है कोई बात नहीं करते हैं या उसका कोई रंज लेकर के नहीं घूमते हैं, वो हो गया।
हम्म हम्म।
चुनाव लड़े, हम अपना दम से लड़े, किसी को लगता है नंबर के हिसाब से हम हार गए, हम हार गए उनके हिसाब से हम लड़े, ठीक है ना।
नहीं नहीं, हार ही गए नंबर के हिसाब से क्या, दो ही चीज होता है, हारता है जीतता है।
हाँ, मतलब एक एक पर्सपेक्टिव यही है,
आपकी जमानत बच गई है, लक बाई चांस है।
एक पर्सपेक्टिव यही है। लेकिन निर्मला जी हमारी सीनियर हैं, जेएनयू से हैं, उन्होंने कहा कि जो है रुपया गिरा नहीं है, डॉलर उठ गया है।
हाँ।
<laughs> ये पर्सपेक्टिव ये भी होता है। हम लड़े सर, हमारे लिए क्या है, हम नया नौजवान आदमी हैं, कोई बैकग्राउंड नहीं है, पार्टी जो है टिकट दे दी, चुनाव लड़े, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है सर। कहाँ लोगों को मौका मिलता है चुनाव लड़ने को, हमको ये मौका मिला, हम ग्रेटफुल हैं जिन लोगों ने हमको चुनाव लड़ाया, जो हमारे लिए आकर के लड़े, उनको जो है अभी भी कोटि कोटि धन्यवाद देते हैं। अरे कुछ नहीं हुआ, मुक्तिबोध कहते हैं तो तजुर्बा तो हुआ ना, अनुभव हुआ, सीखे, ठीक है ना, उस वो सीख ले करके अब आगे बढ़ गए हैं।
तो कांग्रेस में आपके नेता Rahul Gandhi हैं कि खड़गे हैं?
ऐसा कोई थोड़ी है कि कोई एक नेता होते हैं, ठीक है। कांग्रेस पार्टी में खड़गे जी प्रेसिडेंट हैं और कांग्रेस पार्टी में प्रेसिडेंट जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट पद है, सबसे बड़ा, हाँ सबसे बड़ा पद है, ठीक है।
पद है, हाँ,
Rahul Gandhi जी जो है इस देश के भीतर कांग्रेस पार्टी का फेस है, उनको सब कोई जानता है कि कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, ठीक है।
सबसे बड़ा चेहरा है।
अभी आप इंटरव्यू में कई जगह एक बात आपने इस्तेमाल किया, ब्रांड, ब्रांड, ठीक है ना, तो चेहरा है, उनको पूरे देश में जो है लोग जानता है, लोग आ रहा है, मिल रहा है, एक क्यूरोसिटी है लोगों में जानने।
तो चेहरा बड़ा या पद?
नहीं, कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है सर, ये तो वही सवाल हो गया कि माँ बाप की, माँ बड़ा की बाप। <laughs> दो, दोनों के मिलने से जो है बच्चा
नहीं नहीं, ये सवाल आपकी पार्टी के नेता बोल देते हैं। अभी सलमान खुर्शीद का बयान है, देख रहा हूँ, जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारे नेता तो Rahul Gandhi है, नेता गांधी परिवार का ही है।
हाँ।
खड़गे जी को पार्टी का काम करने के लिए, संगठन का काम करने के लिए खड़गे जी अध्यक्ष।
नहीं नहीं, कई बार तो कांग्रेस के नेताओं के बयान के गलत मतलब निकाले जाते हैं, एक।
कई बार ऐसे आपके पास हैं भी ऐसे नेता कि
ठीक है, दूसरा दूसरा अगर वो बोलते हैं तो इस पार्टी में एक बहुत अच्छी स्थिति है कि हर कोई जो है ना इस पार्टी में रहता है,
मणिशंकर अय्यर भी हैं कि जो मर्जी बोलते हैं, कभी बाहर भी चले जाते हैं, फिर अंदर भी चले आते हैं, है?
बोल सकते हैं। ये हमारे एक्चुअली जो है ना, ये हमारे
बोल सकते जी ट्वेंटी थ्री में भी है, कुछ गए कुछ रह गए, बोलते रहते हैं।
हमारे समाज का स्वभाव है सर। जैसे आपके घर में भी आपके राजनीतिक विरोधी लोग होंगे तो ऐसा थोड़ी है कि शादी में आएंगे तो आप रूठ के भाग जाएंगे, वो भी रहते हैं, उनके साथ जो है आप प्लेट लेकर के खाना खाते हैं, उनके अपने राजनीतिक विचार हैं। तो लोगों को भी ये हमारा समाज का स्वरूप है। bjp जो गढ़ने का कोशिश कर रहा है ना, हमारी सच्चाई है नहीं कि एकदम एक नेता, एक बात, एक डंडा, सबको जो है उसी से हाँका जाएगा, ऐसा हमारा समाज का स्वरूप है नहीं।
अरे आपका भी तो एक ही नेता है, Rahul Gandhi.
नहीं नहीं, हमारा नेता क्यों, अब जब जो है बिहार जाएंगे तो जो है बिहार में हमारा नेता नहीं है, कर्नाटक में हमारा नेता नहीं है।
कौन है बिहार में नेता? बिहार में आपका नेता कौन है?
बिहार में, बिहार में जो लोगों को पार्टी की जिम्मेवारी है, जिनको पार्टी का चेहरा बनाया गया है, वो नेता है, अखिलेश सिंह नेता है।
अखिलेश, अखिलेश सिंह।
और जैसे हम जाएंगे कर्नाटक तो हम कहेंगे ना कि वहाँ हमारे सिद्धारमैया नेता हैं, डी के शिव कुमार नेता हैं। जैसे हम जाएंगे राजस्थान तो कहेंगे कि जो है गहलोत नेता हैं, सचिन पायलट नेता हैं। हरियाणा जाएंगे तो कहेंगे कि हुड्डा जी नेता हैं। क्या इसमें एक नेता नहीं होता ना, दल में कई नेता होते हैं। ये कोई bjp थोड़ी है कि सिर्फ Modi जी, उसके बाद कोई नहीं।
तो कन्हैया कुमार में क्या ऐसा खास, ऐसी खास बात है कि कन्हैया कुमार अचानक पंद्रह महीने में ये हो गया कि हर स्टेट में जा रहे हैं, हर जगह उनका इतना प्रोजेक्शन किया जा रहा है, तो कन्हैया कुमार में क्या आपके हिसाब से क्या लगता है, क्या खास बात है? एक तो भाषण आप बहुत अच्छा देते हैं,
नहीं, अब ये देखने वाले का अपना नज़रिया है। उसको कहते हैं ना कि नज़र और नज़रिए का दोष, नज़र और नज़रिए की खूबी। तो अगर आप ऐसे देखिएगा पॉजिटिव, तो दूसरा निगेटिव भी तो है कि जो है मैं कहीं आसानी से नहीं जा सकता हूँ, एक जो है सामान्य नॉर्मल ज़िंदगी जीने में तकलीफ़ होती है, क्योंकि नज़र और नज़रिया bjp का अगर आप दे दीजिए तो उनकी नज़र में मैं बहुत बड़ा जो है दुश्मन हूँ, मैं बहुत बड़ा जो है आतंकवादी हूँ। तो नज़र और नज़रिए की बात है, जिनके साथ हम हैं उनको भरोसा होता है, उनको जो है एक उम्मीद है, उनको जो है एक ईमानदारी सच्चाई दिखती है हमारे संघर्ष में और हमारी लड़ाई में।
तो ये इतना अच्छा चूंकि बोलते हो, भाषण देते हो आप, और इतना भाषण के वीडियो आपके वायरल होते हैं, करोड़ों लोग देखते हैं, कन्हैया कुमार फैन क्लब बना हुआ है, हर भाषण उसमें आपके दस दस पाँच पाँच चार चार मिलियन देखे जाते हैं। तो कांग्रेस में भी लोगों को इनसिक्योरिटी नहीं होती कि Rahul Gandhi अचानक इनको झंडा लेके आगे चढ़ा दिया और हम लोग यहाँ पचास चालीस साल से यहाँ बाहर झोंक रहे हैं क्या कि हमारी जगह कन्हैया कुमारी Rahul Gandhi Bharat Jodo Yatra के चेहरा बने।
देखिए, राजनीति की ना सर एक अच्छी भी बात है, इनसिक्योरिटी की बात तो मैंने भी की और आप भी कर रहे हैं, स्वीकार्यता एक्सेप्टेबिलिटी भी होती है। देखिए, जब हम ये बात या सब लोग यह बात स्वीकार कर सकते हैं कि राहुल जी जो है वो पार्टी के जो है फेस हैं, खड़गे जी जो हैं वो पार्टी के अध्यक्ष हैं। तो ये स्वीकार्यता भी एक राजनीति की खासियत होती है कि जो काम जो कर सकता है उसको वो काम करने दिया जाता है। इनसिक्योरिटीज देखिए ये भी तो मानवीय गुण है ना, प्रेम, ईर्ष्या, स्वार्थ, ये सब भी मानवीय गुण है, ठीक है ना, दुर्गुण कह लीजिए, ठीक है। उसी तरह से जो है ये भी इसके जो है ना स्वीकार्यता, एक्सेप्टेबिलिटी भी जो है पॉलिटिक्स, अगर इनसिक्योरिटी इसका दुर्गुण है तो एक्सेप्टेबिलिटी भी जो है इसका जो है एक गुण है। देखिए बिल्कुल नए सदस्य के तौर पे हम कांग्रेस पार्टी में आए हैं, लेकिन अब हम कन्याकुमारी से चल करके दिल्ली पहुंच गए हैं।
हम्म।
जितना कार्यकर्ताओं में स्वीकार्यता है, जितना जो है वो भरोसा दिखाते हैं, जिस तरह से आकर के मिलते हैं, तो मैं निगेटिव चीज़ पे सर क्या क्यों ध्यान दूं कि वो है कि नहीं है, मैं पॉजिटिव चीज़ पे क्यों ना ध्यान दूं कि लोगों में जो है एक्सेप्टेबिलिटी है, एक नया परिवार मिला है, नए दोस्त मिले हैं।
हम्म। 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 नहीं, आप तो पॉजिटिव रहेंगे क्योंकि आपको बहुत प्रोजेक्शन मिल रहा है। निगेटिव वो होंगे ना जो दाएं बाएं बैठे हैं कन्हैया कुमार के और 40 साल से कांग्रेस की राजनीति कर रहे थे।
नहीं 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 नहीं, हमारे साथ सर सौ से ज़्यादा भारत यात्री हैं। इंटर
वो सोच रहे होंगे कि यार इस बंदे में यही तो है कि बड़ा शानदार बोल रहा है, हम यहाँ राजनीति कर रहे हैं 40 साल से, 10 साल मुख्यमंत्री रहे, हम बगल में चुप हैं, कन्हैया कुमारी भाषण भी दे रहे हैं, कन्हैया कुमारी सवाल का जवाब दे।
यात्रा यात्रा की सर करना एक खासियत होती है। यात्रा की खासियत ये होती है कि पॉलिटिक्स के जो परफॉर्मेंसेज होते हैं ना, उसके सारे मानदंड जो है वो टूट जाते हैं सर, क्योंकि आप सिर्फ भाषण नहीं देते हैं, भाषण देने के बाद आपको खाना भी है, आपको लाइन में लग करके वॉशरूम जाना है, आपको उनके साथ जो है अदर तरह की एक्टिविटी करनी है, खेलना है या फुटबॉल का मैच देखना है।
हम्म।
तो आप 24 घंटे किसी इंसान के साथ रहते हैं ना, तो कोई भी इंसान अपना रियल सेल्फ नहीं छुपा सकता है। और इस यात्रा में जो मुझ मेरे लिए सेल्फ के लिए जो एक सबसे बड़ी चीज़ है, राजनीतिक सफलता और सफलता से अलग एक जो है परिवार मिला है, नए दोस्त मिले हैं, नए सदस्य मिले हैं, तो ऐसा मुझे बिल्कुल महसूस नहीं होता है। जब मैं कम देर के लिए जाता था पार्टी के प्रोग्राम में तो ऐसा लगता था थोड़े देर के लिए कि दोस्त और परिवार की कमी जैसी, लेकिन जब से यात्रा में आए हैं तो अब वो कमी जो है वो नहीं है सर। अब तो मैं कह रहा हूँ सौ से ज़्यादा भारत यात्री हैं जिनके साथ रहते हैं चौबीस घंटे।
हम्म।
इसके अलावा इंटर स्टेट यात्री हैं, सेवा दल के लोग हैं, अलग अलग स्टेट के कार्यकर्ता हैं। तो मुझे तो ऐसा बिल्कुल महसूस नहीं होता है। किसी को अगर महसूस होता होगा तो मैं उनको भी यही कहूँगा कि भाई किसी का स्पेस कोई नहीं लेता है।
तो चलिए इस बातचीत को हम खत्म करते हैं। कन्हैया कुमार की बैटरी लगती है थोड़ी डिस्चार्ज भी हुई है इतनी देर की बातचीत में, और बहुत तरह के सवाल जवाब अभी भी हैं। अगर मैं चाहूँ तो दो घंटे और इनसे बातचीत कर सकता हूँ, शायद दो घंटे का इंटरव्यू हो गया है, लेकिन अच्छा लगा। और बहुत जगह कन्हैया कुमार सवालों को अपने हिसाब से बचते हैं। जब Bharat Jodo Yatra को आप चुनाव के नतीजों के पैमाने पर कसने की बात करेंगे तो अपने ढंग से इन्होंने तर्क गढ़े, लेकिन खास बात यह है कि इनकी वाकपटुता, बोलने की शैली, भाषण की शैली, और इस देश में जब बीते साढ़े आठ सालों में देश में सत्ता के शीर्ष पर जो बैठे हैं अपने भाषणों की वजह से जाने जाते हैं, तो बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि उनके भाषणों का जवाब विपक्ष की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से कन्हैया कुमार देते हैं और कई बार लगता है कि इनके पास भी शब्दवान की कमी नहीं है, ये इनकी खासियत है, ये आप मानते हो कि नहीं?
नहीं, ये आपके विचार है, मैं सुन रहा हूँ आपको।
चलिए फिलहाल खत्म करते हैं इस बातचीत को, फिर मुलाकात होगी। और ये सिलसिला नया मैंने शुरू किया है कुछ लोगों से बातचीत करने का, लंबी बातचीत, लॉन्ग फॉर्मेट, ये सिलसिला जारी रहेगा। देखते हैं अगली बार किससे आपकी मुलाकात होती है। नमस्कार।